नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं सौरभ कुमार सिंह श्योर Study में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं दोस्तों लुसेंट सामान्य ज्ञान, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है सभी एग्जाम के दृष्टिकोण से। और आज हम लोग इस बुक में जो दिया गया इतिहास यानी history, इसका आज हम लोग दूसरा पार्ट को कंप्लीट करेंगे। पहले पार्ट में हम लोग चैप्टर नंबर 46 यानी 46 चैप्टर तक दोस्तों कंप्लीट कर चुके थे और आज हम लोग कंप्लीट करेंगे चैप्टर नंबर 47 यानी 47 से लेके लास्ट तक, यानी जब तक कंप्लीट नहीं होगी पूरी history तब तक दोस्तों हम लोग करते रहेंगे। इसीलिए वीडियो लॉन्ग बनेगी तो आप लोग घबराइएगा नहीं, पेशेंस के साथ बने रहिएगा। अगर आप मेरा सजेशन मानते हैं दोस्तों तो हम कहेंगे अगर आपका कोई भी एग्जाम है तो एग्जाम देने से पहले इस बुक को शुरू से लेकर अंत तक एक बार पढ़ जरूर लीजिएगा, क्योंकि लुसेंट की बुक दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक और काफ़ी अच्छी बुक होती है। चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप इस बुक को देख लीजिए, यही बुक है दोस्तों लुसेंट सामान्य ज्ञान। स्टार्ट करने से पहले एक सोहनलाल द्विवेदी जी का एक कोट्स है जिसे आप लोगों के बीच हम रखना चाहेंगे। इस कोट्स को हमेशा अपने मन में रखिएगा और इस पर विचार कीजिएगा। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना नहीं अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है। मिलते नहीं सहजी मोती गहरे पानी में, मिलते नहीं सहजी मोती गहरे पानी में, बढ़ता दोगुना उत्साह इसी हैरानी में, मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। एक अंतिम पंक्ति है दोस्तों, असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक नो सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, जब तक नो सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। एक हम दोस्तों टेलीग्राम चैनल बनाए हैं श्योर Study नाम से, आप लोग टेलीग्राम में जाइएगा और श्योर Study चेक कीजिएगा, यही लोगो उसमें दिया गया है, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बुक की पीडीएफ दी जाती है और इंपॉर्टेंट नोट्स दी जाती है, यानी कहा जाता है एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर दोस्तों जीवन में मुसीबत आए तो कभी घबराना मत, क्योंकि गिरकर उठने वाले ही तो इतिहास बदलते हैं दोस्तों। इस पॉइंट को आप हमेशा याद रखिएगा। और एक बात हमेशा याद रखिएगा, मेहनत कभी भी व्यर्थ नहीं होता है। मेहनत का फल जो भी होता है बहुत ही अच्छा होता है और आप लोग मेहनत कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते दोस्तों, बिल्कुल कर सकते हैं। सिर्फ आप लोग एक बार मन और जीत के साथ एक बार अपनी ज़िंदगी, अपनी लाइफ के लिए एक बार फिर जाइए, देखिए एग्जाम कैसे नहीं निकलता है। एग्जाम हंड्रेड परसेंट निकलेगी दोस्तों, हम गारंटी के साथ कहते हैं। सिर्फ आप लोग एक बार मन और जीत के साथ एक बार फिर जाइए और हमसे जितना होगा हम आप लोगों के साथ हमेशा रहेंगे, कुछ ना कुछ लेके दोस्तों पर डे हम आते रहेंगे।
और इस बुक को देख लीजिए, यही बुक है दोस्तों जिसका प्रथम संस्करण हुआ था 2003 में और ये पंद्रहवां संस्करण है जो दो, दो जो दोस्तों 2022 में हुआ है। यानी ये बुक दोस्तों अप टू डेट है 2022 के एग्जाम के दृष्टिकोण से। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, इसको आप लोग जो नहीं खरीदे हैं जाके खरीद लीजिएगा और दोस्तों ये कंप्लीट कर लीजिएगा। और देख लीजिए इसको, इसमें दोस्तों चैप्टर नंबर 46, चैप्टर नंबर 46 में जो दिया गया अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति, यहाँ तक दोस्तों हम लोग पहली पार्ट में कंप्लीट कर चुके थे। और आज हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं भारत का स्वतंत्रता संघर्ष से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य से लेकर, यानी चैप्टर नंबर 47 से लेकर लास्ट तक, यानी दोस्तों ये जो दिया गया चैप्टर नंबर 15 विश्व इतिहास का द्वितीय विश्व युद्ध, यहाँ तक दोस्तों हम लोग कंप्लीट करेंगे। यानी पूरी history दोस्तों आज कंप्लीट हो जाएगी और एक एक करके सभी सब्जेक्ट को दोस्तों हम लोग कंप्लीट करेंगे। और इसमें साइंस की पार्ट को सभी को कंप्लीट कर चुके हैं, भारतीय संविधान को भी दोस्तों हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी को कंप्लीट कर चुके हैं। और इसमें जो दिया गया विविध जो काफ़ी लॉन्ग था, इसे भी दोस्तों हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। एक एक करके जो सब्जेक्ट बचा हुआ है इसे भी दोस्तों हम लोग कंप्लीट करेंगे। चलिए दोस्तों बिना देर किए हुए हम स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर 46 में दिया गया है भारत का स्वतंत्रता संघर्ष से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के दृष्टिकोण से। का पहला पॉइंट है, पहला अंग्रेज विरोधी संघर्ष सन्यासियों के द्वारा शुरू किया गया। पहला अंग्रेज विरोधी संघर्ष सन्यासियों के द्वारा शुरू किया गया। दूसरा पॉइंट है, अठारह सौ सतासी ईस्वी में दादा भाई नौरोजी ने इंग्लैंड में भारतीय सुधार समिति की स्थापना की। अठारह सौ सतासी ईस्वी में दादा भाई नौरोजी ने इंग्लैंड में भारतीय सुधार समिति की स्थापना की। अठारह सौ सतासी ईस्वी के बाद ब्रिटिश सरकार का रुख कांग्रेस के प्रति कठोर होता चला गया। अठारह सौ सतासी ईस्वी के बाद ब्रिटिश सरकार का रुख कांग्रेस के प्रति कठोर होता चला गया। उसके बाद है, नौरोजी दत्त एवं चाचा ने धन निकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। दादा भाई नौरोजी ने धन का पलायन सिद्धांत का वर्णन अपनी पुस्तक poverty and un British rule in India में किया। नौरोजी दत्त एवं चाचा ने धन निकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। दादा भाई नौरोजी ने धन का पलायन सिद्धांत का वर्णन अपनी पुस्तक poverty and un British rule in India में किया। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे आपको हमेशा याद रखना है। देखिए कांग्रेस पर कुछ विशेष टिप्पणियां ने किया था, टिप्पणी किया था वो देखिए। डफरी ने कहा था कांग्रेस केवल सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक का प्रतिनिधित्व करती है। डफरी ने कहा था कांग्रेस केवल सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक का प्रतिनिधित्व करती है। कर्जन ने कहा था कांग्रेस लड़खड़ाकर गिर रही है, भारत में रहते हुए मेरी इच्छा है कि उसे शांतिपूर्वक मरने में मदद कर सकूं। कर्जन ने कहा था कांग्रेस लड़खड़ाकर गिर रही है, भारत में रहते हुए मेरी इच्छा है कि उसे शांतिपूर्वक मरने में मदद कर सकूं। और अरविंद घोष ने कहा था कि कांग्रेस क्षय रोग से मरने ही वाली वाली है। याद रखिएगा, अरविंद घोष ने कहा था कांग्रेस क्षय रोग से मरने ही वाली है।
और बंकिम चंद्र चटर्जी ने कहा था दोस्तों, कांग्रेस के लोग पदों के भूखे राजनीतिज्ञ हैं। बंकिम चंद्र चटर्जी ने कहा था कांग्रेस के लोग पदों के भूख राजनीतिज्ञ हैं। और अश्विनी कुमार दत्त ने कहा था कांग्रेस का सम्मेलन तीन दिन का तमाशा है। अश्विनी कुमार दत्त ने कहा था कांग्रेस का सम्मेलन तीन दिन का तमाशा है। लाला लाजपत राय ने कहा था कांग्रेस लॉर्ड डफरिन की दिमाग की उपज है। लाला लाजपत राय ने कहा था दोस्तों कि कांग्रेस लॉर्ड डफरिन की दिमाग की उपज है। और विपिन चंद्र पाल ने कहा था कांग्रेस याचना करने वाली संस्था है। विपिन चंद्र पाल ने कहा था कांग्रेस याचना करने वाली संस्था है। ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले सर्वप्रथम भारतीय दादा भाई नौरोजी थे। इन्होंने लिबरल पार्टी के उम्मीदवार के रूप में फिंसबरी से अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में चुनाव जीता था। ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले सर्वप्रथम भारतीय दादा भाई नौरोजी थे। इन्होंने लिबरल पार्टी के उम्मीदवार के रूप में फिंसबरी से अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में चुनाव जीता था। लॉर्ड कर्जन ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा किया। लॉर्ड कर्जन ने 20 जुलाई 1905 ईस्वी को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा किया था। बंगाल विभाजन के विरोध में 7 अगस्त 1905 को कोलकाता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई। बंगाल विभाजन 16 अक्टूबर 1905 को प्रभावी हुआ। इस दिन पूरे बंगाल में शोक दिवस मनाया गया। रविंद्रनाथ टैगोर के आह्वान पर इस दिन को राखी दिवस के रूप में मनाया गया। स्वदेशी आंदोलन में वंदे मातरम, विभाजन नहीं चाहिए एवं बंगाल एक है आदि नारे लगाए गए थे। बंगाल विभाजन के विरोध में 7 अगस्त 1905 को कोलकाता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई। बंगाल विभाजन 16 अक्टूबर 1905 को प्रभावी हुआ। इस दिन पूरे बंगाल में शोक दिवस मनाया गया। रविन्द्रनाथ टैगोर के आह्वान पर इस दिन को राखी दिवस के रूप में मनाया गया। स्वदेशी आंदोलन में वंदे मातरम विभाजन नहीं चाहिए और बंगाल एक है आदि नारे लगाए गए थे। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। नोट, स्वदेशी आंदोलन का विचार सर्वप्रथम कृष्ण कुमार मित्र के पत्र संजीवनी में 1905 ईस्वी में प्रस्तुत किया गया था। स्वदेशी आंदोलन का विचार सर्वप्रथम कृष्ण कुमार मित्र के पत्र संजीवनी में 1905 ईस्वी में प्रस्तुत किया गया था। आंध्र के डेल्टा इलाकों में स्वदेशी आंदोलन को वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता था। आंध्र के डेल्टा इलाकों में स्वदेशी आंदोलन को वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता था। स्वदेशी आंदोलन का दिल्ली में नेतृत्व सैयद हैदर राजा, मद्रास में चिदम्बरम पिल्ले, पूना व मुंबई में तिलक ने, पंजाब में लाला लाजपत राय ने किया था। स्वदेशी आंदोलन का दिल्ली में नेतृत्व सैयद हैदर राजा, मद्रास में चिदम्बरम पिल्ले, पूना व मुंबई में तिलक ने किया था और पंजाब में लाला लाजपत राय ने किया था। 1906 में कलकत्ता में हुए कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करते हुए दादा भाई नौरोजी ने पहली बार स्वराज्य की मांग प्रस्तुत की। 1906 में कोलकाता में हुए कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करते हुए दादा भाई नौरोजी ने पहली बार स्वराज्य की मांग प्रस्तुत किया। नोट, स्वराज शब्द का पहली बार प्रयोग स्वामी दयानंद सरस्वती ने किया था। नोट, स्वराज शब्द का पहली बार प्रयोग स्वामी दयानंद सरस्वती ने किया था, इसको याद रखिएगा। स्वदेशी आंदोलन चलाने के तरीके को लेकर ही कांग्रेस 1907 ईस्वी में सूरत अधिवेशन में उग्रवादी यानी गर्म दल एवं उदारवादी यानी नरम दल नामक दो दलों में विभाजित हो गई और इस सम्मेलन की अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने की थी। स्वदेशी आंदोलन चलाने के तरीके को लेकर ही कांग्रेस 1907 ईस्वी में सूरत अधिवेशन में उग्रवादी यानी गर्म दल एवं उदारवादी यानी नरम दल नामक दो दलों में विभाजित हो गई। इस सम्मेलन की अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने किया था। स्वदेशी आंदोलन के अवसर पर ही रविन्द्रनाथ ठाकुर ने अपनी प्रसिद्ध गीत अमार सोनार बांग्ला लिखा। बाद में यही गीत बांग्लादेश का राष्ट्रगीत बन गया। स्वदेशी आंदोलन के अवसर पर ही रविन्द्रनाथ ठाकुर ने अपने प्रसिद्ध गीत अमार सोनार बांग्ला लिखा। बाद में यही गीत बांग्लादेश का राष्ट्रगीत बन गया। स्वदेशी आंदोलन के प्रचार प्रसार के लिए अश्विनी कुमार दत्ता ने बारिसल में स्वदेशी बांधव समिति की स्थापना की। स्वदेशी आंदोलन के प्रचार प्रसार के लिए अश्विनी कुमार दत्ता ने बारिसल में स्वदेशी बांधव समिति की स्थापना किया। अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों अठारह सौ तिरानवे ईस्वी का वर्ष एक परिवर्तन बिंदु था, इसके बारे में देखिए दोस्तों। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी का वर्ष एक परिवर्तन बिंदु। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में स्वामी विवेकानंद जो अठारह सौ तिरसठ से उन्नीस सौ दो ईस्वी तक थे, अमेरिका के शिकागो नगर पहुंचे। सितंबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में वहां पर हो रहे सर्वधर्म सम्मेलन में पहले ही दिन उन्हें दो मिनट बोलने का समय दिया गया था। जैसे ही उन्होंने अपने वक्तव्य का संबोधन अमेरिका के भाइयों और बहनों के साथ शुरू किया, तालियों की गड़गड़ाहट ने न केवल उन्हें बल्कि भारत को विश्व के सर्वोच्च देशों में लाकर खड़ा कर दिया। उन्हें तूफानी हिंदू कहा जाने लगा। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में स्वामी विवेकानंद जो अठारह सौ तिरसठ से उन्नीस सौ दो ईस्वी तक थे, अमेरिका के शिकागो नगर पहुंचे। सितंबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में वहां पर हो रहे सर्वधर्म सम्मेलन में पहले ही दिन उन्हें दो मिनट बोलने का समय दिया गया था। जैसे ही उन्होंने अपने वक्तव्य का संबोधन अमेरिका के भाइयों और बहनों के साथ शुरू किया, तालियों की गड़गड़ाहट ने न केवल उन्हें बल्कि भारत को विश्व के सर्वोच्च देशों में लाकर खड़ा कर दिया। उन्हें तूफानी हिंदू कहा जाने लगा।
अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में चौदह वर्ष के बाद योगी राज अरविंद घोष, जो अठारह सौ बहत्तर से 1950 ईस्वी तक थी, कि, कि भारत भूमि पर वापसी हुई। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में उन्होंने एक लेखमाला न्यू लैंप फॉर ओल्ड प्रकाशित किया था। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में चौदह वर्ष के बाद योगी राज अरविंद घोष, जो अठारह सौ बहत्तर से 1950 तक थे, कि भारत भूमि पर वापसी हुई। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में उन्होंने एक लेख माला न्यू लैंप फॉर ओल्ड प्रकाशित किया। सोलह नवंबर अठारह सौ तिरानवे को एनी बेसेंट, जो अठारह सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी तक थे, भारत आई। वे वाराणसी शहर में रहने लगी। उन्होंने भारतीयों से कहा कि मैं हृदय से तुम्हारे साथ हूँ और संस्कृति से भी मैं तुम्हीं लोग में से एक हूँ। और सोलह नवंबर अठारह सौ तिरानवे को एनी बेसेंट अठारह सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी भारत आई थी। वे वाराणसी शहर में रहने लगी। उन्होंने भारतीयों से कहा कि मैं हृदय से तुम्हारे साथ हूँ और संस्कृति से भी मैं तुम्ही लोगों में से एक हूँ। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में महात्मा गांधी, जो अठारह सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी तक थे, अब्दुल्ला सेठ नामक व्यापारी के मुकदमे में दक्षिण अफ्रीका गए थे। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में महात्मा गांधी, जो अठारह सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी तक थे, अब्दुल्ला सेठ नामक व्यापारी के मुकदमे में दक्षिण अफ्रीका गए थे। क्रांतिकारी गतिविधियों की दृष्टि से भी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी का वर्ष महत्वपूर्ण है। नासिक में चापेकर बंधुओं ने एक गुप्त संस्था society for the removal of obstacles to the Hindu religion स्थापित की। क्रांतिकारी गतिविधियों की दृष्टि से भी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी का वर्ष महत्वपूर्ण है। नासिक में चापेकर बंधुओं ने एक गुप्त संस्था society for the removal of obstacles to the Hindu religion स्थापित किया। बंगाल में क्रांतिकारियों का पहला प्रमुख संगठन अनुशीलन समिति था, जिसकी स्थापना 24 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को हुई थी और संस्थापकों के अनुरोध पर बैरिस्टर और प्रथमनाथ मित्र यानी पी मित्र इसका नेतृत्व संभाला और इसका मुख्यालय कोलकाता में था और इसके प्रथम कार्यकारिणी के पांच सदस्य थे। प्रथमनाथ मित्र, प्रथमनाथ मित्र ये अध्यक्ष थे दोस्तों, और दूसरा चिदम्बरम दास एवं तीसरा अरविंद घोष उपाध्याय उपाध्यक्ष थे, सुरेंद्रनाथ ठाकुर कोषाध्यक्ष थे और सिस्टर निवेदिता कार्यकारिणी की सदस्य थी। और 1906 ईस्वी में अनुशीलन समिति का पहला सम्मेलन कोलकाता में हुआ। अनुशीलन समिति का मुख्य उद्देश्य था खून का बदला खून। आगे चलकर बारिंद्र कुमार घोष, अविनाश भट्टाचार्य एवं भूपेंद्र नाथ दत्त का गुट अनुशीलन समिति पर प्रभावी हो गया और उन्होंने आंदोलन को और उग्रता प्रदान की। इन लोगों ने 1905 ईस्वी में भवानी मंदिर नामक अपनी पहली पुस्तक प्रकाशित की और जिसमें कहा गया था कि क्रांतिकारी राजनीतिक सन्यासी का जीवन तब तक बिताएं जब तक स्वाधीनता प्राप्त न हो। अक्टूबर 1907 ईस्वी में अविनाश चंद्र भट्टाचार्य द्वारा प्रकाशित वर्तमान रणनीति उनकी दूसरी पुस्तक थी, जिसमें कहा गया था कि भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए फौजी शिक्षा और युद्ध आवश्यक है। इसके लिए छापामार युद्ध अपनाने के लिए कहा गया था। अनुशीलन समिति ने हेमचंद्र दास कानूनगो को पेरिस भेजा, जिसने रूसी क्रांतिकारी निकोलस समफ्रांस्की से बम बनाना सीखा था। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको फिर से देख लेते हैं। दोस्तों देखिए, बंगाल में क्रांतिकारियों का पहला प्रमुख संगठन अनुशीलन समिति था, जिसकी स्थापना 24 मार्च 1903 ईस्वी को हुई थी। संस्थापकों के अनुरोध पर बैरिस्टर प्रथम नाथ मित्र यानी पी मित्र इसका नेतृत्व संभाला। इसका मुख्यालय कोलकाता में था। इसके प्रथम कार्यकारिणी के पांच सदस्य थे। प्रथम जो पहला जो है दोस्तों प्रथम नाथ मित्र यानी पी मित्र अध्यक्ष थे और चिदम्बरम दास एवं अरविंद घोष घोष ये उपाध्यक्ष थे। सुरेंद्र नाथ ठाकुर ये कोषाध्यक्ष थे और सिस्टर निवेदिता ये कार्यकारिणी की सदस्य थी। 1906 में अनुशीलन समिति का पहला सम्मेलन कोलकाता में हुआ। अनुशीलन समिति का मुख्य उद्देश्य था खून का बदला खून। आगे चलकर बरीन्द्रनाथ घोष, अविनाश भट्टाचार्य एवं भूपेंद्र नाथ दत्त का गुट अनुशीलन समिति पर प्रभावी हो गया और उन्होंने आंदोलन को और उग्रता प्रदान की। और इन लोगों ने 1905 ईस्वी में भवानी मंदिर नामक अपनी पहली पुस्तक प्रकाशित की, जिसमें कहा गया था कि क्रांतिकारी राजनीतिक सन्यासी का जीवन तब तक बिताएं जब तक स्वाधीनता प्राप्त न हो। अक्टूबर 1907 में अविनाश चंद्र भट्टाचार्य द्वारा प्रकाशित वर्तमान रणनीति उनकी दूसरी पुस्तक थी, जिसमें कहा गया था कि भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए फौजी शिक्षा और युद्ध आवश्यक है। इसके लिए छापामार युद्ध अपनाने के लिए कहा गया था। अनुशीलन समिति ने हेमचंद्र दास कानूनगो को पेरिस भेजा, जिसने रूसी क्रांतिकारी रूसी क्रांतिकारी निकोलस समफ्रांस्की से बम बनाना सीखा था। काफ़ी इंपॉर्टेंट था दोस्तों।
बारिंद्र कुमार घोष, भूपेंद्र नाथ दत्त एवं अविनाश चंद्र भट्टाचार्य ने 1906 ईस्वी में युगांतर नामक साप्ताहिक पत्रिका प्रकाशित किया। युगांतर के प्रथम संपादक भूपेंद्र नाथ दत्त को 1907 ईस्वी में एक वर्ष की कड़ी सजा दी गई। 1908 में यह पत्र बंद कर देना मतलब बंद कर दिया गया था दोस्तों। देखिए, बारिंद्र कुमार घोष, भूपेंद्र नाथ दत्त एवं अविनाश चंद्र भट्टाचार्य ने 1906 ईस्वी में युगांतर नामक साप्ताहिक पत्रिका प्रकाशित किया। युगांतर के प्रथम संपादक भूपेंद्र नाथ दत्त को 1907 ईस्वी में एक वर्ष की कड़ी सजा दी गई। 1908 ईस्वी में यह पत्र बंद कर देना पड़ा। ढाका अनुशीलन समिति की स्थापना पी मित्रा एवं पुलिन दास ने 1904 ईस्वी में ढाका में की थी। ढाका में इसकी लगभग 500 शाखाएं थी। ढाका अनुशीलन समिति की स्थापना पी मित्रा एवं पुलिन दास ने 1904 ईस्वी में ढाका में की थी। ढाका में इसकी लगभग 500 शाखाएं थी।
ग्यारह दिसंबर 1908 ईस्वी को अनुशीलन समिति का गैर कानूनी घोषित कर दी गई। ग्यारह दिसंबर 1908 ईस्वी को अनुशीलन समिति गैर कानूनी घोषित कर दी गई। खुदीराम बोस खुदीराम बोस जन्म अठारह सौ नवासी ईस्वी, खुदीराम बोस जन्म अठारह सौ नवासी ईस्वी, ग्राम हबीबपुर, जिला मिदनापुर, पश्चिम बंगाल। पकड़ने वाला पुलिस फतेह सिंह एवं शिव प्रसाद मिश्र। खुदीराम बोस के मुकदमे में जज कर्नडफ, सरकारी वकील मानुक व विनोद मजूमदार। खुदीराम बोस की ओर से वकील कालिदास बोस। फांसी की तारीख ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ आठ ईस्वी। एक हाथ में गीता लेकर खुदीराम बोस फांसी पर के तख्त पर जा खड़े हुए। खुदीराम बोस जन्म अठारह सौ नवासी ईस्वी, ग्राम हबीबपुर, जिला मिदनापुर, पश्चिम बंगाल। पकड़ने वाली पुलिस फतेह सिंह एवं शिव प्रसाद मिश्र। खुदीराम बोस के मुकदमे में जज कर्नडफ, सरकारी वकील मानुक मानुक व विनोद मजूमदार। खुदीराम बोस की ओर से वकील कालिदास बोस। और फा, फांसी की तारीख ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ आठ ईस्वी। एक हाथ में गीता लेकर खुदीराम बोस फांसी के तख्ते पर जा खड़े हुए। ग्यारह दिसंबर 1908 ईस्वी को अनुशीलन समिति को गैर कानूनी घोषित कर दी गई। ग्यारह दिसंबर 1908 ईस्वी को अनुशीलन समिति को गैर कानूनी घोषित कर दी गई। प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस ने 30 अप्रैल 1908 को मुजफ्फरपुर के जज किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयत्न किया। गलती से बम कैनेडी की गाड़ी पर गिरा दिया गया, जिससे दो महिलाएं प्रिंगले की पत्नी एवं बेटी की मृत्यु हो गई। चाकी ने आत्महत्या कर ली और खुदीराम बोस को लगभग 18 वर्ष की अवस्था में 11 अगस्त 1908 को फांसी दे दी गई। प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस ने 30 अप्रैल 1908 को मुजफ्फरपुर के जज किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयत्न किया। गलती से बम कैनेडी के गाड़ी पर गिरा गिरा दिया गया, जिससे दो महिलाओं प्रिंगले की पत्नी एवं बेटी की मृत्यु हो गई। चाकी ने आत्महत्या कर ली और खुदीराम बोस को लगभग 18 वर्ष की अवस्था में 11 अगस्त 1908 को फांसी दे दी गई।
खुदीराम बोस बंगाल के क्रांतिकारियों के युगांतर दल के सक्रिय सदस्य थे। युगांतर दल के नेता बारिंद्र कुमार घोष थे। खुदीराम बोस बंगाल के क्रांतिकारियों के युगांतर दल के सक्रिय सदस्य थे। युगांतर दल के नेता बारिंद्र कुमार घोष थे। अलीपुर षड्यंत्र केस 18 मई 1908 ईस्वी को कलकत्ता के अलीपुर अदालत में 31 व्यक्तियों को अवैध शस्त्र रखने के कारण पेश किया गया। इन व्यक्तियों को अवैध शस्त्र रखने के कारण गिरफ्तार किया गया था। अलीपुर षड्यंत्र केस 18 मई 1908 को कलकत्ता के अलीपुर अदालत में 31 व्यक्तियों को अवैध शस्त्र रखने के कारण पेश किया गया। इन व्यक्तियों को अवैध शस्त्र रखने के कारण गिरफ्तार किया गया था। 19 अगस्त 1908 ईस्वी को 30 आदमियों को सेशन जज के सुपुर्द किया गया और 7 सितंबर 1908 को सात और आदमियों को इस मुकदमे में शामिल किया गया। यही मुकदमा अलीपुर षड्यंत्र केस के नाम से प्रसिद्ध है। इस केस के सरकारी गवाह नरेंद्र नरेंद्र नाथ गोसाई को अलीपुर जेल में सत्येंद्र नाथ घोष और कन्हई लाल दत्त ने गोली मार दी। ये जो है बात है भारत के गजेटियर से फाइव सेवन फाइव टू के पेज नंबर पाँच सौ चौंसठ के अनुसार अनुशीलन समिति की स्थापना उन्नीस सौ छह में बारिंद्र कुमार घोष ने की थी। इसके फिर आगे इसका पढ़ रहे हैं दोस्तों। इसके लिए दोनों को फांसी की सजा दी गई। बारिंद्र कुमार घोष, उल्लासकर उल्लासकर दत्त, हेमचंद्र दास और उपेंद्र नाथ बनर्जी को आजीवन को आजीवन काला पानी की सजा मिली। बाकी लोगों को दस वर्ष, सात वर्ष एवं पाँच वर्ष की सजा दी गई। इस मुकदमे में अरविंद घोष को छोड़ दिए गए। तब इन्होंने क्रांतिकारी क्रियाकलापों से अलग होकर पांडिचेरी में अपना विश्राम औरेविले स्थापित कर लिया। 19 अगस्त 1908 ईस्वी को 30 आदमियों की सेशन जज के सुपुर्द किया गया और 7 सितंबर 1908 को सात और आदमियों को इस मुकदमे में शामिल किया गया। यही मुकदमा अलीपुर षड्यंत्र केस के नाम से प्रसिद्ध है। इस केस के सरकारी गवाह नरेंद्र नाथ गोसाई को अलीपुर जेल में सत्येंद्र नाथ घोष और एवं कन्हाई लाल दत्त ने गोली मार दी। इसके लिए दोनों को फांसी की सजा दी गई। बारिंद्र कुमार घोष, उल्लास कर दत्त, हेमचंद्र दास और उपेंद्र नाथ बनर्जी को आजीवन काला पानी की सजा मिली। बाकी लोगों को दस वर्ष, सात वर्ष एवं पाँच वर्ष की सजा दी गई। इस मुकदमे में अरविंद घोष छोड़ दिए गए। तब उन्होंने क्रांतिकारी क्रियाकलापों से अलग होकर पांडिचेरी में अपना विश्राम औरेविले स्थापित कर लिया। भारत का गजेटियर फाइव टू के पेज पाँच सौ चौंसठ के अनुसार अनुशीलन समिति की स्थापना 1906 में बारिंद्र कुमार घोष ने की थी। महाराष्ट्र में विनायक दामोदर सावरकर ने 1904 ईस्वी में अभिनव भारत नामक संस्था स्थापित की। अभिनव भारत संगठन के सदस्य पी एन वापट बम बनाने की कला सीखने के लिए पेरिस गए। महाराष्ट्र में विनायक दामोदर सावरकर ने उन्नीस सौ चार ईस्वी में अभिनव भारत नामक संस्था स्थापित की। अभिनव भारत संगठन के सदस्य पी एन बापट बम बनाने की कला सीखने के लिए पेरिस गए।
दामोदर सावर विनायक दामोदर सावरकर के बड़े भाई गणेश सावरकर ने देशभक्ति से पूर्ण कुछ कविताओं की रचनाएं की थी, जिस कारण नासिक के जज जैक्सन ने उन पर राजद्रोह का आरोप लगाकर 8 जून 1909 को आजीवन निर्वासन का दंड दिया। इस सजा को सर्वथा अनुचित मानकर अभिनव भारत ने जैक्सन से बदला लेने का विचार किया। जैक्सन के विदाई समारोह में इक्कीस दिसंबर उन्नीस सौ नौ की रात को एक नाटक खेला जा रहा था। ज्यों ही जैक्सन इसे देखने के लिए फाटक पर पहुंचा, अनंत लक्ष्मण अनंत लक्ष्मण कन्हारे ने उसे गोली मार दी। जैक्सन की हत्या के अभियोग में अनंत लक्ष्मण कन्हरे, कृष्णजी गोपाल कर्वे और विनायक नारायण देशपांडे को 19 अप्रैल उन्नीस सौ ग्यारह को फांसी दी गई। विनायक दामोदर सावरकर के बड़े भाई गणेश सावरकर ने देशभक्ति से पूर्ण कुछ कविताओं की रचना की थी, जिस कारण नासिक के जज जैक्सन ने उन पर राजद्रोह का आरोप लगाकर 8 जून 1909 को आजीवन निर्वासन का दंड दिया। इस पर इस सजा को सर्वथा अनुचित मानकर अभिनव भारत ने जैक्सन से बदला लेने का विचार किया। जैक्सन के विदाई समारोह में 21 दिसंबर 1909 की रात को एक नाटक खेला जा रहा था। जो ही जैक्सन इसे देखने के लिए फाटक पर पहुंचा, अनंत लक्ष्मण कन्हारे ने उसे गोली मार दी। जैक्सन की हत्या के अभियोग में अनंत लक्ष्मण कन्हरे, कृष्ण जी गोपाल कर्वे और विनायक नारायण देशपांडे को 19 अप्रैल उन्नीस सौ ग्यारह को फांसी दी गई। बाल गंगाधर तिलक का जन्म 23 जुलाई उन्नीस सौ अठारह सौ छप्पन को महाराष्ट्र के रत्नागिरी में हुआ था। अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में उन्होंने साप्ताहिक पत्र मराठा अंग्रेजी और दैनिक पत्र केसरी मराठी नाम के दो पत्रों द्वारा नवजागरण प्रारंभ किया था। तिलक ने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गणपति एवं अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में शिवाजी उत्सव मनाना प्रारंभ किया। बाल गंगाधर तिलक का जन्म तेईस जुलाई अठारह सौ छप्पन ईस्वी को महाराष्ट्र के रत्नागिरी में हुआ था। अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में उन्होंने साप्ताहिक पत्र मराठा अंग्रेजी में दैनिक पत्र केसरी मराठी नामक दो पत्रों का नवजागरण नवजागरण प्रारंभ किया था। तिलक ने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गणपति एवं अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में शिवाजी उत्सव मनाना प्रारंभ किया। बाल गंगाधर तिलक पहले कांग्रेसी नेता थे जिन्होंने देश के लिए कई बार जेल की यात्रा की। अठारह सौ संतानवे ईस्वी में राजद्रोह के आरोप में अठारह माह कारावास हुई। फिर उन्नीस सौ आठ ईस्वी में राजद्रोह के आरोप में छह वर्ष की सजा कारावास हुई। उन्नीस सौ आठ ईस्वी में उन्नीस सौ चौदह तक बर्मा के मॉडले जेल में छह वर्ष की काटने पड़े। तिलक को सजा सुनाने वाले जज का नाम the power था। बाल गंगाधर तिलक पहले कांग्रेसी नेता थे जिन्होंने देश के लिए कई बार जेल की यात्रा की। अठारह सौ संतानवे ईस्वी में राजद्रोह के आरोप में अठारह माह की कारावास हुई। फिर उन्नीस सौ आठ ईस्वी में राजद्रोह के आरोप में छह वर्ष की कारावास हुई। उन्नीस सौ आठ ईस्वी से उन्नीस सौ चौदह ईस्वी तक बर्मा के मॉडले जेल में छह वर्ष का काटने पड़े। तिलक को सजा सुनाने वाले जज का नाम the power था। वैलेंटाइन सिरोल ने अपनी पुस्तक इंडियन अनरेस्ट में तिलक की भारत की तिलक को भारतीय अशांति का जनक कहा था, जिसके लिए तिलक ने उन पर मानहानि का मुकदमा किया। वैलेंटाइन सिरोल ने अपनी पुस्तक इंडियन अनरेस्ट में तिलक को भारतीय अशांति का जनक कहा था, इसके लिए तिलक ने उन पर मानहानि का मुकदमा किया।
प्लेग के समय की ज्यादतियों से प्रभावित होकर पूना के चापेकर बंधुओं दामोदर एवं बालकृष्ण ने 22 जून अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी को प्लेग अधिकारी रैंड एवं एयरेस्ट की हत्या कर दी। प्लेग के समय की ज्यादतियों से प्रभावित होकर पूना के चापेकर बंधुओं दामोदर एवं बालकृष्ण ने 22 जून अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी को प्लेग अधिकारी रैंड ए एवं एयरस्ट की हत्या कर दी। महाराष्ट्र से क्रांतिकारी पत्र काल का संपादन परांजपे ने किया। महाराष्ट्र से क्रांतिकारी पत्र काल का संपादन परांजपे ने किया। 1905 ईस्वी में लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की। श्यामजी कृष्ण वर्मा को क्रांतिकारियों का पिता भी कहा जाता है। 1905 ईस्वी में लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की। श्यामजी कृष्ण वर्मा को क्रांतिकारियों का पिता भी कहा जाता है। अवनींद्रनाथ टैगोर ने 1906 ईस्वी में Indian Society for Oriental Arts की स्थापना की, जिससे प्राचीन भारतीय कला एवं संस्कृति का संरक्षण एवं विकास हुआ। अवनींद्रनाथ टैगोर ने 1906 ईस्वी में Indian Society of Oriental Arts की स्थापना की, जिससे प्राचीन भारतीय कला एवं संस्कृति का संरक्षण एवं विकास हुआ। न्यू न्यू इंडिया नामक एक अंग्रेजी साप्ताहिक समाचार पत्र एवं 1906 ईस्वी में वंदे मातरम नामक समाचार पत्र विपिन चंद्र पाल ने निकाला। न्यू इंडिया नामक एक अंग्रेजी साप्ताहिक समाचार पत्र एवं 1906 में वंदे मातरम नामक समाचार पत्र विपिन चंद्र पाल ने निकाला। 30 दिसंबर 1906 ईस्वी को ढाका के नवाब सलीम उल्लाह खां के निमंत्रण पर सम्मेलन हुआ। नवाब वकारुल मुल्क इसके अध्यक्ष थे। इसी सम्मेलन में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग का उदय हुआ, जिसका मुख्यालय लखनऊ में था। लीग का संविधान 1907 ईस्वी में कराची में बना और इस संविधान के अनुसार प्रथम अधिवेशन 1908 ईस्वी में अमृतसर में हुआ, जिसकी अध्यक्षता सैयद इमाम ने की। इस अधिवेशन में आगा खां को मुस्लिम लीग का अध्यक्ष बनाया गया। इसी अधिवेशन में मुसलमानों के लिए अलग से निर्वाचक मंडल की मांग की गई, जिसको 1909 ईस्वी में मार्ले मिंटो सुधार में मान लिया गया। मुस्लिम लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया। 1908 ईस्वी में मुस्लिम लीग की एक शाखा लंदन में खोली गई, जिसे सैयद अमीर अली के ने स्थापित किया था। 30 दिसंबर 1906 ईस्वी को ढाका के नवाब सलीम उल्लाह खां के निमंत्रण पर सम्मेलन हुआ। नवाब वकारुल मुल्क इसके अध्यक्ष थे। इसी सम्मेलन में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग का उदय हुआ, जिसका मुख्यालय लखनऊ में था। लीग का संविधान 1907 ईस्वी में कराची में बना और इस संविधान के अनुसार प्रथम अधिवेशन 1908 ईस्वी में अमृतसर में हुआ, जिसकी अध्यक्षता सैयद इमाम ने की। इसी अधिवेशन में आगा खां को मुस्लिम लीग का अध्यक्ष बनाया गया। इसी अधिवेशन मुसलमानों के लिए अलग से निर्वाचक मंडल की मांग की गई, जिसको 1909 में मार्ले मिंटो सुधार में मान लिया गया। मुस्लिम लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया। 1908 ईस्वी में मुस्लिम लीग की एक शाखा लंदन में खोली गई, जिसे सैयद अमीर अली ने स्थापित किया था। भिकाजी रुस्तम कामा भारतीय मूल की फ्रांसीसी नागरिक थी, जो जर्मनी के स्टूटगार्ट शहर में 22 अगस्त 1907 ईस्वी को आयोजित सातवीं अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस में तिरंगा फहराने के लिए जानी जाती है। इनके माता पिता फारसी थे, पारसी थे। इन्होंने दादा भाई नौरोजी की निजी सचिव के रूप में काम की थी।
भिकाजी रुस्तम कामा भारतीय मूल की फ्रांसीसी नागरिक थी, जो जर्मनी के स्टुटगार्ट शहर में 22 अगस्त 1907 को आयोजित सातवीं अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस में तिरंगा फहराने के लिए जानी जाती है। इनके माता पिता पारसी थे। इन्होंने दादा भाई नौरोजी के निजी सचिव के रूप में भी काम की थी। एक जुलाई 1909 को मदन लाल ढींगरा ने विलियम कर्जन वाइली को गोली मारकर हत्या कर दी। 16 अगस्त 1909 को मदन लाल ढींगरा की मृत्यु मृत्युदंड दिया गया। एक जुलाई 1909 को मदन लाल ढींगरा ने विलियम कर्जन वाइली की गोली मारकर हत्या कर दी। 16 अगस्त 1909 को मदन लाल ढींगरा की को मृत्युदंड दिया गया। 21 दिसंबर 1909 को अनंत कान्हारे ने जैक्सन को गोली मार दी। 21 दिसंबर 1909 को अनंत कान्हारे ने जैक्सन को गोली मार दी। वायसराय लॉर्ड हार्डिंग ने उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में दिल्ली में भव्य दरबार का आयोजन इंग्लैंड के सम्राट जॉर्ज पंचम एवं मेरी के स्वागत में किया। इस दरबार की निम्न घोषणाएं हुई। बंगाल विभाजन को रद्द किया जाए, बंगाल बंगाली भाषी क्षेत्रों को मिलाकर एक अलग प्रांत बनाया गया। बिहार एक अलग राज्य बना जिसमें उड़ीसा भी शामिल था। राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा हुई। एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह ईस्वी में दिल्ली भारत की राजधानी बनी। वायसराय लॉर्ड हार्डिंग ने 1911 ईस्वी में ईस्वी में दिल्ली के में भव्य दरबार का आयोजन इंग्लैंड के सम्राट जॉर्ज पंचम एवं मेरी के स्वागत में किया। इस दरबार की निम्न घोषणाएं हुई। पहला, बंगाल विभाजन को रद्द किया गया। दूसरा, बंगाली भाषी क्षेत्रों को मिलाकर अलग एक प्रांत बनाया गया। तीसरा, बिहार एक अलग राज्य बना जिसमें उड़ीसा भी शामिल था। राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा हुई। एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह ईस्वी को दिल्ली भारत की राजधानी बनी। तेईस दिसंबर 1912 को रास बिहारी बोस ने दिल्ली में वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंका। इसके परिणाम स्वरूप तेरह व्यक्ति गिरफ्तार किए गए। इसमें प्रमुख प्रमुख थे मास्टर अमीचंद, दीनानाथ, अवध बिहारी लाल, बाल मुकुंद, बसंत कुमार विश्वास, हनुमंत सहाय एवं बलराज। दीनानाथ दबाव में आकर सरकारी सरकारी गवाह बन गए और मास्टर अमीचंद, अवध बिहारी लाल, बाल मुकुंद एवं बसंत कुमार विश्वास को फांसी दे दी गई। तेईस दिसंबर 1912 ईस्वी को रास बिहारी बोस ने दिल्ली में वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंका। इसके परिणाम स्वरूप तेरह व्यक्ति गिरफ्तार किए गए। इसमें प्रमुख थे मास्टर अमीचंद, दीनानाथ, अवध बिहारी लाल, बाल मुकुंद, बसंत कुमार विश्वास, हनुमंत सहाय एवं बलराज। दीनानाथ दबाव में दबाव में आकर सरकारी गवाह बन गए और मास्टर अमीचंद, अवध बिहारी लाल, बाल मुकुंद एवं बसंत कुमार विश्वास को फांसी दे दी गई। अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों Arundale committee. Arundale committee Lord Minto ने सोलह सौ उन्नीस सौ छः में लॉर्ड मिंटो ने उन्नीस सौ छः में राजनीतिक सुधारों के हेतु इस चार सदस्यीय कमेटी का गठन ए टी अरुंडेल के नेतृत्व में किया था। इसी ने अपनी सिफारिश में भारत के विभिन्न परिषदों के विस्तार के साथ एक सामंतों की समिति बनाई बनाए जाने की अनुशंसा की तथा विभाजित बंगाल को पुनः एक कर देने की संस्तुति की।
लॉर्ड मिंटो ने 1906 में राजनीतिक सुधारों के हेतु इस इस चार सदस्यीय कमेटी का गठन गठन ए टी अरुंडेल के नेतृत्व में किया था। इसने अपनी सिफारिश में भारत के विभिन्न परिषदों के विस्तार के साथ एक सामंतों की समिति बनाए जाने की अनुशंसा की तथा विभाजित बंगाल को पुनः एक कर देने की संस्तुति की। एक नवंबर 1913 में अनेक भारतीयों ने लाला हरदयाल के नेतृत्व में सैन फ्रांसिस्को, अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना की। सोहन सिंह भाखना इसके प्रथम अध्यक्ष, लाला हरदयाल इसके प्रथम मंत्री एवं काशीराम कोषाध्यक्ष चुने गए थे। एक नवंबर 1913 ईस्वी को गदर अखबार का पहला अंक प्रकाशित हुआ, जो उर्दू में था। 9 दिसंबर 1913 से यह गुरुमुखी में छपने लगा। इसके प्रत्येक अंक के पहले पृष्ठ पर छपता था अंग्रेजी राज का कच्चा चिट्ठा। एक नवंबर 1913 ईस्वी में भारतीय अनेक भारतीयों ने लाला हरदयाल के नेतृत्व में सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना की। सोहन सिंह भाखना इसके प्रथम अध्यक्ष, लाला हरदयाल इसके प्रथम मंत्री एवं काशीराम कोषाध्यक्ष चुने गए थे। एक नवंबर 1913 को गदर अखबार का पहला अंक प्रकाशित हुआ, जो उर्दू में था। 9 दिसंबर 1913 में यह से यह गुरुमुखी में छपने लगा। इसके प्रत्येक अंक के पहले पृष्ठ पर छपता था अंग्रेजी राज का कच्चा चिट्ठा। आ, कोमा कोमागाता मारू जापानी जहाज को बाबा गुरुदत्त सिंह 1914 ईस्वी ने किराए पर लिया था। यह जलयान तीन सौ इक्यावन यात्रियों के साथ 26 सितंबर 1914 ईस्वी को हुगली पहुंचा। बजबज नामक बंदरगाह पर जहाज पहुंचने पर तलाशी हुई और संघर्ष हुआ। अठारह यात्री मार दिए गए और लगभग 25 यात्री घायल हुए। का, कोमा आ, कोमागाता मारू जापानी जहाज के बाबा गुरुदत्त सिंह 1914 ईस्वी में ने किराए पर लिया था। यह जलयान तीन सौ इक्यावन यात्रियों के साथ 26 सितंबर 1914 ईस्वी को हुगली पहुंचा। बजबज नामक बंदरगाह पर जहाज पहुंचने पर तलाशी हुई और संघर्ष हुआ। अठारह यात्रियों मार अठारह यात्री मार दिए गए और लगभग 25 यात्री घायल हुए। 1915 ईस्वी में अंग्रेज सरकार ने कैसर हिंद की उपाधि से महात्मा गांधी को सम्मानित किया। 1915 ईस्वी में अंग्रेजी सरकार ने कैसर हिंद की उपाधि से महात्मा गांधी को सम्मानित किया। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 ईस्वी में कांग्रेस के दोनों दलों में एकता हो गई। इसी अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने भी कांग्रेस से मिलकर एक संयुक्त समिति की स्थापना की। मुस्लिम लीग के 1916 के लखनऊ सम्मेलन की अध्यक्षता मोहम्मद अली अली जिला ने की थी। जिन्ना और तिलक के विशेष प्रयास से ही 1916 ईस्वी में लीग एवं कांग्रेस के बीच समझौता हुआ था। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 ईस्वी में कांग्रेस के दोनों दलों में एकता हो गई। इसी अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने भी कांग्रेस से मिलकर एक संयुक्त समिति की स्थापना की। मुस्लिम लीग के 1916 के लखनऊ सम्मेलन की अध्यक्षता मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी। जिन्ना और तिलक के विशेष प्रयास से ही 1916 ईस्वी में लीग एवं कांग्रेस के बीच समझौता हुआ था।
बाल गंगाधर तिलक ने स्वशासन प्राप्ति हेतु 28 अप्रैल 1916 ईस्वी को पूना में होम रूल लीग की स्थापना की। इसके अध्यक्ष जोसेफ बप्तिस्ता थे एवं तथा सचिव एन सी केलकर थे। तिलक ने अपने अखबार मराठा अंग्रेजी तथा केसरी मराठी में के माध्यम से होम रूल लीग का प्रचार प्रसार किया। बाल गंगाधर तिलक ने स्वशासन प्राप्ति हेतु 28 अप्रैल 1916 ईस्वी को पूना में होम रूल लीग की स्थापना की। इसके अध्यक्ष जोसेफ बप्तिस्ता तथा सचिव एन सी केलकर थे। तिलक ने अपने अखबार मराठा अंग्रेजी तथा केसरी मराठी के माध्यम से होम रूल लीग का प्रचार प्रसार किया। एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 ईस्वी में अडियार मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना की। जॉर्ज अरुंडेल को लीग का सचिव बनाया गया। मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, सुब्रमण्यम अय्यर, जिन्ना तथा तेज बहादुर सप्रू इस लीग से जुड़े हुए थे। इस होम रूल लीग का प्रचार प्रसार एनी बेसेंट ने अपने दैनिक पत्रकार न्यू इंडिया तथा साप्ताहिक पत्र कॉमनवेल्थ द्वारा किया गया। एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 ईस्वी में अडियार मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना की। जॉर्ज अरुंडेल को लीग का सचिव बनाया गया। मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, सुब्रमण्यम अय्यर, जिन्ना तथा तेज बहादुर सप्रू इस लीग से जुड़े हुए थे। इस होम रूल लीग का प्रचार प्रसार एनी बेसेंट ने अपने दैनिक पत्रिका न्यू इंडिया तथा साप्ताहिक समाचार पत्र कॉमनवेल्थ के द्वारा किया गया। गोपाल कृष्ण गोखले ने अपने संगठन सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के सदस्यों को होम रूल लीग आंदोलन में भाग लेने की अनुमति नहीं दी। गोपाल कृष्ण गोखले ने अपने संगठन सर्वेंट्स ऑफ इंडिया में इंडिया सोसाइटी के सदस्यों को होम रूल लीग आंदोलन में भाग लेने की अनुमति नहीं दी। गांधी जी ने प्रथम विश्व युद्ध के समय लोगों को सेना में भर्ती के लिए प्रोत्साहित किया, इसलिए लोग इन्हें भर्ती कराने वाला सार्जेंट कहने लगे। गांधी जी ने प्रथम विश्व युद्ध के समय लोगों को सेना में भर्ती होने के लिए प्रोत्साहित किया, इसलिए लोग इन्हें भर्ती कराने वाला सार्जेंट कहने लगे। 1916 ईस्वी में गांधी जी ने अहमदाबाद के करीब साबरमती आश्रम की स्थापना की। 1916 में गांधी जी ने अहमदाबाद के करीब साबरमती आश्रम की स्थापना की। बिहार के एक किसान नेता राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को चंपारण आने को प्रेरित किया। चंपारण आंदोलन के इस सूत्रधार को कि 20 मई उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को चौवन वर्ष की आयु मृत्यु हो गई। अंग्रेजी अंग्रेज अधिकारी एम एन जिसे ने जिससे शुक्ल जी 25 वर्षों तक लड़ते रहे थे, उनके श्राद्ध क्रम के लिए तीन सौ रुपये भेजा और उन्होंने एवं कहा कि वह चंपारण का अकेला मर्द था। बाद में सत्याग्रह का पहला प्रयोग 1917 ईस्वी में चंपारण बिहार में किया गया। चंपारण विद्रोह के कारण अंग्रेजों को तिनकठिया प्रथा को समाप्त करना पड़ा। तिनकठिया खेती अंग्रेजों अंग्रेज मालिकों द्वारा बिहार के चंपारण जिले के रैयतों किसानों पर नील की खेती करने के लिए जबरन लागू की, का तीन का तरीकों से में से एक था। खेती का अन्य दो तरीका कुरतौली और कुस्की कहलाता था। तिनकठिया खेती के में प्रति बीघा बीस कट्ठा तीन कट्ठा जोत पर नील की खेती करना अनिवार्य था। गांधी जी ने सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग दक्षिण अफ्रीका में किया। गांधी जी ने सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग दक्षिण अफ्रीका में किया।
बिहार के किसान नेता राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को चंपारण आने को प्रेरित किया। चंपारण आंदोलन की सूत्रधार की 20 मई उन्नीस सौ उनतीस को चौवन वर्ष की आयु में मृत्यु हो गई। अंग्रेज सर अधिकारी एम एन जिससे शुक्ल की शुक्ल जी 25 वर्षों तक लड़ते रहे थे, उनके श्राद्ध क्रम के लिए तीन सौ रुपया भेजा एवं कहा कि वह चंपारण का अकेला मर्द था। भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग 1917 ईस्वी में चंपारण बिहार में किया गया। चंपारण विद्रोह के कारण अंग्रेजों को तिनकठिया प्रथा को समाप्त करना पड़ा। तिनकठिया खेती अंग्रेज मालिकों द्वारा बिहार के चंपारण जिले के रैयतों किसानों पर नील की खेती के लिए जबरन लागू कर, कर लागू तीन तरीकों में से एक था। खेती का अन्य दो तरीका कुरतौली और खुश्की कहलाता था। तिनकठिया खेती में प्रति बीघा बीस कट्ठा तीन कट्ठा जोत पर नील की खेती करना अनिवार्य था। गांधी जी ने सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग दक्षिण अफ्रीका में किया। बेसेंट ने 20 अगस्त 1917 को होम रूल लीग को समाप्त करने की घोषणा की। बेसेंट ने 20 अगस्त 1917 को होम रूल लीग को समाप्त करने की घोषणा की। मोंटेग्यू घोषणा 20 अगस्त 1917 ईस्वी को तत्कालीन भारत सचिव मोंटेग्यू ने ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में लागू किए जाने वाले प्रस्तावित सुधारों की घोषणा की, जिसमें चार बातों का उल्लेख था। मोंटेग्यू घोषणा 20 अगस्त 1917 को तत्कालीन भारत सचिव मोंटेग्यू ने ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में लागू किए जाने वाले प्रस्तावित सुधारों की घोषणा की, जिसमें चार बातों का उल्लेख था। पहला, ब्रिटिश शासन का लक्ष्य भारत में स्वशासन को विकसित करना है। ब्रिटिश शासन का लक्ष्य भारत में स्वशासन को विकसित करना है। स्वशासन एकदम ना दिया जाकर विभिन्न चरणों में दिया जाएगा। स्वशासन एक एकदम ना दिया जाकर विभिन्न चरणों में दिया जाएगा। विभिन्न चरणों का निर्धारण भारतीयों द्वारा स्वशासन की दिशा में की गई प्रगति पर निर्भर करेगा। विभिन्न चरणों का निर्धारण भारतीयों द्वारा स्वशासन की दिशा में की गई प्रगति पर निर्भर करेगा। प्रगति के विषय में निर्धारण ब्रिटिश सांसद तथा ब्रिटिश भारत सरकार द्वारा किया जाना था। प्रगति के विषय में निर्धारण ब्रिटिश सांसद तथा ब्रिटिश भारत सरकार द्वारा किया जाना था। मोंटेग्यू घोषणा भारतीय सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस का आधार बनी। मोंटेग्यू घोषणा भारतीय सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस का आधार बनी। उदारवादी कांग्रेसियों ने मोंटेग्यू घोषणा को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी। उदारवादी कांग्रेसियों ने मोंटेग्यू घोषणा को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी। तिलक ने मोंटेग्यू घोषणा को सूर्यविहीन उषाकाल कहा। तिलक ने मोंटेग्यू घोषणा को सूर्यविहीन उषाकाल कहा। उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में महात्मा गांधी ने अहमदाबाद के टेक्सटाइल्स लेबर एसोसिएशन की स्थापना की। यह उस समय की सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन थी। यहाँ यहीं गांधी जी ने ट्रस्टीशिप का सिद्धांत दिया, जिस इसमें इन्होंने बताया कि पूंजीपति मजदूरों के हितों की रक्षा करने वाले ट्रस्टी होते हैं। उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में महात्मा गांधी ने अहमदाबाद टेक्सटाइल्स लेबर एसोसिएशन की स्थापना की। यह उस समय की सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन थी। यहीं गांधी जी ने ट्रस्टीशिप का सिद्धांत दिया। इसमें इन्होंने बताया कि पूंजीपति मजदूर के हितों की रक्षा करने वाले ट्रस्टी होते हैं।
इकतीस अक्टूबर 1920 को एन एम जोशी ने All India Trade Union Congress AITUC की स्थापना की, जिसके प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे। इकतीस अक्टूबर 1920 ईस्वी को एन एम जोशी ने All India Trade Union AITUC की स्थापना की, जिसके प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे। महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल अहमदाबाद मिल मजदूरों को की हड़ताल 1918 के समर्थन में की थी। महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल अहमदाबाद मिल मजदूरों की हड़ताल उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में समर्थन की थी। गांधी जी ने उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में गुजरात के खेड़ा जिले में कर नहीं आंदोलन चलाया। गांधी जी ने उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में गुजरात के खेड़ा जिले में कर नहीं आंदोलन चलाया। 19 मार्च 1919 को रॉलेट एक्ट लागू किया गया। इसके अनुसार किसी भी संदेहास्पद व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार किया जा सकता था, परंतु उसके विरुद्ध ना कोई अपील, ना कोई दलील और ना कोई वकील किया जा सकता था। उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस को रॉलेट एक्ट लागू किया गया। इसके अनुसार किसी भी संदेहास्पद व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार किया जा सकता था, परंतु उसके विरुद्ध ना कोई अपील, ना कोई दलील और ना कोई वकील किया जा सकता था। गांधी जी ने इस कानून के विरुद्ध 6 अप्रैल 1919 को देशव्यापी हड़ताल करवाई। गांधी जी ने इस वक्त कानून के विरुद्ध 6 अप्रैल 1919 ईस्वी को देशव्यापी हड़ताल करवाई। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर में जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में हो रही जनसभा पर जनरल आर ई एच डायर ने अंधाधुंध गोलियां चलवाई। सरकारी रिपोर्ट के अनुसार इसमें तीन सौ उन्यासी व्यक्ति एवं कांग्रेस का कांग्रेस समिति के अनुसार लगभग एक हज़ार व्यक्ति मारे गए। उस समय पंजाब का lieutenant governor sir Michael O'Dwyer था। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को अमृतसर में जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में हो रही जनसभा पर जनरल आर ई एच डायर ने अंधाधुंध गोलियां चलवाई। सरकारी रिपोर्ट के अनुसार इसमें तीन सौ उन्यासी व्यक्ति, कांग्रेस समिति के अनुसार लगभग एक हज़ार व्यक्ति मारे गए। उस समय पंजाब का lieutenant governor sir Michael O'Dwyer था। जालियांवाला बाग हत्याकांड में हंसराज नामक भारतीयों ने डायर का सहयोग किया था। जालियांवाला बाग हत्याकांड में हंसराज नामक भारतीय ने डायरों का सहयोग किया था। शंकरन नायर ने जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से के सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। शंकरन नायर ने जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में महात्मा गांधी ने कैसर हिंद की उपाधि, जमनालाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि एवं रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि वापस लौटा दी। जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में महात्मा गांधी ने महात्मा गांधी ने कैसर हिंद की उपाधि, जमनालाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि एवं रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि वापस लौटा दी। जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए सरकार ने 19 अक्टूबर 1919 को में लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया। इसमें पांच अंग्रेज एवं तीन भारतीय सर चीमनलाल सीतलवाड़, साहबजादा सुल्तान अहमद एवं जगत नारायण सदस्य थे।
जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए सरकार ने 19 अक्टूबर 1919 में लॉर्ड हंटर की अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया। इसमें पांच अंग्रेज एवं तीन भारतीय सर चिमन लाल सीतलवाड़, साहब साहब साहबजादा सुल्तान अहमद एवं जगत नारायण सदस्य थे। कांग्रेस ने जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में एक आयोग नियुक्त किया। इसके अन्य सदस्यों में मोतीलाल नेहरू एवं गांधी जी थे। कांग्रेस ने जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में एक आयोग नियुक्त किया, जिसके अन्य सदस्य में मोतीलाल नेहरू और गांधी जी थे। जालियांवाला बाग कभी जल्ली नामक व्यक्ति की संपत्ति थी। जालियांवाला बाग कभी जल्ली नामक व्यक्ति की संपत्ति थी। और फिर अब हम लोग आगे आएंगे दोस्तों, खिलाफत आंदोलन। खिलाफत आंदोलन भारतीय मुसलमानों का मित्र राष्ट्रों के विरुद्ध, विशेषकर ब्रिटेन के खिलाफ, टर्की के खिलाफ के समर्थन में आंदोलन था। खिलाफत आंदोलन भारतीय मुसलमानों का मित्र राष्ट्रों के विरुद्ध, विशेषकर ब्रिटेन के खिलाफ, टर्की के खिलाफ समर्थन में आंदोलन था। सत्रह अक्टूबर 1919 को समूचे देश में खिलाफत दिवस मनाया गया। सत्रह अक्टूबर 1919 को समूचे देश में खिलाफत दिवस मनाया गया। तेईस नवंबर 1919 को हिंदू और मुस्लिम की एक संयुक्त कॉन्फ्रेंस हुई, जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की। तेईस नवंबर 1919 को हिंदू और मुसलमानों के एक संयुक्त कॉन्फ्रेंस हुई, जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की। रॉलेट एक्ट, जालियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन के उत्तर में गांधी जी ने एक अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया। असहयोग आंदोलन की पुष्टि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने दिसंबर 1920 में के नागपुर अधिवेशन में की। इसके प्रस्ताव को सी आर दास ने प्रस्तावित किया। रॉलेट एक्ट, जालियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन के उत्तर में गांधी जी ने एक अगस्त 1920 ईस्वी को असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया। असहयोग आंदोलन की पुष्टि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने दिसंबर 1920 ईस्वी के नागपुर अधिवेशन में की। इसके प्रस्ताव को सी आर दास ने प्रस्तावित किया। चंद्रशेखर आजाद पंड चंद्रशेखर आजाद पंडित जी, पूरा नाम चंद्रशेखर सीताराम तिवारी, जन्म स्थान भाबुआ झाबुआ भावरा झाबुआ जिला, वर्तमान में जिला अलीराजपुर, मध्य प्रदेश। जन्म तिथि तेईस जुलाई उन्नीस सौ छः ईस्वी। पिता पंडित सीताराम तिवारी, माता जगरानी देवी। शहीद स्थल अल्फ्रेड पार्क इलाहाबाद। शहीद तिथि सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी। संबंधित संगठन Naujawan Sabha, Kriti Kisan party, Hindustan socialist republican association. Chandrashekhar Azad Pandit ji, पूरा नाम चंद्रशेखर सीताराम तिवारी, जन्म स्थान भावरा झाबुआ जिला, वर्तमान में जिला अलीराजपुर, मध्य प्रदेश। जन्म तिथि तेईस जुलाई उन्नीस सौ छः ईस्वी। पिता पंडित सीताराम तिवारी, माता जगरानी देवी। शहीद स्थल अल्फ्रेड पार्क इलाहाबाद। शहीद तिथि तेईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी। संबंधित संगठन Naujawan Sabha, Kriti Kisan party, Hindustan socialist republican association. Mohammad मोहम्मद अली को सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन में गिरफ्तार किया गया। मोहम्मद अली को सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन में गिरफ्तार किया गया। मोहम्मद अली जिन्ना, एनी बेसेंट और बिपिन चंद्र पाल कांग्रेस के असहयोग आंदोलन से सहमत नहीं थे, अतः उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी। मोहम्मद अली जिन्ना, एनी बेसेंट तथा बिपिन चंद्र पाल कांग्रेस को असहयोग आंदोलन से सहमत नहीं थे, अतः उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों को जलाए जाने पर रविन्द्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी को लिखा कि यह निष्ठुर बर्बादी है। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों को जलाए जाने पर रविन्द्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी को लिखा कि यह निष्ठुर बर्बादी है। पाँच फरवरी 1922 ईस्वी को गोरखपुर जिले के चौरी चौरा नामक स्थान पर असहयोग आंदोलनकारियों ने क्रोध में आकर थाने में आग लगा दी, जिससे एक थानेदार एवं इक्कीस सिपाहियों की मृत्यु हो गई। इस घटना से दुखित होकर गांधी जी ने ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया। इस समय महात्मा गांधी बरदोली में थी। पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को गोरखपुर जिले के चौरी चौरा नामक स्थान पर असहयोग आंदोलनकारियों ने क्रोध में आकर थाने में आग लगा दी, जिससे एक थानेदार एवं इक्कीस सिपाहियों की मृत्यु हो गई। इस घटना से दुखित होकर गांधी जी ने ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया। इस समय महात्मा गांधी बारदोली में थे। तेरह मार्च उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को गांधी जी को गिरफ्तार कर छह वर्ष की कड़ी कारावास की सजा सुनाई गई। स्वास्थ्य संबंधित कारणों से गांधी जी को पाँच फरवरी उन्नीस सौ चौबीस को रिहा कर दिया गया। तेरह मार्च उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को गांधी जी को गिरफ्तार कर छह वर्ष की कड़ी कारावास की सजा सुनाई गई। स्वास्थ्य संबंधित कारणों से गांधी जी को पाँच फरवरी उन्नीस सौ चौबीस को रिहा कर दिया गया। उन्नीस सौ बाईस ईस्वी के मेवाड़ भील आंदोलन का नेता मोतीलाल तेजावत था। उन्नीस सौ बाईस के मेवाड़ भील आंदोलन का नेता मोतीलाल तेजावत था। उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में इलाहाबाद में चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने कांग्रेस के अंतर्गत स्वराज पार्टी की स्थापना की। उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में इलाहाबाद में चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने कांग्रेस के अंतर्गत स्वराज पार्टी की स्थापना की। महात्मा गांधी सिर्फ एक बार कांग्रेस के बेलगांव अधिवेशन उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में इसके अध्यक्ष चुने गए। महात्मा गांधी सिर्फ एक बार कांग्रेस के बेलगांव अधिवेशन उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में इसके अध्यक्ष चुने गए। सचिंद्र सान्याल ने उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में कानपुर में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की। भगत सिंह ने उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में दिल्ली फिरोज शाह स्थित फिरोज शाह कोटला में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की। सचिंद्र नाथ सान्याल ने सचिंद्र सान्याल ने उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में कानपुर में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की। भगत सिंह ने उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में दिल्ली स्थित फिरोज शाह कोटला में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की। नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी को दस व्यक्तियों ने सहारनपुर की लखनऊ की ओर जा रही आठ डाउन ट्रेन से रेल विभाग का खजाना काकोरी नामक स्थान पर लूट लिया। इसे ही काकोरी कांड कहा गया। सरकारी खजाना लूटने का विचार राम प्रसाद बिस्मिल का था। इसमें राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह एवं अशफाक उल्लाह खां को दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस में ईस्वी में फांसी दे दी गई एवं सचिंद्र सान्याल को आजीवन कारावास की सजा मिली। मन्मनाथ मन्मथनाथ गुप्त को चौदह वर्ष की कैद हुई। राम प्रसाद बिस्मिल यह कहते हुए कि मैं राज्य का के पतन की इच्छा करता हूँ, फांसी पर लटक गए।
9 अगस्त 1925 ईस्वी को 10 व्यक्तियों ने सहारनपुर से लखनऊ की ओर जा रही आठ डाउन ट्रेन से रेल विभाग का खजाना काकोरी नामक स्थान पर लूट लिया। इसे ही काकोरी कांड कहा गया। सरकारी खजाना लूटने का विचार राम प्रसाद बिस्मिल का था। इसमें राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिरी, रोशन सिंह एवं अशफाक उल्लाह खां को दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में फांसी दे दी गई एवं सचिंद्र सान्याल को आजीवन कारावास की सजा मिली। मन मन्मथनाथ गुप्त को चौदह वर्ष की कैद हुई। राम प्रसाद बिस्मिल यह कहते हुए कि मैं राज्य के पतन की इच्छा करता हूँ, फांसी पर लटक गए। संभवतः अशफाक उल्लाह खां पहले भारतीय क्रांतिकारी मुसलमान थे जो देश के स्वतंत्रता के लिए फांसी के तख्ते पर लटके थे। संभवतः अशफाक उल्लाह खां पहले भारतीय क्रांतिकारी मुसलमान थे जो देश की स्वतंत्रता के लिए फांसी के तख्ते पर लटके थे। स्त्रियों ने स्वयं अपने अधिकारों के लिए आंदोलन करने के उद्देश्य से उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में अखिल भारतीय महिला संघ स्थापित किया। स्त्रियों ने स्वयं अपने अधिकारों के लिए आंदोलन करने के उद्देश्य से उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में अखिल भारतीय महिला संघ स्थापित किया। साइमन कमीशन तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को भारत आया। इसे व्हाइट मैन कमीशन भी कहते हैं। साइमन कमीशन तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को भारत आया। इसे व्हाइट मैन कमीशन भी कहते हैं। उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी के बटलर कमेटी का मुख्य उद्देश्य भारत सरकार तथा देशी राज्यों के मध्य संबंधों को सुधारना था। उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी की बटलर कमेटी का मुख्य उद्देश्य भारत सरकार तथा देशी राज्यों के संबंध मध्य संबंधों को सुधारना था। नेहरू रिपोर्ट को अंतिम रूप से अगस्त उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन में स्वीकार किया गया था। इस सम्मेलन को की अध्यक्षता डॉक्टर अंसारी ने की थी। नेहरू रिपोर्ट को अंतिम रूप से अगस्त उन्नीस सौ अट्ठाईस में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन में स्वीकार किया गया था। इस सम्मेलन की अध्यक्षता डॉक्टर अंसारी ने की थी। तीस अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को लाहौर में साइमन के विरुद्ध प्रदर्शन करते समय पुलिस की लाठी से लाला लाजपत राय घायल हो गए और बाद में उनकी मृत्यु हो गई। तीस अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को लाहौर के में साइमन के आयोग के विरुद्ध प्रदर्शन करते समय पुलिस की लाठी से लाला लाजपत राय घायल हो गए और बाद में उनकी मृत्यु हो गई। साइमन कमीशन का बहिष्कार न करने वाले दो दल थे, जस्टिस पार्टी एवं Punjab Unionist Party. Simon Commission का बहिष्कार करने वाले दो दल थे, जस्टिस पार्टी एवं पंजाब यूनियनिस्ट पार्टी। भगत सिंह के नेतृत्व में पंजाब के क्रांतिकारियों ने 17 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को लाहौर के तत्कालीन सहायक पुलिस कप्तान सॉन्डर्स को गोली मार दी। भगत सिंह के नेतृत्व में पंजाब के क्रांतिकारियों ने 17 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को लाहौर के तत्कालीन सहायक पुलिस कप्तान सॉन्डर्स को गोली मार दी। पब्लिक सेफ्टी बिल पास करने के विरोध में 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को बटुकेश्वर दत्त एवं भगत सिंह ने दिल्ली में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में खाली बेंचों पर बम फेंका। क्रांतिकारियों ने अपने पर्चे में कहा था कि उनका मकसद किसी की जान लेना नहीं बल्कि बहरे कानों तक अपनी आवाज़ पहुंचाने के लिए है। पब्लिक सेफ्टी बिल पास होने के विरोध में आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को बटुकेश्वर दत्त एवं भगत सिंह ने दिल्ली में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली पर खाली बेंचों पर बम फेंका। क्रांतिकारियों ने अपने पर्चे में कहा था कि उनका मकसद किसी की जान लेना नहीं बल्कि बाहरी का बाहरी कानों तक अपनी आवाज़ पहुंचाने के लिए है।
भगत सिंह एवं बटुकेश्वर दत्त के बम फेंकने के समय असेंबली के अध्यक्ष विट्ठल भाई पटेल सदारत कर रहे थे। भगत सिंह के भगत सिंह द्वारा एवं बटुकेश्वर दत्त के बम फेंकने के समय असेंबली के अध्यक्ष विट्ठल भाई पटेल सदारत कर रहे थे। आगे हम लोग का टॉपिक है दोस्तों, द, ये जो है लिया गया है the gazetteer page number 573 से। कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का अपना लक्ष्य घोषित किया गया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी की रात के बारह बजे जवाहरलाल नेहरू को ने रावी नदी के तट पर नवगृहीत तिरंगे झंडे को फहराया। इसी अधिवेशन में 26 जनवरी उन्नीस सौ तीस ईस्वी को प्रथम स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने का निश्चय किया गया। इसी के साथ प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाए जाने की परंपरा शुरू हुई थी। कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का अपना लक्ष्य घोषित किया गया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी की रात के बारह बजे जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी के तट पर नवगृहीत तिरंगे को झंडे को फहराया। इसी अधिवेशन में छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस ईस्वी को प्रथम स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने के निश्चय किया गया। इसी के साथ प्रत्येक वर्ष छब्बीस जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाए जाने की परंपरा शुरू हुई थी। बारह मार्च उन्नीस सौ तीस ईस्वी को गांधी जी ने अपने उनासी समर्थकों के साथ साबरमती स्थित अपने आश्रम से लगभग 322 किलोमीटर दूर दांडी के लिए प्रस्थान किया। लगभग 24 दिनों के बाद 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को दांडी पहुंचकर गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा और सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के नामक नमक सत्याग्रह की तुलना नेपोलियन की एल्बा के पेरिस की यात्रा से की। 12 मार्च 1930 ईस्वी को गांधी जी ने उन्यासी समर्थकों के साथ साबरमती स्थित अपने आश्रम से लगभग 322 किलोमीटर दूर डांडी के लिए प्रस्थान किया। लगभग 24 दिन बाद 6 अप्रैल उन्नीस सौ तीस ईस्वी को डांडी पहुंचकर गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा और सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के नमक सत्याग्रह की तुलना नेपोलियन की एल्बा के पेरिस यात्रा से की है। चार मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को गांधी इरविन पैक्ट हुआ। इसके बाद गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित कर दिया। गांधी जी गांधी इरविन समझौता को दिल्ली समझौता के नाम से जाना जाता है। चार मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को गांधी इरविन पैक्ट हुआ, जिसके बाद गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित कर दिया। गांधी इरविन समझौते को दिल्ली समझौता के नाम से भी जाना जाता है। उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में हुई कांग्रेस के कराची अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मूल अधिकारों व आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प प्रारूपित किया। इस प्रस्ताव को बनाने में एम एन राय ने नेहरू की मदद की थी। इसी अधिवेशन में गांधी इरविन पैक्ट को स्वीकार किया गया एवं गांधी जी को द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने की अनुमति प्रदान की गई। इसी समय गांधी ने कहा था, गांधी मर सकते परंतु गांधीवाद नहीं।
उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में हुई कांग्रेस के कराची अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मूल अधिकारों व आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प पर प्रारूपित किया। इस प्रस्ताव को बनाने में एम एन राय ने नेहरू की मदद की थी। इसी अधिवेशन में गांधी इरविन पैक्ट को स्वीकार किया गया एवं गांधी जी को द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने की अनुमति प्रदान कर दी गई। इसी समय गांधी जी ने कहा था, गांधी मर सकते परंतु गांधीवाद नहीं। दूसरा गोलमेज सम्मेलन सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी से एक दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी तक को हुआ। महात्मा गांधी ने कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में इसमें भाग लिया, परंतु यह सम्मेलन सांप्रदायिक प्रतिनिधि के प्रतिनिधित्व के कारण असफल रहा। गांधी एस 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 राजपुताना जहाज से लंदन पहुंचे थे और बेंस बेसंटियाना नामक इटली के पोत से वापस भारत लौटे। दूसरा गोलमेज सम्मेलन सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी से एक दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी तक हुआ। महात्मा गांधी ने कांग्रेस के प्रतिनिधित्व के रूप में इसमें भाग लिया, परंतु यह सम्मेलन सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के कारण असफल रहा। गांधी एस एस राजपुताना जहाज से लंदन पहुंचे थे और बेसंटियाना नामक इटली के पोत से भारत वापस लौटे। प्रथम गोलमेज सम्मेलन बारह नवंबर उन्नीस सौ तीस ईस्वी में एवं तृतीय गोलमेज सम्मेलन सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ। प्रथम गोलमेज सम्मेलन बारह नवंबर उन्नीस सौ तीस ईस्वी में एवं तृतीय गोलमेज सम्मेलन सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ। तीनों गोलमेज सम्मेलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री रैम्स जेम्स रैमजे मैकडोनाल्ड था। तीनों गोलमेज सम्मेलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री जेम्स रैमजे मैकडोनाल्ड था। डॉक्टर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को लंदन में हुई तीनों गोलमेज सभाओं में अछूतों के प्रतिनिधित्व के रूप में प्रतिनिधि के रूप में बुलाया गया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को लंदन में हुई तीनों गोलमेज सभाओं में अछूतों के प्रतिनिधि के रूप में बुलाया गया। दूसरे गोलमेज सम्मेलन की असफलता के कारण गांधी जी ने तीन जनवरी उन्नीस सौ बत्तीस को पुनः सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ कर दिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन अंतिम रूप से सात अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस को वापस लिया गया। दूसरे गोलमेज सम्मेलन की असफलता के बाद गांधी जी ने तीन जनवरी उन्नीस सौ बत्तीस को पुनः सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया। सविनय अवज्ञा आंदोलन अंतिम रूप से सात अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस को वापस लिया गया। सविनय अवज्ञा आंदोलन में पठान सत्याग्रहियों पर गोली चलाने से गढ़वाल राइफल्स ने इनकार कर दिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन में पठान सत्याग्रहियों पर गोली चलाने से गढ़वाल राइफल ने इनकार कर दिया। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को सुखदेव भगत सिंह एवं राजगुरु को फांसी पर लटका दिया गया। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को सुखदेव भगत सिंह एवं राजगुरु को फांसी पर लटका दिया गया। मई उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना हुई। मई उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना हुई। अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम सम्मेलन अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में लखनऊ में हुआ। इसके अध्यक्ष स्वामी सहजानंद एवं महासचिव एन जी रंगा को चु, में चुने गए। स्वामी सहजानंद सरस्वती ने हुंकार नामक पत्रिका का पटना से प्रकाशन किया। यह किसान आंदोलन की पत्रिका थी। राहुल सांकृत्यायन इस साप्ताहिक पत्रिका के उन्नीस सौ बयालीस में संपादक बने। अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम सम्मेलन अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में लखनऊ में हुआ। इसके अध्यक्ष स्वामी सहजानंद एवं महासचिव एन जी रंगा चुने गए। स्वामी सहजानंद सरस्वती ने हुंकार नामक पत्रिका का पटना से प्रकाशन किया। यह किसान आंदोलन की पत्रिका थी। राहुल सांकृत्यायन इस साप्ताहिक पत्रिका में के उन्नीस सौ बयालीस के में संपादक बने।
अखिल भारतीय किसान सभा का गठन 11 अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी को लखनऊ में हुआ था। अखिल भारतीय किसान सभा का गठन 11 अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी को लखनऊ में हुआ था। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में महात्मा गांधी द्वारा प्रस्ताव प्रस्तावित प्रत्याशी पट्टाभी सीतारमैया को हराकर सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में महात्मा गांधी द्वारा प्रस्तावित प्रत्याशी पट्टाभी सीतारमैया को हराकर सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए। The Gazetteer of India page 576 577 इतिहास की दुनिया वर्ग 10 पेज 11 के में समर्थकों की संख्या 78 एवं दूरी 240 किलोमीटर दी गई है। अगला हम लोग का पॉइंट है दोस्तों, एक मई उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के भीतर ही भीतर ही एक नए गुट का गठन किया जिसे फॉरवर्ड ब्लॉक कहा गया। सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई थी। एक मई उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के भीतर ही एक नए गुट का गठन किया जिसे फॉरवर्ड ब्लॉक कहा गया। सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई थी। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में Bharat Praja Mandal All India States People Conference के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। इसके इसका गठन उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में Bharat Praja Mandal All India States People's Conference के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। इसका गठन उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था। तेरह मार्च उन्नीस सौ चालीस ईस्वी को लंदन में पंजाब के सुनाम नामक स्थान के सरदार उधम सिंह ने पंजाब के पूर्व पूर्व लेफ्टिनेंट गवर्नर माइकल ओडायर को गोली मारकर हत्या कर दी। तेरह मार्च उन्नीस सौ चालीस ईस्वी को लंदन में पंजाब के सुनाम नामक स्थान के सरदार उधम सिंह ने पंजाब के भूतपूर्व लेफ्टिनेंट गवर्नर माइकल ओडायर को गोली मारकर हत्या कर दी। गांधी जी ने 17 अक्टूबर 1940 ईस्वी को पावनार में व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया। इस आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही विनोबा भावे, दूसरे सत्याग्रही जवाहरलाल नेहरू एवं तीसरे सत्याग्रही ब्रह्मदत्त थे। इस आंदोलन को दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा गया। गांधी जी ने 17 अक्टूबर 1940 ईस्वी को पावनार में व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया। इस आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही विनोबा भावे, दूसरे सत्याग्रही जवाहरलाल नेहरू एवं तीसरे सत्याग्रही ब्रह्मदत्त थे। इस आंदोलन को दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा गया। चौदह चौबीस मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में अध्यक्षता करते हुए मोहम्मद अली जिन्ना ने भारत से अलग मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की। 24 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में अध्यक्षता करते हुए मोहम्मद अली जिन्ना ने भारत से अलग मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की। पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग लंदन में कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक विद्यार्थी रहमत अली और उसके तीन साथियों ने जनवरी उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में प्रकाशित किए गए एक पैम्पलेट अभी या फिर कभी नहीं, नाउ और नेवर में किया था।
पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग लंदन में कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक विद्यार्थी चौधरी रहमत अली और उसके तीन साथियों ने जनवरी उन्नीस सौ तैंतीस में प्रकाशित किए गए एक पैम्पलेट अभी या फिर कभी नहीं, नाउ और नेवर में किया था। 1940 ईस्वी में लॉर्ड लिनलिथगो ने अगस्त घोषणा, अगस्त ऑफर के द्वारा मुसलमानों को आश्वासन दिया कि ब्रिटेन और भारत के बीच किसी भी समझौते की स्थिति में अल्पसंख्यकों की सुरक्षा पर पूर्ण ध्यान दिया जाएगा। 1940 ईस्वी में लॉर्ड लॉर्ड लिनलिथगो ने अगस्त घोषणा के द्वारा मुसलमानों का आश्वासन दिया कि ब्रिटेन और भारत के बीच किसी भी समझौते की स्थिति में अल्पसंख्यकों की सुरक्षा का पूर्ण ध्यान रखा जाएगा। क्रिप्स प्रस्ताव ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल ने 11 मार्च 1942 ईस्वी को स्टेफर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में क्रिप्स मिशन की घोषणा की। इसके अनुसार युद्ध के बाद भारत को डोमिनियन राज्य का दर्जा एवं संविधान निर्मात्री परिषद बनाने का प्रस्ताव था। मुस्लिम लीग भारतीय संघ को स्वीकार करने या ना करने को स्वतंत्र होगी तथा राजाओं को भी अलग राज्य स्थापित करने का अधिकार दिया जाएगा। कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने क्रिप्स प्रस्ताव को स्वीकार कर अस्वीकार कर दिया, क्योंकि यह किसी भी प्रकार भारतीय स्वतंत्रता की बात नहीं करता था। इसे भविष्य का वादा करार दिया जाता गया था। गांधी ने इस प्रस्ताव को उत्तर तिथि में चेक कहा था, जबकि जवाहरलाल नेहरू ने इसको डूबते हुए बैंक का प्रस्ताव तिथि चेक कहा था। ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ बयालीस में को क्रिप्स प्रस्ताव को वापस ले लिया गया। क्रिप्स प्रस्ताव ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल ने 11 मार्च 1942 ईस्वी को स्टेफोर्ड स्टेफर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में क्रिप्स मिशन की घोषणा की। इसके अनुसार युद्ध के बाद भारत को डोमिनियन राज्य का दर्जा एवं संविधान निर्मात्री परिषद बनाने का प्रस्ताव था। मुस्लिम लीग भारतीय संघ को स्वीकार करने या न करने को स्वतंत्र होगी तथा राजाओं को भी अलग राज्य स्थापित करने का अधिकार दिया जाएगा। कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ही दोनों ने क्रिप्स प्रस्ताव को स्वीकार कर दिया, क्योंकि यह किसी भी प्रकार की भारतीय स्वतंत्रता की बात नहीं करता था। इसे भविष्य का वादा करार दिया गया था। गांधी ने इस प्रस्ताव को उत्तर तिथि में चेक पोस्टेड पोस्ट डेटेड चेक कहा था, जबकि जवाहरलाल नेहरू ने इसको डूबते हुए बैंक का उत्तर वित्तीय चेक कहा था। ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ बयालीस को क्रिप्स प्रस्ताव को वापस ले लिया गया। 1942 में वर्धा में कांग्रेस ने अंग्रेजों भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया। 1942 ईस्वी में वर्धा में कांग्रेस ने अंग्रेजों भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया। एक अगस्त 1942 को इलाहाबाद में तिलक दिवस मनाया गया। एक अगस्त 1942 को इलाहाबाद में तिलक दिवस मनाया गया। एक अगस्त 1942 को इलाहाबाद में तिलक दिवस मनाया गया। सात अगस्त 1942 को कांग्रेस ने की बैठक बंबई के ऐतिहासिक गवालिया टैंक में हुई। इसकी अध्यक्षता अबुल कलाम आज़ाद ने की थी। सात अगस्त 1942 को कांग्रेस की बैठक बंबई के ऐतिहासिक गवालिया टैंक में हुई थी। इसकी अध्यक्षता अबुल कलाम आज़ाद ने की थी। गांधी के भारत छोड़ो प्रस्ताव को कांग्रेस कार्य समिति ने 8 अगस्त 1942 को स्वीकार कर लिया। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत 9 अगस्त 1942 को हुई। इसी आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया।
गांधी के भारत छोड़ो प्रस्ताव को कांग्रेस कार्य समिति ने 8 अगस्त 1942 को स्वीकार कर लिया। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत 9 अगस्त 1942 ईस्वी को हुई। इसी आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया। 9 अगस्त 1942 को प्रातःकाल ऑपरेशन जीरो आवर ही गांधी जी एवं कांग्रेस के अन्य सभी महत्वपूर्ण नेता गिरफ्तार कर लिए गए। गांधी जी को पूना के आगा खां महल में तथा कांग्रेस कार्यकारिणी के अन्य सदस्यों को अहमदनगर के दुर्ग में रखा गया था। सरोजिनी नायडू एवं कस्तूरबा गांधी को भी आगा खां महल में रखा गया था, जहां कुछ दिनों बाद कस्तूरबा गांधी की मृत्यु हो गई। जवाहरलाल नेहरू को अल्मोड़ा जेल में, राजेंद्र प्रसाद को बांकीपुर जेल में और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को बांकुड़ा जेल में रखा गया। 10 फरवरी 1943 ईस्वी से गांधी जी ने जेल में 21 दिन का उपवास शुरू किया, जिनका समापन 7 मार्च 1943 ईस्वी को हुआ। 6 मई 1944 ईस्वी को गांधी जी को जेल में जेल से छोड़ा गया। 9 अगस्त 1942 ईस्वी को प्रातःकाल ऑपरेशन जीरो आवर ही गांधी जी एवं कांग्रेस के अन्य सभी महत्वपूर्ण नेता गिरफ्तार कर लिए गए। गांधी जी को पूना के आगा खां महल में तथा कांग्रेस कार्यकारिणी के अन्य सदस्यों को अहमदनगर के दुर्ग में रखा गया था। सरोजिनी नायडू एवं कस्तूरबा गांधी को भी आगा खां महल में रखा गया था, जहां कुछ दिन बाद दिनों बाद कस्तूरबा गांधी की मृत्यु हो गई। जवाहरलाल नेहरू को अल्मोड़ा जेल में, राजेंद्र प्रसाद को बांकीपुर जेल में और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को बांकुड़ा जेल में रखा गया। 10 फरवरी 1943 से गांधी जी ने जेल में 21 दिनों का उपवास शुरू किया, जिसका समापन 7 मार्च 1943 को हुआ। 6 मई 1944 ईस्वी को गांधी जी को <clears throat> jail से छोड़ा गया। उषा मेहता भारत छोड़ो आंदोलन के समय खुफिया रेडियो चलाने के कारण उसे पूरे देश में विख्यात हुई। राम मनोहर लोहिया और बी एम खाकर भी रेडियो प्रसारण से संबंधित थे। उषा मेहता भारत छोड़ो आंदोलन के समय खुफिया रेडियो चलाने के कारण पूरे देश में विख्यात हुई। राम मनोहर लोहिया और बी एम खाकर भी रेडियो प्रसारण से संबंधित थे। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण हजारीबाग जेल से फरार होकर भूमिगत रूप से आंदोलन का नेतृत्व करने लगे। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण हजारीबाग जेल से फरार होकर भूमिगत रूप से आंदोलन का नेतृत्व करने लगे। विशेषकर मुस्लिम लीग लीग एवं अंबेडकर ने भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध किया। विशेषकर मुस्लिम लीग एवं अंबेडकर ने भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध किया। इस आंदोलन के दौरान कई समांतर सरकार बनी, <clears throat> जिसमें प्रमुख थी बलिया की चित्तू पांडे की सरकार, तामलुक की जातीय सरकार, सतारा की why we Chauhan की सरकार। इस आंदोलन के दौरान कई समांतर सरकार बनी, जिसमें प्रमुख थी बलिया की चित्तू पांडे की सरकार, तामलुक की जातीय सरकार, सतारा की why we Chauhan की सरकार। भारत छोड़ो आंदोलन के उपरांत मुस्लिम लीग एवं कांग्रेस के बीच संवैधानिक गतिरोध को दूर करने के लिए सी राजगोपालाचारी ने 1944 ईस्वी में the way out of pamphlet जारी किया। भारत छोड़ो आंदोलन के उपरांत मुस्लिम लीग एवं कांग्रेस के बीच संवैधानिक गतिरोध को दूर करने के लिए सी राजगोपालाचारी ने 1944 ईस्वी में दी आउट ऑफ नाम पैम्पलेट नामक जारी किया। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना का विचार सर्वप्रथम कैप्टन मोहन सिंह के मन में आया। आज़ाद हिंद फौज का सफलतापूर्वक स्थापना का श्रेय रास बिहारी बोस को दिया जाता है।
आज़ाद हिंद फौज की स्थापना का विचार सर्वप्रथम कैप्टन मोहन सिंह के मन में आया। आज़ाद हिंद फौज का सफलतापूर्वक स्थापना का श्रेय रास बिहारी बोस को दिया जाता है। आज़ाद हिंद फौज की प्रथम डिवीज़न का गठन एक सितंबर उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को कैप्टन मोहन सिंह के द्वारा किया गया, परंतु वह असफल रहा। आज़ाद हिंद फौज की प्रथम डिवीज़न का गठन एक सितंबर उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को कैप्टन मोहन सिंह के द्वारा किया गया, परंतु वह असफल रहा। भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई में सुभाष चंद्र बोस अग्रणी क्रांतिकारी थे। भारत की स्वतंत्रता हेतु विदेशी सहायता प्राप्त करने के लिए बोस उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में जर्मनी पहुंचे। वहां जर्मन विदेश मंत्रालय की सहायता से उन्होंने द फ्री इंडिया सेंटर का गठन किया, जहां से वे आज़ादी के पक्ष में पर्चे छपवाते थे तथा भाषण देते थे। भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई में सुभाष चंद्र बोस अग्रणी क्रांतिकारी थे। भारत की स्वतंत्रता हेतु विदेशी सहायता प्राप्त करने के लिए बोस उन्नीस सौ इकतालीस में जर्मनी पहुंचे। वहां जर्मन विदेश मंत्रालय की सहायता से उन्होंने द फ्री इंडिया सेंटर का गठन किया, जहां से वे आज़ादी के पक्ष में पर्चे छपवाते तथा भाषण देते थे। उन्नीस सौ बयालीस में बोस ने उत्तरी अफ्रीका से पकड़े गए भारतीय युद्ध बंदियों को भर्ती कर दस हजार सैनिकों का दल गठित किया, जिसे फ्री इंडियन लीजन कहा गया। उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में बोस ने उत्तरी अफ्रीका में से पकड़े गए भारतीय युद्ध बंदियों को भर्ती कर दस हजार सैनिकों का दल गठित किया, जिसे फ्री इंडियन लीजन कहा गया। सुभाष चंद्र बोस ने 21 अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस को सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार का गठन किया, जिसका जर्मनी व जापान ने समर्थन किया। सुभाष चंद्र बोस ने 21 अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस को सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार का गठन किया, जिसका जर्मनी व जापान ने समर्थन किया। अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस को आज़ाद हिंद फौज का सर्वोच्च सेनापति बनाया गया। आज़ाद हिंद फौज के तीन ब्रिगेडों के नाम सुभाष चंद्र बोस, सुभाष ब्रिगेड, गांधी ब्रिगेड एवं नेहरू ब्रिगेड एवं महिलाओं के ब्रिगेड का नाम लक्ष्मीबाई रेजिमेंट था। आज़ाद हिंद फौज का झंडा कांग्रेस के तिरंगे झंडे की भांति था, जिस पर दहाड़ते हुए शेर का चिन्ह था। अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस को आज़ाद हिंद फौज का सर्वोच्च सेनापति बनाया गया था। आज़ाद हिंद फौज के तीन ब्रिगेडों के नाम सुभाष ब्रिगेड, गांधी ब्रिगेड एवं नेहरू ब्रिगेड एवं महिलाओं की ब्रिगेड के नाम लक्ष्मी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट था। आज़ाद हिंद फौज का झंडा कांग्रेस के तिरंगे झंडे की भांति था, जिस पर दहाड़ते हुए शेर का चिन्ह था। आठ नवंबर उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी को जापान ने अंडमान और निकोबार द्वीप द्वीप सुभाष चंद्र बोस को सौंप दिए। नेताजी ने इनका नाम क्रमशः शहीद द्वीप और स्वराज द्वीप रखा। आठ नवंबर उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी को जापान ने अंडमान और निकोबार द्वीप सुभाष चंद्र बोस को सौंप दिए। नेताजी ने इनका नाम क्रमशः शहीद द्वीप और स्वराज द्वीप रखा। बाईस सितंबर उन्नीस सौ चौवालीस को सुभाष चंद्र बोस ने शहीदी दिवस का मनाया। बाईस सितंबर उन्नीस सौ चौवालीस को सुभाष चंद्र बोस ने शहीदी दिवस मनाया। टोक्यो जाते हुए फार्मोसा द्वीप के बाद अचानक हवाई जहाज में आग लग जाने से सुभाष चंद्र बोस अठारह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को मारे गए, परंतु इस दुर्घटना को अभी तक प्रमाणिक नहीं माना गया है।
टोक्यो जाते हुए फार्मोसा द्वीप के बीच के बाद अचानक हवाई जहाज में आग लग जाने से सुभाष चंद्र बोस अठारह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को मारे गए, परंतु इस दुर्घटना को अभी तक प्रमाणिक नहीं माना गया है। सुभाष चंद्र बोस का जन्म तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे ईस्वी को कटक, उड़ीसा में हुआ था। सुभाष चंद्र बोस का जन्म तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे ईस्वी को कटक, उड़ीसा में हुआ था। आज़ाद हिंद फौज की गिरफ्तारी गिरफ्तार अधिकारी पी के सहगल, कर्नल गुरुदया गुरुदयाल ढिल्लन एवं मेजर शाह शाहनवाज खां पर राजद्रोह का आरोप लगाकर दिल्ली के लाल किले पर नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस में मुकदमा चलाया गया। वायसराय ने इनकी सजा माफ कर दी। आज़ाद हिंद फौज की गिरफ्तारी गिरफ्तार अधिकारी पी के सहगल, कर्नल गुरुदयाल ढिल्लन एवं मेजर शाहनवाज खां पर राजद्रोह का आरोप लगाकर दिल्ली के लाल किले पर नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस में मुकदमे चलाया गया। वायसराय ने इनकी सजा माफ कर दी। आज़ाद हिंद फौज के अभियुक्तों की तरफ से अरुणा आसफ अली अरुणा आसफ अली, तेज बहादुर सप्रू, जवाहरलाल नेहरू, भूला भाई देसाई नेतृत्व एवं एन के एन काटजू ने पैरवी की। आज़ाद हिंद फौज के अभियुक्तों की तरफ से अरुणा आसफ अली, तेज बहादुर सप्रू, जवाहरलाल नेहरू, भूलाभाई देसाई नेतृत्व एवं के एन काटजू ने पैरवी की। कराची में 20 फरवरी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को वायुसेना के कुछ सैनिकों ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध हड़ताल की। बम्बई, लाहौर, दिल्ली में भी यह शीघ्र ही फैल गई। इसमें लगभग बावन सौ सैनिकों ने भाग लिया। इनकी प्रमुख मांग थी कि भारतीय और अंग्रेज सैनिकों में बराबरी व्यवहार किया जाए। कराची में 20 फरवरी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को वायुसेना के कुछ सैनिकों ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध हड़ताल कर दी। बम्बई, लाहौर, दिल्ली में भी यह शीघ्र ही फैल गई। इसमें लगभग बावन सौ सैनिकों ने भाग लिया। इनकी प्रमुख मांग थी कि भारतीय और अंग्रेज सैनिकों में बराबरी का व्यवहार किया जाए। शाही नौसेना का विद्रोह। शाही नौसेना का विद्रोह रॉयल इंडियन नेवी के विद्रोह की शुरुआत 18 फरवरी को हुई, जब बम्बई में एच एम आई एस तलवार के 1100 नाविकों ने नस्लवादी भेदभाव और खराब भोजन के प्रतिवाद में हड़ताल कर दिया। 19 फरवरी को कराची में हिंदुस्तान नामक जहाज के नाविकों ने भी हड़ताल कर दी। कराची में दमनपूर्वक आत्मसमर्पण कराया गया, जिसमें छह नाविक मारे गए। नौसेना विद्रोह में इनकलाब जिंदाबाद, जय हिंद, हिंदू मुस्लिम एक हो, ब्रिटिश साम्राज्यवाद मुर्दाबाद, आज़ाद हिंद फौज के कैदियों को रिहा करो आदि नारे लगाए गए। इनके प्रदर्शन में तीन झंडे साथ चलते थे, कांग्रेस का तिरंगा, लीग का हरा और बीच में कम्युनिस्ट पार्टी का लाल झंडा। सरदार पटेल एवं एवं जिन्ना ने इन्हें आत्मसमर्पण की सलाह दी। 24 फरवरी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को विद्रोहियों ने आत्मसमर्पण करते हुए कहा कि हम भारत के साम, सामने समर्पण कर रहे हैं, ब्रिटेन के सामने नहीं। नौसेना विद्रोह के समय नौसेना अध्यक्ष एडमिरल गोलफ्रेड था। नौसेना विद्रोह को भारत की लाल क्रांति की संज्ञा दी जाती है।
शाही नौसेना का विद्रोह, रॉयल इंडियन नेवी के विद्रोह की शुरुआत 18 फरवरी को हुई, जब बम्बई में एच एम आई एस तलवार ने के ग्यारह सौ नाविकों ने नस्लवादी भेदभाव और खराब भोजन के प्रतिवाद में हड़ताल कर दिया। 19 फरवरी को कराची में हिंदुस्तान नामक जहाज के नाविकों ने भी हड़ताल कर दी। कराची में दमन पूर्वक आत्मसमर्पण कराया गया, जिसमें छह नाविक मारे गए। नौसेना विद्रोह में इनकलाब जिंदाबाद, जय हिंद, हिंदू मुस्लिम एक हो, ब्रिटिश साम्राज्यवाद मुर्दाबाद, आज़ाद हिंद फौज के कैदियों को रिहा करो आदि नारे लगाए गए। इनके प्रदर्शन में तीन झंडे साथ चलते थे, कांग्रेस का तिरंगा, लीग का हरा और बीच में कम्युनिस्ट पार्टी का लाल झंडा। सरदार पटेल एवं जिन्ना ने इन्हें आत्मसमर्पण की सलाह दी। चौदह फरवरी उन्नीस सौ छियालीस को विद्रोहियों ने आत्मसमर्पण करते हुए कहा कि हम भारत के सामने समर्पण कर रहे हैं, ब्रिटेन के सामने नहीं। नौसेना विद्रोह के समय सेना अध्यक्ष एडमिरल गोल, गोलफ्रेड था। नौसेना विद्रोह को भारत की लाल क्रांति की संज्ञा दी जाती है। आगे कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी। प्रधानमंत्री एटली ने 15 फरवरी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को भारतीय संविधान सभा की स्थापना एवं तत्कालीन ज्वलंत समस्याओं पर भारतीयों से विचार विमर्श के लिए कैबिनेट मिशन को भारत भेजने की घोषणा की। 24 मार्च उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को कैबिनेट मिशन दिल्ली पहुंचा। इस शिष्टमंडल के सदस्य थे स्टेफोर्ड क्रिप्स, अध्यक्ष board of trade, Pethick Lawrence Bharat सचिव एवं L V A V Alexander नौसेना मंत्री। कैबिनेट मिशन पैथिक लॉरेंस के नेतृत्व में आया था। कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी प्रधानमंत्री एटली ने 15 फरवरी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को भारतीय संविधान सभा की स्थापना एवं तत्कालीन ज्वलंत समस्याओं पर भारतीय भारतीयों से विचार विमर्श के लिए कैबिनेट मिशन को भारत भेजने का की घोषणा की। 24 मार्च उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को कैबिनेट मिशन दिल्ली पहुंचा। इस शिष्टमंडल के सदस्य थे स्टेफोर्ड क्रिप्स, अध्यक्ष board of trade, Pethick Lawrence Bharat सचिव एवं L V L A V Alexander नौसेना मंत्री। कैबिनेट मिशन पैथिक लॉरेंस के नेतृत्व में आया था। कैबिनेट मिशन योजना को मुस्लिम लीग ने 6 जून उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को, कांग्रेस और ने 25 जून उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को स्वीकार कर लिया। कैबिनेट मिशन योजना को मुस्लिम लीग ने 6 जून उन्नीस सौ छियालीस को और कांग्रेस ने 25 जून उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को स्वीकार कर लिया। कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार किया किए जाने के पश्चात संविधान सभा के निर्माण के लिए हुए चुनाव जुलाई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में कांग्रेस ने 214 सामान्य स्थानों में से 205 स्थान प्राप्त किए और मुस्लिम लीग ने 78 मुस्लिम स्थानों में से तिहत्तर स्थान प्राप्त किए। कांग्रेस को चार सिख सदस्यों का भी समर्थन प्राप्त था। कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार किए जाने के पश्चात संविधान सभा के निर्माण के लिए चुनाव जुलाई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में कांग्रेस ने 214 सामान्य स्थानों में से 205 स्थान प्राप्त किए और मुस्लिम ने लीग ने अठहत्तर मुस्लिम स्थानों में से तिहत्तर स्थान प्राप्त किए। कांग्रेस को चार सिख सदस्यों का भी समर्थन प्राप्त था।
मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 ईस्वी को सीधे सीधी अथवा प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस डायरेक्ट एक्शन डे मनाया। सर्वप्रथम प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस कलकत्ता में मनाया गया। उस समय बंगाल में मुस्लिम लीग की सरकार थी। बंगाल के मुख्यमंत्री शहीद सुहरावर्दी थे। प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के परिणाम स्वरूप बंगाल, बिहार और पंजाब में भयंकर हिंदू मुस्लिम दंगे हुए। मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 ईस्वी को सीधी और अथवा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस डायरेक्ट एक्शन डे मनाया। सब सर्वप्रथम प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस कलकत्ता में मनाया गया। उस समय बंगाल में मुस्लिम लीग की सर, सरकार थी। बंगाल के मुख्यमंत्री शहीद सुहरावर्दी थे। प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के परिणाम स्वरूप बंगाल, बिहार और पंजाब में भयंकर हिंदू मुस्लिम दंगे हुए। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारत विभाजन की माउंटबेटन योजना प्रकाशित की गई, जिसे कांग्रेस कार्य समिति की तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी की बैठक में स्वीकार कर लिया गया। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारत विभाजन की माउंटबेटन योजना प्रकाशित की गई, जिसे कांग्रेस कार्य समिति की तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी की बैठक में स्वीकार कर लिया गया। चौदह जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को कांग्रेस महासमिति की बैठक में गोविंद बल्लभ पंत ने देश के विभाजन की माउंटबेटन योजना को स्वीकार करने का प्रस्ताव पेश किया। इस प्रस्ताव का समर्थन अबुल कलाम आजाद ने किया, जो बंटवारे का विरोध करते आ रहे थे। आजाद ने कहा, कांग्रेस कार्य समिति का फैसला सही फैसला नहीं है, लेकिन कांग्रेस के सामने कोई और रास्ता नहीं है। चौदह जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को कांग्रेस महासमिति की बैठक में गोविंद बल्लभ पंत ने देश के विभाजन की माउंटबेटन योजना को स्वीकार करने का प्रस्ताव पेश किया। इस प्रस्ताव का समर्थन अब्दुल अबुल कलाम आजाद ने किया, जो बंटवारे का विरोध करते आ रहे थे। आजाद ने कहा, कांग्रेस कार्य समिति का फैसला सही फैसला नहीं है, लेकिन कांग्रेस के सामने कोई और रास्ता नहीं है। गांधी, नेहरू और पटेल के समर्थन के बावजूद कांग्रेस कार्य समिति का देश विभाजन का प्रस्ताव अखिल भारतीय कांग्रेस समिति में सर्वसम्मति से पास न हो सका। एक सौ इकसठ सदस्यों ने उनके खिलाफ वोट दिया या वे तटस्थ रहे। गांधी, नेहरू और पटेल के समर्थन के बावजूद कांग्रेस कार्य समिति का विभाजन का प्रस्ताव अखिल भारतीय कांग्रेस समिति में सर्वसम्मति से पास न हो सका। एक सौ इकसठ सदस्यों ने उनके खिलाफ वोट दिया, वे तटस्थ रहे। प्रस्ताव का विरोध करने वालों में सिंध कांग्रेस के नेता चौथराम मिडवानी, पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष डॉक्टर किचलू, पुरुषोत्तम दास टंडन, मौलाना हफीजुर रहमान आदि थे। प्रस्ताव का विरोध करने वाले में विंध सिंध कांग्रेस के नेता चौथराम मिडवानी, पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष डॉक्टर किचलू, पुरुषोत्तम दास टंडन, मौलाना हफीजुर हफी हफीजुर रहमान आदि थे। मुस्लिम लीग की मुस्लिम लीग की काउंसिल की बैठक माउंट बैठक माउंटबेटन योजना पर विचार करने के लिए 10 जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को नई दिल्ली में बुलाई गई। लीग ने भारी बहुमत से इस योजना को स्वीकार किया। लीग की बैठक में उपस्थित 400 सदस्यों में से सिर्फ 10 सदस्यों ने इसका विरोध किया। मुस्लिम लीग की काउंसिल की बैठक माउंटबेटन योजना पर विचार करने के लिए 10 जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को नई दिल्ली में बुलाई गई। लीग ने भारी बहुमत से इस योजना को स्वीकार किया। लीग की बैठक में उपस्थित 400 सदस्यों में सिर्फ 10 सदस्यों ने इसका विरोध किया।
आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों, महात्मा गांधी एक संक्षिप्त परिचय। जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी पोरबंदर गुजरात में हुआ था। जन्म 2 अक्टूबर उन्नीस सौ अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी पोरबंदर गुजरात में हुआ था। वास्तविक नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। वास्तविक नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। माता पुतली बाई थी। माता पुतली बाई थी। पिता करमचंद गांधी थे। पिता करमचंद गांधी थे। पत्नी कस्तूरबा गांधी विवाह अठारह सौ तिरासी ईस्वी। पिता पत्नी कस्तूरबा गांधी विवाह अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था। चार पुत्र थे, हरिलाल, रामदास, मनीलाल तथा देवदास। चार पुत्र थे महात्मा गांधी को, हरिलाल, रामदास, मनीलाल तथा देवदास। पांचवें पुत्र की उपाधि जमनालाल बजाज को। पांचवें पुत्र की उपाधि जमनालाल बजाज को। लंदन में अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में बैरिस्टर की परीक्षा उत्तीर्ण की और वकालत करने बम्बई आ गए। एक मुस्लिम <clears throat> व्यापारी आदा अब्दुल्ला ने इन्हें अपनी फर्म की कानूनी कार्रवाइयों के लिए नियुक्त किया। इसी सिलसिले में अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में दादा अब्दुल्ला के मुकदमे की पैरवी हेतु दक्षिण अफ्रीका गए, जहां वे सर्वप्रथम नटाल बंदरगाह पर उतरे। सात जून अठारह सौ तिरानवे को गांधी जी ने डरबन से प्रिटोरिया जाने वाली ट्रेन पकड़ी। उसी दिन, उस दिन गांधी जी उसके पास उसी ट्रेन की प्रथम श्रेणी का टिकट था, लेकिन रंगभेद के कारण उन्हें जबरन तृतीय श्रेणी में जाने के लिए कहा गया। नहीं जाने पर वो जबरन उन्हें पीटर मार्टिनबर्ग स्टेशन पर धक्का देकर नीचे उतार दिया गया। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका दक्षिण अफ्रीका अठारह सौ चौरानवे ईस्वी ने, नेटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना। अठारह सौ चौरानवे ईस्वी नेटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना। उन्नीस सौ तीन ईस्वी इंडियन ओपिनियन नामक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन। उन्नीस सौ तीन ईस्वी इंडियन ओपिनियन सप्ताह नामक साप्ताहिक समाचार पत्र का प्रकाशन। उन्नीस सौ चार ईस्वी फिनिक्स आश्रम की स्थापना। उन्नीस सौ चार ईस्वी फिनिक्स आश्रम की स्थापना। उन्नीस सौ दस ईस्वी टॉलस्टॉय फार्म की स्थापना। इस फार्म की स्थापना जर्मन शिल्पकार कालेन बारब की सहायता से जोहान्स जोहान्सबर्ग में की गई थी। उन्नीस सौ दस ईस्वी टॉलस्टॉय फार्म की स्थापना। इस फार्म की स्थापना जर्मन शिल्पकार कालेन बारब की सहायता से जोहान्सबर्ग में की गई थी। उन्नीस सौ दस ईस्वी हिंद स्वराज का पहला गुजराती संस्करण फिनिक्स दक्षिण Africa international printing press Swaraj की व्याख्या। उन्नीस सौ दस ईस्वी हिंद स्वराज का पहला गुजराती संस्करण फिनिक्स दक्षिण Africa international printing press Swaraj की स्थापना। नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस वापस आ गए। दक्षिण गांधी जी ने गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु बनाया। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान लोगों को, को सेना में भर्ती होने के लिए प्रोत्साहित करने के कारण उन्हें कुछ लोग भर्ती करने वाला सार्जेंट कहने लगे। उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में गांधी जी ने अहमदाबाद के करीब साबरमती आश्रम की स्थापना की। ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी को कैसर हिंद की उपाधि प्रदान की। गांधी जी ने नवजीवन गुजराती एवं यंग इंडिया अंग्रेजी का संपादन किया। हरिजन पत्र का प्रकाशन उन्नीस सौ तैंतीस में प्रारंभ किया। गांधी जी आत्मकथा है the story of my experiments with truth.
गांधी जी की प्रिय भजन वैष्णव जन तो तेनु कहिए की रचना नरसिंह मेहता ने की थी। गांधी जी के नेतृत्व में हुए प्रथम तीन संघर्ष, चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी, अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल उन्नीस सौ अठारह ईस्वी एवं खेड़ा सत्याग्रह उन्नीस सौ अठारह ईस्वी। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन एक अगस्त उन्नीस सौ बीस ईस्वी को प्रारंभ किया। असहयोग आंदोलन चलाने के लिए तिलक स्वराज फंड की स्थापना की गई। इस आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाले पहले प्रमुख नेता मोहम्मद अली थे। असहयोग आंदोलन शुरू करने से पहले गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार के द्वारा प्रथम विश्व युद्ध में सहयोग के बदले में अंग्रेजों द्वारा दी गई कैसर हिंद की उपाधि वापस कर दी। जमनालाल बजाज ने अपनी राय बहादुर की उपाधि वापस कर दी। गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत दांडी मार्च 12 मार्च 1930 से किया। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक सैंतालीस के दिन गांधी जी नोआखली बंगाल में थे। गांधी जी की हत्या 30 जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को दिल्ली के बिरला भवन में नाथूराम गोडसे ने कर दी। गांधी जी की हत्या का की मुकदमा नाथूराम गोडसे, गोपाल गोडसे, मदन मदन लाल पहवा, विष्णु करकरे, दिगंबर बांगरे, दामोदर वीर सावरकर एवं नारायण आमटे पर आमटे आपटे पर चला और जिसमें नाथूराम गोडसे एवं नारायण आपटे को फांसी की सजा हुई। अब गांधी जी की हत्या के मुकदमे की सजा सुनाने वाले जज आत्माचंद अग्रवाल थे। गांधी जी की हत्या के मुकदमे की सजा सुनाने वाले जज आत्माचंद अग्रवाल थे। भारत का एकमात्र समाचार पत्र हिंदू, जिसने गांधी जी की हत्या का समाचार को पहले पन्ने पर स्थान नहीं दिया, क्योंकि उन दिनों हिंदू के पहले पन्ने पर केवल विज्ञापन आता था। 2 अक्टूबर 2005 को दक्षिण अफ्रीका पीटर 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 मार्गिस मारिट्सबर्ग स्टेशन पर गांधी जी की प्रतिमा लगाई गई। दोस्तों, गांधी जी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए मैं इसे फिर से रिपीट करता हूँ। गांधी जी के बारे में एक ना एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। दोस्तों, महात्मा गांधी एक संक्षिप्त परिचय। जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी पोरबंदर गुजरात में हुआ था। वास्तविक नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। माता पुतलीबाई थी, पिता करमचंद गांधी थे, पत्नी कस्तूरबा गांधी। विवाह अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था। चार पुत्र हरिलाल, रामदास, मणिलाल तथा देवदास थे महात्मा गांधी के। पांचवें पुत्र की उपाधि जमनालाल बजाज को मिला। लंदन में अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में बैरिस्टर की परीक्षा उत्तीर्ण की और वकालत करने मुंबई आ गए। एक मुस्लिम व्यापारी दादा अब्दुल्ला ने इन्हें अपने फर्म की कानूनी कार्यवाही के लिए नियुक्त किया। इसी सिलसिले में अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में दादा अब्दुल्ला के मुकदमे की पैरवी हेतु दक्षिण अफ्रीका आ गए, जहां वे सर्वप्रथम नटाल बंदरगाह पर उतरे। सात जून अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को गांधी जी ने डरबन से प्रिटोरिया जाने वाली ट्रेन पकड़ी। उस दिन गांधी जी के पास उसी ट्रेन के प्रथम की प्रथम श्रेणी का टिकट था, लेकिन रंगभेद के कारण उन्हें जबरन तृतीय श्रेणी में जाने के लिए कहा गया। नहीं जाने पर जबरन उन्हें पीटर मारिट मारिटबर्ग स्टेशन में धक्का देकर नीचे उतार दिया गया।
गांधी जी दक्षिण अफ्रीका। अठारह सौ चौरानवे ईस्वी नेटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना। अठारह सौ चौरानवे ईस्वी नेटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना। उन्नीस सौ तीन ईस्वी इंडियन ओपिनियन नामक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन। उन्नीस सौ तीन ईस्वी इंडियन ओपिनियन नामक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन। उन्नीस सौ चार ईस्वी फिनिक्स आश्रम की स्थापना। उन्नीस सौ चार ईस्वी फिनिक्स आश्रम की स्थापना। उन्नीस सौ दस ईस्वी टॉलस्टॉय फार्म की स्थापना। इस फार्म की स्थापना जर्मन शिल्पकार कालेन बारब की सहायता से जोहान्सबर्ग में की गई थी। उन्नीस सौ दस ईस्वी टॉलस्टॉय फार्म की स्थापना इस, इस फार्म की स्थापना जर्मन शिल्पकार कॉलेन बारब की सहायता से जोहान्सबर्ग में की गई थी। उन्नीस सौ दस ईस्वी हिंद स्वराज का पहला पहला गुजराती संस्करण फिनिक्स दक्षिण अफ्रीका इंटरनेशनल प्रिंटिंग प्रेस स्वराज की व्याख्या। 9 जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आ गए। गांधी जी ने गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु बनाया। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान उन्होंने दौरान लोगों लोगों को सेना में भर्ती होने के लिए प्रोत्साहित करने के कारण उन्हें कुछ लोगों ने भर्ती करने वाला सार्जेंट कहने लगे। उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में गांधी जी ने अहमदाबाद के करीब साबरमती आश्रम की स्थापना की। ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी को कैसर हिंद की उपाधि प्रदान की। गांधी जी ने नवजीवन गुजराती एवं यंग इंडिया अंग्रेजी का संपादन किया। हरिजन पत्र का प्रकाशन उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में प्रारंभ किया। गांधी जी की आत्मकथा the story of my experiments with truth, Gandhi ji की प्रिय भजन वैष्णव जन तो तेनु कहिए की रचना नरसिंह मेहता ने की थी। गांधी जी के नेतृत्व में हुए प्रथम तीन संघर्ष, चंपारण संघर्ष सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी, अहमदाबाद मिल मजदूर अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल उन्नीस सौ अठारह ईस्वी, खेड़ा सत्याग्रह उन्नीस सौ अठारह ईस्वी। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन एक अगस्त उन्नीस सौ बीस ईस्वी को प्रारंभ किया। असहयोग आंदोलन चलाने के लिए तिलक राज स्वदेश फंड की स्थापना की गई। इस आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाले पहले प्रमुख नेता मोहम्मद अली थे। असहयोग आंदोलन शुरू करने से पहले गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रथम विश्व युद्ध में सहयोग के बदले में अंग्रेजों द्वारा दी गई कैसर हिंद की उपाधि वापस कर दी। जमनालाल बजाज ने अपनी राय बहादुर की उपाधि वापस कर दी। गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत दांडी मार्च 12 मार्च 1930 से किया। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के दिन गांधी जी ने नोआखली बंगाल में थे। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के दिन गांधी जी नोआखली बंगाल में थे। गांधी जी की हत्या तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को दिल्ली के बिरला भवन के में नाथूराम गोडसे ने कर दी। गांधी जी की हत्या तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को दिल्ली के बिरला भवन में नाथूराम गोडसे ने कर दी। गांधी जी की हत्या का की मुकदमा नाथूराम गोडसे, गोपाल गोडसे, मदन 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 लाल पहवा, विष्णु करकरे, दिगंबर पांगरे, दामोदर वीर सावरकर एवं नारायण आप्टे पर चला, जिसमें नाथूराम गोडसे एवं नारायण आप्टे को फांसी की सजा हुई।
और फिर है दोस्तों, गांधी जी की हत्या के मुकदमे की सजा सुनाने वाले जज आत्माचंद अग्रवाल थे। गांधी जी के मुकदमे की सजा सुनाने वाले जज आत्माचंद अग्रवाल थे। भारत का एकमात्र समाचार पत्र हिंदू, जिसने गांधी जी की हत्या का समाचार को पहले पन्ने पर स्थान नहीं दिया, क्योंकि उन दिनों हिंदू के पहले पन्ने को केवल विज्ञापनों विज्ञापन आता था। भारत का एकमात्र समाचार पत्र हिंदू, जिसने गांधी जी की हत्या का समाचार को पहले पन्ने पर स्थान नहीं दिया, क्योंकि उन दिनों हिंदू के पहले पन्ने पर केवल विज्ञापन आता था। 2 अक्टूबर 2005 को गांधी अफ्रीका दक्षिण अफ्रीका पीटर पीटर मार्टी मारिटबर्ग स्टेशन पर गांधी जी की प्रतिमा लगाई गई। 2 अक्टूबर 2005 को दक्षिण अफ्रीका पीटर मारिटबर्ग स्टेशन पर गांधी जी की प्रतिमा लगाई गई। अगला पॉइंट है दोस्तों हम लोगों का, चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को ब्रिटिश संसद में भारतीय स्वाधीनता विधेयक पेश किया गया। पंद्रह जुलाई को बिना किसी संशोधन के हाउस ऑफ कॉमन्स द्वारा, सोलह जुलाई उन्नीस सौ सोलह जुलाई को हाउस ऑफ लॉर्ड्स द्वारा पास कर दिया गया। अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को उस पर ब्रिटिश सम्राट के हस्ताक्षर हो गए। इसके अनुसार देश को पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को दो डोमिनियनों भारत और पाकिस्तानों में बांट दिया जाएगा। दोनों डोमिनियनों को पूरी तरह स्वतंत्रता और प्रचुर प्रभुसत्ता सौंप दी जाएगी। चौदह अगस्त को पाकिस्तान अधिराज्य और पंद्रह अगस्त को भारतीय अधिराज्य की स्थापना होगी। चौदह चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश संसद में भारतीय स्वाधीनता विधेयक पेश किया जाएगा पेश किया गया। पंद्रह जुलाई को बिना किसी संशोधन के हाउस ऑफ कॉमन्स के द्वारा और सोलह जुलाई को हाउस ऑफ लॉर्ड्स द्वारा पास कर दिया गया। अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को उस पर ब्रिटिश सम्राट के हस्ताक्षर हो गए। इसके अनुसार देश को पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को दो डोमिनियनों भारत और पाकिस्तान में बांट दिया गया जाएगा। दोनों डोमिनियनों को पूरी तरह पूरी पूरी स्वतंत्रता तथा प्रभुसत्ता सौंप दी जाएगी। चौदह अगस्त को पाकिस्तान अधिराज्य और पंद्रह अगस्त को भारतीय अधिराज्य की स्थापना होगी। भारत की आज़ादी के समय इंग्लैंड का सम्राट जॉर्ज षष्ठम था। यह भारत का अंतिम सम्राट एवं कॉमनवेल्थ नेशन का प्रथम सम्राट हेड था। भारत की आज़ादी के समय इंग्लैंड का प्रथम जॉर्ज प्रथम सम्राट जॉर्ज षष्ठम था। यह भारत का अंतिम सम्राट एवं कॉमनवेल्थ नेशन का प्रथम प्रधान हेड था। जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतिम अंतरिम सरकार का गठन 2 सितंबर 1946 ईस्वी को हुआ। 26 अक्टूबर 1946 ईस्वी को मुस्लिम लीग पाँच सदस्य अंतरिम सरकार में सम्मिलित हुई। जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन 2 सितंबर 1946 ईस्वी को हुआ। 26 अक्टूबर 1946 ईस्वी को मुस्लिम लीग पाँच सदस्य अंतिम अंतरिम सरकार में सम्मिलित हुई। 27 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान के दिवस के रूप में मनाया। 27 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस के रूप में मनाया। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय कांग्रेस के अध्यक्ष जेबी कृपलानी एवं ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली लेबर पार्टी के थे। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय कांग्रेस के अध्यक्ष जेबी कृपलानी एवं ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली लेबर पार्टी के थे। भगत सिंह के विरुद्ध मुखबिरी करने के कारण फणींद्र घोष की हत्या बैकुंठ शुक्ल ने की थी। भगत सिंह के विरुद्ध मुखबिरी करने के कारण फणींद्र घोष की हत्या बैकुंठ शुक्ल ने की थी। महात्मा गांधी द्वारा शुरू स्थापित हरिजन सेवक संघ के संस्थापक अध्यक्ष घनश्याम दास बिरला थे।
महात्मा गांधी द्वारा स्थापित हरिजन सेवक संघ के संस्थापक अध्यक्ष घनश्याम दास बिरला थे। बांटो और छोड़ो का नारा लीग ने दिसंबर उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी के कराची अधिवेशन में दिया। बांटो और छोड़ो का नारा लीग ने दिसंबर उन्नीस सौ तैंतालीस में कराची अधिवेशन में दिया। कांग्रेस का प्रथम ब्रिटिश अध्यक्ष जॉर्ज यूल थे। कांग्रेस का प्रथम ब्रिटिश अध्यक्ष जॉर्ज यूल थे। मैं देश के बालू से ही कांग्रेस से भी बड़ा देश आंदोलन खड़ा कर दूंगा, महात्मा गांधी ने कहा। मैं देश के बालू से ही कांग्रेस से बड़ा आंदोलन खड़ा कर दूंगा, महात्मा गांधी ने कहा। गांधी जी हरिजन नाम वा, नाम वाले तीन पत्रों का प्रकाशन करते थे। हरिजन बंधु गुजराती में, हरिजन सेवक हिंदी में एवं हरिजन अंग्रेजी में। पुणे ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को। गांधी जी हरिजन नामक वाले तीन पत्रों का प्रकाशन करते थे। हरिजन बंधु गुजराती में, हरिजन सेवक हिंदी में एवं हरिजन अंग्रेजी में। पुणे ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को। गांधी जी द्वारा गाए जाने वाला भजन वैष्णव जन तो तेने कहिए के रचयिता नरसिंह मेहता थे। गांधी जी द्वारा गाए जाने वाला भजन वैष्णव जन तो तेने कहिए की रचयिता नरसिंह मेहता है। डंडा फौज का गठन पंजाब में चमन दीव ने किया। डंडा फौज का गठन पंजाब में चमन दीव ने किया। दीनबंधु मित्र का नाटक नील दर्पण में नील की खेती करने वाले पर अत्याचार का उल्लेख है। दीनबंधु मित्र का नाटक नील दर्पण में नील की खेती करने वाले पर अत्याचार का उल्लेख है। राष्ट्रवादी अहरार आंदोलन मजहर उल हक ने प्रारंभ किया। राष्ट्रवादी अहरार आंदोलन मजहर उल हक ने प्रारंभ किया। आत्मसम्मान आंदोलन की शुरुआत रामस्वामी नायकर ने की। आत्मसम्मान आंदोलन की शुरुआत रामस्वामी नायकर ने की। निरंकारी आंदोलन की शुरुआत दयाल दास ने की। निरंकारी आंदोलन की शुरुआत दयाल दास ने की। ब्रह्म समाज का प्रतिज्ञा पत्र देवेंद्र नाथ ठाकुर ने तैयार किया। ब्रह्म समाज की का प्रतिज्ञा पत्र देवेंद्र नाथ ठाकुर ने तैयार किया। देव समाज के संस्थापक शिव नारायण अग्निहोत्री थे। देव समाज के संस्थापक शिव नारायण अग्निहोत्री थे। ये तरुण स्त्री सभा की स्थापना कलकत्ता में की गई। तरुण स्त्री सभा की स्थापना कलकत्ता में की गई। भारत भारतीयों के लिए यह नारा आर्य समाज ने दिया। भारत भारतीयों के लिए यह यह नारा आर्य समाज ने दिया। स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन को संबोधित किया। स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन संबोधित किया। बंगाल में मुस्लिम जागरण का नवाब पिता नवाब अब्दुल लतीफ़ खान को कहा जाता है। बंगाल में मुस्लिम जागरण के पिता नवाब अब्दुल लतीफ़ खान को कहा जाता है। दिल्ली षड्यंत्र केस में दीनानाथ के द्वारा मुखबिरी की गई थी। दिल्ली षड्यंत्र केस में दीनानाथ के द्वारा मुखबिरी की गई थी। अलीपुर केस में सरकारी गवाह नरेंद्र गोसाई बन गया। अलीपुर केस में सरकारी गवाह नरेंद्र गोसाई बन गया। सबसे कम उम्र में फांसी की सजा दे पाने वाले क्रांतिकारी खुदीराम बोस था। सबसे कम उम्र में फांसी की सजा पाने वाले क्रांतिकारी खुदीराम बोस था। इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया। इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया। शहीद आजम के नाम से भगत सिंह को जाना जाता है। भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश जीसी हिल्टन था।
इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया। शहीद आजम नाम से भगत सिंह को जाना जाता है। भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश जीसी हिल्टन था। सबके लिए एक जाति एक धर्म एक ईश्वर का नारा श्री नारायण गुरु ने दिया। सबके लिए एक जाति एक धर्म एक ईश्वर का नारा श्री नारायण गुरु ने दिया। सवर्ण हिंदुओं की फांसीवाद कांग्रेस का कर कांग्रेस का चरित्र निरूपण मोहम्मद अली जिन्ना ने किया। सवर्ण हिंदुओं को की फांसीवादी कांग्रेस कांग्रेस का चरित्र निरूपण मोहम्मद अली जिन्ना ने किया। मैं एक क्रांतिकारी के रूप में कार्य करता हूँ, यह कथन जवाहरलाल नेहरू का है। मैं एक क्रांतिकारी के रूप में कार्य करता हूँ, यह कथन जवाहरलाल नेहरू का है। महात्मा गांधी को महात्मा रविन्द्रनाथ टैगोर ने, राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने एवं अर्धनग्न फकीर फ्रैंक मोरिस ने कहा। महात्मा गांधी को महात्मा रविन्द्रनाथ टैगोर ने, राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने एवं अर्धनग्न फकीर फ्रैंक गोरिस गोरिस ने कहा। महात्मा गांधी को महात्मा रविन्द्रनाथ टैगोर ने, राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने एवं अर्धनग्न फकीर फ्रैंक मोरिस ने कहा। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि बारदोली सत्याग्रह की सफलता के बाद वहां की महिलाओं की ओर से गांधी जी ने प्रदान की। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि बारदोली सत्याग्रह की सफलता के बाद वहां की महिलाओं की की ओर से गांधी जी ने प्रदान की। सुभाष चंद्र बोस को सर्वप्रथम नेताजी एडोल्फ हिटलर ने कहा था। सुभाष चंद्र बोस को नेताजी सर्वप्रथम एडोल्फ हिटलर ने कहा था। गोखले के आध्यात्मिक एवं राजनीतिक गुरु एम जी रानाडे थे। गोखले के आध्यात्मिक एवं राजनीतिक गुरु एम डी एम जी रानाडे थे। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु देशबंधु चित्तरंजन दास थे। सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु देशबंधु चित्तरंजन दास थे। भारत का बिस्मार्क सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। भारत का बिस्मार्क सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। शुद्धि आंदोलन के प्रवर्तक स्वामी दयानंद सरस्वती थे। शुद्धि आंदोलन के प्रवर्तक स्वामी दयानंद सरस्वती थे। उन्नीसवीं शताब्दी के भारतीय पुनर्जागरण का पिता राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। उन्नीसवीं शताब्दी के भारतीय पुनर्जागरण का पिता राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना महात्मा गांधी ने की थी। अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना महात्मा गांधी ने की थी। राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद से संबंधित है। राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद से संबंधित है। यंग यंग बंगाल आंदोलन का प्रवर्तक विलियम विवियन डी डिरोजियो था, था। यंग बंगाल आंदोलन का प्रवर्तक विवियन डिरोजियो था। कांग्रेस ने मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की अध्यक्षता में भारत छोड़ो प्रस्ताव को पारित किया। कांग्रेस ने मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की अध्यक्षता में भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया। भारत के पितामह grand old man of India Dadabhai Naoroji को कहा जाता है। भारत का पितामह grand old man of India Dadabhai Naoroji को कहा जाता है। गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी के नाम से भी जाना जाता है। गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी के नाम से भी जाना जाता है। बिना ताज का बादशाह सुरेंद्र नाथ बनर्जी को कहा जाता है। बिना ताज का बादशाह सुरेंद्र नाथ बनर्जी को कहा जाता है। एओ ह्यूम को हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है। एओ ह्यूम को हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है। एओ ह्यूम अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ सात ईस्वी तक कांग्रेस के महामंत्री रहे। ए ओ ह्यूम अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ सात ईस्वी तक कांग्रेस के महामंत्री रहे। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। रॉलेट एक्ट को बिना अपील, बिना वकील तथा बिना दलील का कानून कहा गया है। रॉलेट एक्ट को बिना अपील, बिना वकील तथा बिना दलील का कानून कहा गया है। मोहम्मद अली एवं शौकत अली ने उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में खिलाफत आंदोलन की शुरुआत की। मोहम्मद अली एवं शौकत अली ने उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में खिलाफत आंदोलन की शुरुआत की। तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाले भारतीय नेता थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाले भारतीय नेता थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सामूहिक रूप से त्यागपत्र दिया। इस दिन मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस के रूप में मनाया। बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सामूहिक रूप से त्यागपत्र दिया। इस दिन को मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस के रूप में मनाया। गांधी जी ने क्रिप्स प्रस्ताव पर गांधी जी ने क्रिप्स प्रस्ताव पर कहा, यह एक आगे आगे की तारीख का चेक है जिसका बैंक नष्ट होने वाला है। It is a post dated cheque on falling bank. Gandhi ji ने क्रिप्स प्रस्ताव पर कहा, यह एक आगे की तारीख का चेक है जिसका बैंक नष्ट होने वाला है। It is a post dated cheque on falling bank. Independence for India की लीग की स्थापना जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने की थी। Independence of for India league की स्थापना जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने की थी। इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना रास बिहारी बोस ने की थी। इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना रास बिहारी बोस ने की थी। राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान कुख्यात सेलुलर जेल अंडमान में स्थित है। राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान कुख्यात सेलुलर जेल अंडमान में स्थित है। आर्य महिला सभा की संस्था स्थापना पंडित पंडिता रामाबाई ने की। आर्य महिला सभा की स्थापना पंडिता रामाबाई ने की। आर्य महिला सभा की स्थापना पंडिता रामाबाई ने की, रमाबाई ने की। हम लोग देख रहे हैं दोस्तों, भारतीय धार्मिक, सामाजिक एवं राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण संगठन एवं संस्थाएं। तो सबसे पहला संस्था था एशियाटिक सोसाइटी, उसकी स्थापना हुई थी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में और संस्थापक थे विलियम जोन्स। एशियाटिक सोसाइटी थी, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में स्थापना हुआ था, विलियम जोन्स उसके संस्थापक थे। संस्थाएं थी एशियाटिक सोसाइटी, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में स्थापना हुई थी, विलियम जोन्स इसके संस्थापक थे। संस्थाएं थी एशियाटिक सोसाइटी, स्थापना सत्रह सौ चौरासी में हुई थी, विलियम जोन्स इसके संस्थापक थे। दूसरा आत्मीय सभा अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में स्थापना हुई, राजा राम मोहन राय इसके संस्थापक थे। आत्मीय सभा संस्थाएं थी, स्थापना अवस्था अठारह सौ पंद्रह, राजा राम मोहन राय इसके संस्थापक थे। आत्मीय सभा संस्थाएं थी, अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में इसकी स्थापना हुई, राजा राम मोहन राय इसके संस्थापक थे। वेदांत कॉलेज संस्थाएं थी, अठारह सौ पच्चीस ईस्वी में स्थापना हुई, राजा राम मोहन राय इसके संस्थापक थे। वेदांत कॉलेज अठारह सौ पच्चीस ईस्वी में स्थापना हुई और राजा राम मोहन राय इसके संस्थापक थे। युवा बंगाल आंदोलन अठारह सौ छब्बीस ईस्वी, स्थापना हुई। संस्थापक थे हेनरी लुई विवियन डेरी डे, डिरोजियो। संस्था थी युवा बंगाल आंदोलन 1826 ईस्वी, हेनरी लुई डिवियन डिरोजी डिरोजियो। युवा बंगाल आंदोलन 1826 ईस्वी, हेनरी लुई विवियन डिरोजियो। ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज की स्थापना अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुई। संस्थापक थे राजा राम मोहन राय। ब्रह्म समाज की स्थापना अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुई। संस्थापक थे राजा राम मोहन राय। लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में हुई और इसके संस्थापक थे Dwarkanath Tagore. Land holder society की स्थापना अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में हुई और इसके संस्थापक थे द्वारिकानाथ टैगोर। तत्वबोधिनी सभा की स्थापना अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में हुई। देवेंद्र नाथ ठाकुर इसके संस्थापक थे। तत्वबोधिनी सभा की स्थापना अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में हुई। देवेंद्र नाथ ठाकुर इसके संस्थापक थे। ब्रिटिश सार्वजनिक सभा की स्थापना अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में हुई और इसके संस्थापक थे दादा भाई नौरोजी। ब्रिट ब्रिटिश सार्वजनिक सभा की स्थापना अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में हुई। दादा भाई नौरोजी इसके संस्थापक थे। परमहंस मंडली की स्थापना अठारह सौ चालीस ईस्वी में हुई। गोपाल हरि देशमुख इसके संस्थापक थे। परमहंस मंडली की स्थापना अठारह सौ चालीस ईस्वी में हुई। गोपाल हरि देशमुख इसके संस्थापक थे। रहम रहनुमाई माजदायान सभा अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में स्थापना हुई। दादा भाई नौरोजी इसके संस्थापक थे। रहनुमाई माजदायन सभा की स्थापना अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में हुई। दादा भाई नौरोजी इसके संस्थापक थे। बालिका विद्यालय की स्थापना अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में हुई। ज्योतिबा फुले इसके संस्थापक थे। रहनुमाई माजदायन सभा की स्थापना अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में हुई। दादा भाई नौरोजी इसके संस्थापक थे। बालिका विद्यालय की स्थापना अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में हुई। ज्योतिबा फुले इसके संस्थापक थे। बालिका विद्यालय की स्थापना अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में हुई। ज्योतिबा फुले इसके संस्थापक थे। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में हुई। राजेंद्र लाल राधाकांत देव इसके संस्थापक थे। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में हुई। राजेंद्र लाल राधाकांत देव इसके संस्थापक थे। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में हुई। राजेंद्र लाल राधाकांत देव इसके संस्थापक थे। मोहम्मडन एंग्लो लिटरेरी सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में हुई। अब्दुल लतीफ़ इसके संस्थापक थे। मोहम्मडन एंग्लो लिटरेरी सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में हुई। अब्दुल लतीफ़ इसके संस्थापक थे। मोहम्मडन एंग्लो लिटरेरी सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में हुई। अब्दुल लतीफ़ इसके संस्थापक थे। साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में हुई। सर सैयद अहमद इसके संस्थापक थे। साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में हुई। सर सैयद अहमद इसके संस्थापक थे। साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में हुई। सर सैयद अहमद इसके संस्थापक थे। ईस्ट इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ छियासठ ईस्वी में स्थापना हुई। दादा भाई नौरोजी इसके संस्थापक थे। ईस्ट इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ छियासठ ईस्वी में हुई। दादा भाई नौरोजी इसके संस्थापक थे। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में हुई। एम जी रानाडे इसके संस्थापक थे। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में हुई। एम जी रानाडे इसके संस्थापक थे। प्रार्थना सभा की स्थापना अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में हुई। केशव चंद्र के सहयोग से एम जी रानाडे, आत्माराम पांडुरंग, देवेंद्र नाथ ठाकुर आदि।
प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में हुई। केशव चंद्र के सहयोग से एम जी रानाडे, आत्माराम पांडुरंग, देवेंद्र नाथ ठाकुर आदि इसके संस्थापक थे। वेद समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में हुई। आचार्य केशव चंद्र इसके संस्थापक थे। वेद समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में हुई। आचार्य केशव चंद्र इसके संस्थापक थे। इंडियन सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हुई। आनंद मोहन बोस लंदन में इसके संस्थापक थे। इंडियन इंडियन सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हुई। आनंद मोहन बोस लंदन में इसके संस्थापक थे। सत्यशोधक समाज की स्थापना अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में हुई। ज्योतिबा फूले इसके संस्थापक थे। सत्यशोधक समाज की स्थापना अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में हुई। ज्योतिबा फूले इसके संस्थापक थे। सत्यशोधक समाज की स्थापना अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में हुई। ज्योतिबा फूले इसके संस्थापक थे। Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई। सर सैयद अहमद खां इसके संस्थापक थे। Aligarh Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई। सर सैयद अहमद खान इसके संस्थापक थे। इंडियन लीग की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई। शिशिर कुमार घोष इसके संस्थापक थे। इंडियन लीग की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई। शिशिर कुमार घोष इसके संस्थापक थे। आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई। स्वामी दयानंद सरस्वती इसके संस्थापक थे। आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई। स्वामी दयानंद सरस्वती इसके संस्थापक थे। थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई। मैडम वोलाड वोलाड वोलाटवस्की व कर्नल अल्स्टाक इसके संस्थापक थे। थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई। मैडम व्लाटवस्की व कर्नल अल्फकाट इसके संस्थापक थे। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुई। आनंद मोहन बोस, सुरेंद्र नाथ बनर्जी इसके संस्थापक थे। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुई। आनंद मोहन बोस और सुरेंद्र नाथ बनर्जी इसके संस्थापक थे। यूनाइटेड इंडियन कमेटी की स्थापना अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुई। व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके संस्थापक थे। यूनाइटेड इंडियन कमेटी की स्थापना अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुई। व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके संस्थापक थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुई। सुरेंद्र नाथ बनर्जी इसके संस्थापक थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुई। सुरेंद्र नाथ बनर्जी इसके संस्थापक थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई। ए ओ ह्यूम इसके संस्थापक थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई। ए ओ ह्यूम इसके संस्थापक थे। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई। फिरोज शाह मेहता तैलंग तथा तैयब जी इसके संस्थापक थे। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई। फिरोज शाह मेहता तैलंग तथा तैयब जी इसके संस्थापक थे। देव समाज की स्थापना अठारह सौ सतासी ईस्वी में हुई। पंडित शिवनारायण अग्निहोत्री इसके संस्थापक थे। देव समाज की स्थापना अठारह सौ सतासी ईस्वी में हुई। पंडित शिवनारायण अग्निहोत्री इसके संस्थापक थे। वेलूर मठ की स्थापना अठारह सौ सतासी ईस्वी में हुई। स्वामी विवेकानंद इसके संस्थापक थे। वेलूर मठ की स्थापना अठारह सौ सतासी ईस्वी में हुई। स्वामी विवेकानंद इसके संस्थापक थे। इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना अठारह सौ सतासी में हुई। महादेव गोविंद रानाडे इसके संस्थापक थे।
Indian National Indian National Social Conference की स्थापना अठारह सौ सतासी ईस्वी में हुई। महादेव गोविंद रानाडे इसके संस्थापक थे। शारदा सदन की स्थापना अठारह सौ नवासी ईस्वी में हुई। रामाबाई इसके संस्थापक थे। शारदा सदन की स्थापना अठारह सौ नवासी में हुई। रमाबाई इसके संस्थापक थे। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ संतानवे ईस्वी में हुई। स्वामी विवेकानंद इसके संस्थापक थे। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ संतानवे ईस्वी में हुई। स्वामी विवेकानंद इसके संस्थापक थे। अभिनव भारत संस्था की स्थापना उन्नीस सौ चार ईस्वी में हुई। विनायक दामोदर सावरकर इसके संस्थापक थे। अभिनव भारत की स्थापना उन्नीस सौ चार ईस्वी में हुई। विनायक दामोदर सावरकर इसके संस्थापक थे। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में हुई। गोपाल कृष्ण गोखले इसके संस्थापक थे। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में हुई। गोपाल कृष्ण गोखले इसके संस्थापक थे। मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी में हुई। आगा खां एवं सलीम उल्लाह इसके संस्थापक थे। मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी में हुई। आगा खां एवं सलीम उल्लाह इसके संस्थापक थे। अनुशीलन समिति की स्थापना उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुई। श्री बारीन्द्र घोष भूपेंद्र दत्त इसके संस्थापक थे। अनुशीलन समिति की स्थापना उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुई। श्री बारीन्द्र घोष भूपेंद्र दत्त इसके संस्थापक थे। सोशल सर्विस लीग की स्थापना उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुई। श्री नारायण मल्लार जोशी इसके संस्थापक थे। सोशल सर्विस लीग की स्थापना उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुई। श्री नारायण मल्लार जोशी इसके संस्थापक थे। विश्व भारती की स्थापना उन्नीस सौ बारह ईस्वी में हुई। रविंद्रनाथ ठाकुर इसके संस्थापक थे। विश्व भारती की स्थापना उन्नीस सौ बारह ईस्वी में हुई। रविंद्रनाथ ठाकुर इसके संस्थापक थे। गदर पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में हुई। लाला हरदयाल काशीराम इसके संस्थापक थे। गदर पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में हुई। लाला हरदयाल काशीराम इसके संस्थापक थे। हिंदू महासभा की स्थापना उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में हुई। मदन मोहन मालवीय इसके संस्थापक थे। हिंदू महासभा की स्थापना उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में हुई। मदन मोहन मालवीय इसके संस्थापक थे। होम रूल लीग की स्थापना उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में हुई। तिलक एवं एनी बेसेंट इसके संस्थापक थे। होम रूल लीग की स्थापना उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में हुई। तिलक एवं एनी बेसेंट इसके संस्थापक थे। वीमेंस इंडिया एसोसिएशन की स्थापना उन्नीस सौ सत्रह में हुई। लेडी सदाशिव अय्यर इसके संस्थापक थे। वीमेंस इंडिया एसोसिएशन की स्थापना उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में हुई। लेडी सदाशिव अय्यर इसके संस्थापक थे। फिर है दोस्तों खिलाफत आंदोलन की स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुई। अली बंधु इसके संस्थापक थे। खिलाफत आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ उन्नीस खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी अली बंधु इसके संस्थापक थे। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ बीस ईस्वी में एम एन राय ताशकंद में इसके संस्थापक थे। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी उन्नीस सौ बीस ईस्वी एम एन राय ताशकंद में इसके संस्थापक थे। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस उन्नीस सौ बीस ईस्वी एन एम जोशी अध्यक्ष लाला लाजपत राय इसके संस्थापक थे। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन उन्नीस सौ बीस ईस्वी एन एम जोशी अध्यक्ष लाला लाजपत राय इसके संस्थापक थे। स्वराज पार्टी उन्नीस सौ तेईस ईस्वी मोतीलाल नेहरू व चितरंजन दास इसके संस्थापक थे।
स्वराज पार्टी उन्नीस सौ तेईस ईस्वी मोतीलाल नेहरू व चितरंजन दास इसके संस्थापक थे। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी सचिंद्र सान्याल इसके संस्थापक थे। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी सचिंद्र सान्याल इसके संस्थापक थे। बहिष्कृत हितकारिणी सभा उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी बी आर अम्बेडकर इसके संस्थापक थे। बहिष्कृत हितकारिणी सभा उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी बी आर अम्बेडकर इसके संस्थापक थे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी डॉक्टर हेड हेडगवार इसके संस्थापक थे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी डॉक्टर हेडगवार इसके संस्थापक थे। नौजवान सभा उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी भगत सिंह छबील दास और यशपाल डॉक्टर और यशपाल इसके संस्थापक थे। नौजवान सभा उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी भगत सिंह छबील दास यशपाल इसके संस्थापक थे। हिंदू सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी भगत सिंह इसके संस्थापक थे। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी भगत सिंह इसके संस्थापक थे। खुदाई खिदमतगार उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी अब्दुल गफ्फार खान इसके संस्थापक थे। खुदाई खिदमतगार उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी अब्दुल गफ्फार खान इसके संस्थापक थे। हरिजन सेवक संघ पुणे उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी महात्मा गांधी इसके संस्थापक थे। हरिजन सेवक संघ पुणे उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी महात्मा गांधी इसके संस्थापक थे। स्वतंत्र श्रमिक पार्टी उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी बी आर अम्बेडकर इसके संस्थापक थे। स्वतंत्र श्रमिक पार्टी उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी बी आर अम्बेडकर इसके संस्थापक थे। फॉरवर्ड ब्लॉक उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी सुभाष चंद्र बोस इसके संस्थापक थे। फॉरवर्ड ब्लॉक उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी सुभाष चंद्र बोस इसके संस्थापक थे। आज़ाद हिंद फौज उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी रास बिहारी बोस इसके संस्थापक थे। आज़ाद हिंद फौज उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी रास बिहारी बोस इसके संस्थापक थे। आज़ाद हिंद सरकार उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी सुभाष चंद्र बोस इसके संस्थापक थे। आज़ाद हिंद सरकार उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी सुभाष चंद्र बोस इसके संस्थापक थे। अब हम लोग आएंगे फिर से दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, इसलिए इसको फिर से मैं रिपीट करूंगा। इसको मैं फिर से दोस्तों एक बार रिपीट कर देता हूं, जो कि याद हो जाए आप लोगों को, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर एक एग्जाम में इनसे एक दो क्वेश्चन पूछा जाता है। भारतीय धार्मिक, सामाजिक एवं राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण घटना, संगठन व संस्थाएं। संस्थाएं एशियाटिक सोसाइटी उन्नीस सत्रह सौ चौरासी विलियम जोन्स, एशियाटिक सोसाइटी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी विलियम जोन्स। आत्मीय सभा, आत्मीय सभा आत्मीय सभा अठारह सौ पंद्रह ईस्वी राजा राम मोहन राय, आत्मीय सभा अठारह सौ पंद्रह ईस्वी राजा राम मोहन राय। वेदांत कॉलेज अठारह सौ पच्चीस ईस्वी राजा राम मोहन राय, वेदांत कॉलेज अठारह सौ पच्चीस ईस्वी राजा राम मोहन राय। युवा बंगाल आंदोलन अठारह सौ छब्बीस ईस्वी हेनरी लुई विवियन डिरोजियो।
युवा बंगाल आंदोलन अठारह सौ छब्बीस ईस्वी हेनरी लुई विवियन डिरोजियो। ब्रह्म समाज अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी राजा राम मोहन राय। ब्रह्म समाज अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी राजा राम मोहन राय। लैंड होल्डर सोसाइटी अठारह सौ अड़तीस ईस्वी द्वारिकानाथ टैगोर। लैंड होल्डर सोसाइटी अठारह सौ अड़तीस ईस्वी द्वारिकानाथ टैगोर। तत्वबोधिनी सभा अठारह सौ उनचालीस ईस्वी देवेंद्र नाथ ठाकुर। तत्वबोधिनी सभा अठारह सौ उनचालीस ईस्वी देवेंद्र नाथ ठाकुर। ब्रिटिश सार्वजनिक सभा अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी दादा भाई नौरोजी। ब्रिटिश सार्वजनिक सभा अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी दादा राम दादा भाई नौरोजी। परमहंस मंडली अठारह सौ चालीस ईस्वी गोपाल हरि देशमुख। परमहंस मंडली अठारह सौ चालीस ईस्वी गोपाल हरि देशमुख। रहनुमाई माजदायन सभा अठारह सौ इक्यावन इक्यावन ईस्वी दादा भाई नौरोजी। रहनुमाई माजदायन सभा अठारह सौ इक्यावन ईस्वी दादा राम दादा भाई नौरोजी। बालिका विद्यालय अठारह सौ इक्यावन ईस्वी ज्योतिबा फूले। बालिका विद्यालय अठारह सौ इक्यावन ईस्वी Jyotiba Phule. British Indian association अठारह सौ इक्यावन ईस्वी Rajendra Lal Radhakant Dev. British Indian association अठारह सौ इक्यावन ईस्वी Rajendra Lal Radhakant Dev. Mohammedan Anglo literary society अठारह सौ तिरसठ ईस्वी Abdul Latif. Mohammedan Anglo literary society अठारह सौ तिरसठ ईस्वी अब्दुल लतीफ़। साइंटिफिक सोसाइटी अठारह सौ चौंसठ ईस्वी sir Syed Ahmad Khan. Scientific society अठारह सौ चौंसठ ईस्वी sir Syed Ahmad Khan. Indian East Indian association अठारह सौ छियासठ ईस्वी दादा भाई नौरोजी। ईस्ट इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ छियासठ ईस्वी दादा भाई नौरोजी। पूना सार्वजनिक सभा अठारह सौ सड़सठ ईस्वी एम जी रानाडे। पूना सार्वजनिक सभा अठारह सौ सड़सठ ईस्वी एम जी रानाडे। प्रार्थना सभा अठारह सौ सड़सठ ईस्वी केशव चंद्र के सहयोग से एम जी रानाडे, आत्माराम पांडुरंग, देवेंद्र नाथ ठाकुर आदि। प्रार्थना सभा अठारह सौ सड़सठ ईस्वी केशव चंद्र के सहयोग से एम जी रानाडे, आत्माराम पांडुरंग, देवेंद्र नाथ ठाकुर आदि। वेद समाज अठारह सौ सड़सठ ईस्वी आचार्य केशव चंद्र सेन। वेद समाज अठारह सौ सड़सठ ईस्वी आचार्य केशव चंद्र सेन। इंडियन सोसाइटी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी आनंद मोहन बोस लंदन में। इंडियन सोसाइटी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी आनंद मोहन बोस लंदन में। सत्यशोधक समाज अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी ज्योतिबा फूले। सत्यशोधक समाज अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी Jyotiba Phule. Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी sir Syed Ahmad Khan. Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी sir Syed Ahmad Khan. Indian League अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी शिशिर कुमार घोष। इंडियन लीग अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी शिशिर कुमार घोष। आर्य समाज अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी स्वामी दयानंद सरस्वती। आर्य समाज अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी स्वामी दयानंद सरस्वती। थियोसोफिकल सोसाइटी अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी मैडम व्लाडी व्लाट व्लाटवस्की व कर्नल अल्टाक। थियोसोफिकल सोसाइटी अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी मैडम व्लाटवस्की व कर्नल अल्टाक। इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी आनंद मोहन बोस व सुरेंद्र नाथ बनर्जी। इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी Anand Mohan Bose, Surendra Nath Banerjee. United Indian Committee अठारह सौ तैंतीस ईस्वी Umesh Chandra Banerjee. United Indian Committee अठारह सौ तैंतीस ईस्वी उमेश चंद्र बनर्जी।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ तिरासी ईस्वी सुरेंद्र नाथ बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कॉन्फ्रेंस अठारह सौ तिरासी ईस्वी सुरेंद्र नाथ बनर्जी। भारतीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ पचासी ईस्वी ए ओ ह्यूम। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ पचासी ईस्वी A O Hume. Bombay Presidency Association अठारह सौ पचासी ईस्वी फिरोज शाह मेहता तैलंग तथा तैयब जी। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन अठारह सौ पचासी ईस्वी फिरोज शाह मेहता तैलंग तथा तैयब जी। देव समाज अठारह सौ सतासी ईस्वी पंडित शिवनारायण अग्निहोत्री। देव समाज अठारह सौ सतासी ईस्वी पंडित शिवनारायण अग्निहोत्री। वेलूर मठ अठारह सौ सतासी ईस्वी स्वामी विवेकानंद। वेलूर मठ अठारह सौ सतासी ईस्वी Swami Vivekananda. Indian National Social Conference अठारह सौ सतासी ईस्वी Mahadev Govind Ranade. Indian National Indian National Social Conference अठारह सौ सतासी ईस्वी महादेव गोविंद रानाडे। शारदा सदन अठारह सौ नवासी ईस्वी रामाबाई। शारदा सदन अठारह सौ नवासी ईस्वी रामाबाई। रामकृष्ण मिशन अठारह सौ संतानवे ईस्वी स्वामी विवेकानंद। रामकृष्ण मिशन अठारह सौ संतानवे ईस्वी स्वामी विवेकानंद। अभिनव भारत संस्था उन्नीस सौ चार ईस्वी विनायक दामोदर सावरकर। अभिनव भारत संस्था उन्नीस सौ चार ईस्वी Vinayak Damodar Savarkar. Servants of India Society उन्नीस सौ पाँच ईस्वी Gopal Krishna Gokhale. Servants of India Society उन्नीस सौ पाँच ईस्वी गोपाल कृष्ण गोखले। मुस्लिम लीग उन्नीस सौ छः ईस्वी आगा खां एवं सलीमुल्लाह। मुस्लिम लीग उन्नीस सौ छः ईस्वी आगा खां एवं सलीमुल्लाह। अनुशीलन समिति उन्नीस सौ सात ईस्वी श्री बारीन्द्र घोष भूपेंद्र दत्त। अनुशीलन समिति उन्नीस सौ सात ईस्वी Shri Barindra Ghosh Bhupendra Dutt. Social Service League उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी श्री नारायण मल्हार जोशी। सोशल सर्विस उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी श्री नारायण मल्हार जोशी। विश्व भारती उन्नीस सौ बारह ईस्वी रविंद्रनाथ ठाकुर। विश्व भारती उन्नीस सौ बारह ईस्वी रविंद्रनाथ ठाकुर। गदर पार्टी उन्नीस सौ तेरह ईस्वी लाला हरदयाल कांशीराम। गदर पार्टी उन्नीस सौ तेरह ईस्वी लाला हरदयाल कांशीराम। हिंदू महासभा उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी मदन मोहन मालवीय। हिंदू महासभा उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी मदन मोहन मालवीय। होम रूल लीग उन्नीस सौ सोलह ईस्वी तिलक एवं Annie Besant. Home Rule League उन्नीस सौ सोलह ईस्वी तिलक एवं Annie Besant. Women's Indian Association उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी lady Sadashiv Iyer. Women's Indian Association उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी लेडी सदाशिव अय्यर। संस्थाएँ स्थापना व संस्थापक। खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी अली बंधु। खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी अली बंधु। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी उन्नीस सौ बीस ईस्वी एम एन राय ताशकंद में। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी उन्नीस सौ बीस ईस्वी एम एन राय ताशकंद में। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस उन्नीस सौ बीस ईस्वी एन एम जोशी अध्यक्ष लाला लाजपत राय। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस उन्नीस सौ बीस ईस्वी एन एम जोशी अध्यक्ष लाला लाजपत राय। स्वराज पार्टी उन्नीस सौ तेईस ईस्वी मोतीलाल नेहरू व चितरंजन दास। स्वराज पार्टी उन्नीस सौ तेईस ईस्वी मोतीलाल नेहरू व चितरंजन दास। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी सचिंद्र सान्याल। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी सचिंद्र सान्याल।
बहिष्कृत हितकारिणी सभा उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी बी आर अम्बेडकर. बहिष्कृत हितकारिणी सभा उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी बी आर अम्बेडकर. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी डॉक्टर हेडगवार। राष्ट्रीय स्वयं सेवक स्वयं सेवक संघ उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी डॉक्टर हेडगवार। नौजवान सभा उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी भगत सिंह छबीलदास यश और यशपाल। नौजवान सभा उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी भगत सिंह छबीलदास व Yashpal. Hindustan socialist republican association उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी Bhagat Singh. Hindustan socialist republican association उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी भगत सिंह। खुदाई खिदमतगार उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी अब्दुल गफ्फार खान। खुदाई खिदमतगार उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी अब्दुल गफ्फार खान। हरिजन सेवक संघ पुणे उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी महात्मा गांधी। हरिजन सेवक संघ पुणे उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी महात्मा गांधी। स्वराज श्रमिक पार्टी स्वराज श्रमिक पार्टी उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी बी आर अम्बेडकर. स्वराज स्वतंत्र श्रमिक पार्टी उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी बी आर अम्बेडकर. स्वतंत्र श्रमिक पार्टी उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी B R Ambedkar. Forward bloc उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी सुभाष चंद्र बोस। फॉरवर्ड ब्लॉक उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी सुभाष चंद्र बोस। आज़ाद हिंद फौज उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी रास बिहारी बोस। आज़ाद हिंद फौज उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी रास बिहारी बोस। आज़ाद हिंद सरकार उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी सुभाष चंद्र बोस। आज़ाद हिंद सरकार उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी सुभाष चंद्र बोस। राजा राम मोहन राय का जन्म सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में राधानगर नामक बंगाल के एक गांव में हुआ। उन्होंने अपने जीवन में अरबी, फारसी, अंग्रेजी, ग्रीक, हिब्रू आदि भाषाओं का अध्ययन किया। राजा राम मोहन राय का जन्म सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में राधानगर नामक बंगाल के एक गांव में हुआ। उन्होंने अपने जीवन में अरबी, फारसी, अंग्रेजी, ग्रीक, हिब्रू आदि भाषाओं का अध्ययन किया। राजा राम मोहन राय की मृत्यु के पश्चात ब्रह्म समाज धीरे धीरे कई शाखाओं में विभक्त हो गया। महर्षि देवेंद्र नाथ टैगोर ने आदि ब्रह्म समाज की स्थापना की। श्री केशव चंद्र सेन ने भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना किया। वह उसके पश्चात उनके पश्चात साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना हुई। राजा राम मोहन राय ने की मृत्यु के पश्चात ब्रह्म समाज के धीरे धीरे कई शाखाओं में विभक्त हो गया। महर्षि देवेंद्र नाथ टैगोर ने आदि ब्रह्म समाज की स्थापना की। श्री केशव चंद्र सेन ने भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना किया। वह उनके पश्चात साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना हुई। अगला पॉइंट है, राजा राम मोहन राय के नेतृत्व में ब्रह्म समाज ने अंग्रेजी भाषा और पश्चिमी शिक्षा का समर्थन किया। अठारह सौ सत्रह ईस्वी में हिंदू कॉलेज की स्थापना कलकत्ता में की गई। अठारह सौ बाईस ईस्वी में उन्होंने एंग्लो हिंदू स्कूल स्थापित किया। अठारह सौ पच्चीस ईस्वी में उन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना की। ब्रह्म समाज ने ब्रह्म बालिका स्कूल और सिटी कॉलेज ऑफ कलकत्ता की नींव डाली। राजा राम मोहन राय ने अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में जूरी विधेयक का विरोध किया। राजा राम मोहन राय के नेतृत्व में ब्रह्म समाज ने अंग्रेजी भाषा और पश्चिमी शिक्षा का केंद्र का समर्थन किया। अठारह सौ सत्रह ईस्वी में हिंदू कॉलेज की स्थापना कलकत्ता में की गई। अठारह सौ बाईस ईस्वी में उन्होंने एंग्लो हिंदू कॉलेज स्थापित किया। अठारह सौ पच्चीस ईस्वी में उन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना की। ब्रह्म समाज की, की बालिका ब्रह्म बालिका स्कूल एवं सिटी कॉलेज ऑफ कलकत्ता की नींव डाली। राजा राम मोहन राय ने अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में जूरी विधेयक का घोर विरोध किया।
जवान बंगाल आंदोलन का नेतृत्व एक Anglo Indian Henry William Derozio ने किया। जवान बंगाल आंदोलन का नेतृत्व एक Anglo Indian Henry William William Derozio ने किया। ईश्वर चंद्र विद्यासागर अठारह सौ बीस से अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी एवं कुंडू कुंडुकुरु वीरेशलिंगम अठारह सौ अड़तालीस उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी ने विधवा विवाह को प्रोत्साहित किया। ईश्वर चंद्र विद्यासागर अठारह सौ बीस से अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी एवं कुंडुकुरु वीरेशलिंगम ने, ने अठारह सौ अठारह सौ अड़तालीस उन्नीस सौ उन्नीस ने विधवा विवाह को प्रोत्साहित किया। दयानंद का बचपन का नाम मूल शंकर था। इनका जन्म गुजरात के टंकारा नामक छोटे से नगर में हुआ था। इन्होंने मथुरा के स्वामी विरजानंद को अपना गुरु बनाया। अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में दयानंद ने सत्यार्थ प्रकाश की रचना की, जो मूलतः हिंदी भाषा में लिखी गई। दयानंद का बचपन का नाम मूल शंकर था। इनका जन्म गुजरात के टंकरा नामक गांव से एक नगर में हुआ था। इन्होंने मथुरा के स्वामी विरजानंद को अपना गुरु बनाया। अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में दयानंद ने सत्यार्थ प्रकाश की सत्यार्थ प्रकाश की रचना की, जो मूलतः हिंदी भाषा में लिखी गई। संसार के लिए स्वामी रामकृष्ण की सबसे बड़ी then अध्यात्मवाद है। उनका कहना था कि मनुष्य की मूल लक्ष्य ईश्वर की प्राप्ति होना चाहिए, जो अध्यात्मवाद से ही संभव है। संसार के लिए स्वामी रामकृष्ण की सबसे बड़ी then अध्यात्मवाद है। उनका कहना था कि मनुष्य की मूल ईश्वर की प्राप्ति ईश्वर की प्राप्ति होनी चाहिए, जो अध्यात्मवाद से ही संभव है। स्वामी रामकृष्ण के शिष्य विवेकानंद थे, जिन्होंने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अमेरिका के शिकागो नगर में आयोजित सर्वधर्म सम्मेलन में भाग लेने गए। स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम नरेंद्र नाथ था। स्वामी विवेकानंद ने ज्ञान योग, कर्मयोग तथा राजयोग नामक पुस्तिकाएं लिखी। स्वामी रामकृष्ण के शिष्य विवेकानंद थे, जिन्होंने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अमेरिका में के शिकागो नगर में आयोजित सर्वधर्म सम्मेलन में भाग लेने गए। स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम नरेंद्र नाथ था। स्वामी विवेकानंद ने ज्ञान योग ज्ञान योग, कर्मयोग तथा राजयोग नामक पुस्तकाएं लिखी। स्वामी विवेकानंद के भाषणों का संकलन lectures from Colombo to Almora नामक पुस्तक में। स्वामी विवेकानंद के भाषणों का संकलन lectures from Colombo to Almora नामक पुस्तक में है। कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल स्वामी विवेकानंद को समर्पित है। कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल स्वामी विवेकानंद को समर्पित है। महादेव गोविंद रानाडे ने अठारह सतासी ईस्वी में राष्ट्रीय समाज सुधारक की स्थापना की समिति की स्थापना की। अठारह सतासी से अठारह सौ पंचानवे ईस्वी तक राष्ट्रीय समाज सुधारक समिति का अधिवेशन कांग्रेस अधिवेशन के तुरंत बाद उसी पंडाल में होता था। महादेव गोविंद रानाडे ने अठारह सतासी ईस्वी में राष्ट्रीय समाज सुधार समिति की स्थापना की। अठारह सतासी से अठारह सौ पंचानवे ईस्वी तक राष्ट्रीय समाज सुधार की समिति का अधिवेशन कांग्रेस अधिवेशन के तुरंत बाद उसी पंडाल में होता था। अठारह सौ इकसठ ईस्वी में आगरा में श्री शिवदयाल खत्री ने राधा स्वामी सत्संग की स्थापना की। इनके समर्थकों ने दयाल बाग में एक मंदिर का निर्माण किया है। फलस्वरूप दयाल बाग इस सत्संग का तीर्थ स्थल बन गया। अठारह सौ इकसठ ईस्वी में आगरा में श्री शिवदयाल खत्री ने राधा स्वामी सत्संग की स्थापना की। इनके समर्थकों ने दयाल बाग में एक मंदिर का निर्माण किया है। फलस्वरूप दयाल बाग इस सत्संग का तीर्थ स्थल बन गया है।
शिव नारायण अग्निहोत्री ने 2 फरवरी अठारह सतासी ईस्वी को लाहौर में देव समाज की स्थापना की। शिव नारायण अग्निहोत्री ने 2 फरवरी अठारह सतासी को लाहौर में देव समाज की स्थापना की। पंजाब के मिर्जा गुलाम अहमद ने अहमदिया आंदोलन की शुरुआत की। उन्होंने अपने आप को पैगंबर बताया, जिसका उद्देश्य भारत में शुद्ध इस्लाम की स्थापना था। पंजाब के मिर्जा गुलाम अहमद ने अहमदिया आंदोलन की शुरुआत की। उन्होंने अपने आप, उन्होंने आप, अपने आप को पैगंबर बताया, जिसका उद्देश्य भारत में शुद्ध इस्लाम की स्थापना था। मुसलमानों को अंग्रेजी शिक्षा और आधुनिकीकरण की ओर ले जाने का श्रेय सर सैयद अहमद खां को है और उनका अलीगढ़ आंदोलन इसका केंद्र बिंदु रहा। मुसलमानों को अंग्रेजी शिक्षा और आधुनिकीकरण की ओर ले जाने का श्रेय सर सैयद अहमद खां को है और उनका अलीगढ़ आंदोलन इसका केंद्र बिंदु रहा। सर सैयद अहमद खान ने अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में अलीगढ़ में एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की, जो बाद में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय कहलाया। इस कॉलेज में प्रथम प्रिंसिपल थियोडोर बैक थे। सर सैयद अहमद खान ने अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में अलीगढ़ में एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की, जो बाद में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय कहलाया। इस कॉलेज के प्रथम प्रिंसिपल थियोडोर बैक थे। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण आंदोलन व घटनाएं। आंदोलन व घटनाएं, वर्ष, संबंधित विषय व एवं व्यक्ति। भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी, संबंधित व्यक्ति ए ओ ह्यूम, बम्बई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी, ए ओ ह्यूम, बम्बई। बंग भंग आंदोलन स्वदेशी आंदोलन था और इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पाँच ईस्वी, बंगाल विभाजन के विरुद्ध। बंग भंग आंदोलन उन्नीस सौ पाँच ईस्वी और इससे संबंधित विषय एवं व्यक्ति थे बंगाल के विभाजन के विरुद्ध। मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी, आगा खां एवं सलीम उल्लाह खां, ढाका। मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी, आगा खां एवं सलीम उल्लाह खां, ढाका। मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी, आगा खां एवं सलीम उल्लाह खां, ढाका। कांग्रेस का विभाजन उन्नीस सौ सात ईस्वी, नरम एवं गरम दल में विभाजित सूरत फूट। कांग्रेस का विभाजन उन्नीस सौ सात ईस्वी, नरम एवं गरम दल में विभाजित सूरत फूट। होम रूल आंदोलन उन्नीस सौ सोलह ईस्वी, तिलक एवं एनी बेसेंट। होम रूल आंदोलन उन्नीस सौ सोलह ईस्वी, तिलक एवं एवं एनी बेसेंट। लखनऊ पैक्ट उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ सोलह ईस्वी, कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच समझौता। लखनऊ पैक्ट दिसंबर उन्नीस सौ सोलह ईस्वी, कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच समझौता। मोंटेग्यू घोषणा बीस अगस्त उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी, भारत मंत्री लॉर्ड मोंटेग्यू की घोषणा। मोंटेग्यू घोषणा बीस अगस्त उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी, भारत मंत्री लॉर्ड मोंटेग्यू की घोषणा। रॉलेट एक्ट रॉलेट एक्ट उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस, काला कानून जिसके अंतर्गत किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता था। रॉलेट एक्ट उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी, काला कानून जिसके अंतर्गत किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता था। जालियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, जनरल डायर अमृतसर। जालियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी, जनरल डायर अमृतसर।
खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस शौकत अली मोहम्मद अली। खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस शौकत अली मोहम्मद अली। हंटर कमेटी की रिपोर्ट प्रकाशित 28 मई 1920 जालियांवाला बाग से संबंधित। हंटर कमेटी की रिपोर्ट रिपोर्ट प्रकाशित 28 मई उन्नीस सौ बीस ईस्वी जालियांवाला बाग से संबंधित। कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित। कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ बीस ईस्वी असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित। असहयोग आंदोलन का आरंभ एक अगस्त उन्नीस सौ बीस महात्मा गांधी। असहयोग आंदोलन का आरंभ एक अगस्त उन्नीस सौ बीस ईस्वी महात्मा गांधी। असहयोग आंदोलन का आरंभ एक अगस्त उन्नीस सौ बीस ईस्वी इसके महात्मा गांधी थे। चौरी चौरा कांड पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी गोरखपुर जिले उत्तर प्रदेश की इस घटना के बाद असहयोग आंदोलन स्थगित। चौरी चौरा कांड पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी गोरखपुर जिले उत्तर प्रदेश की जिला है इस और ये घटना के बाद असहयोग आंदोलन स्थगित हो गया। स्वराज पार्टी की स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ तेईस ईस्वी मोतीलाल नेहरू एवं चितरंजन दास। स्वराज पार्टी की स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ तेईस ईस्वी मोतीलाल नेहरू एवं चितरंजन दास। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन अक्टूबर उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी सचिंद्र सान्याल। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन अक्टूबर उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी सचिंद्र सान्याल। साइमन कमीशन की नियुक्ति आठ नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी जॉन साइमन की अध्यक्षता में सात सदस्यीय आयोग का गठन। साइमन कमीशन की नियुक्ति आठ नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी जॉन साइमन की अध्यक्षता में सात सदस्यीय आयोग का गठन। साइमन कमीशन का भारत आगमन तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को भारत में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में विरोध और उन पर लाठी प्रहार। साइमन कमीशन का भारत आगमन तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को भारत में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में विरोध एवं उन पर लाठी प्रहार। नेहरू रिपोर्ट अगस्त उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी पंडित मोतीलाल नेहरू अध्यक्ष। नेहरू रिपोर्ट अगस्त उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी पंडित मोतीलाल नेहरू अध्यक्ष बने। बारदोली सत्याग्रह अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी गुजरात के किसानों का लगान वृद्धि के विरोध में सरदार वल्लभ भाई के नेतृत्व में आंदोलन। बारदोली सत्याग्रह अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी गुजरात के किसानों का लगान वृद्धि के विरोध में सरदार वल्लभ भाई के नेतृत्व में आंदोलन। बारदोली सत्याग्रह अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस में गुजरात के किसानों का लगान वृद्धि के विरोध में सरदार वल्लभ भाई के नेतृत्व में आंदोलन। लाहौर षड्यंत्र केस आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त द्वारा ब्रिटिश असेंबली पर बम फेंकना। लाहौर षड्यंत्र केस आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त द्वारा ब्रिटिश असेंबली पर बम फेंकना। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव। स्वाधीनता दिवस की घोषणा दो जनवरी उन्नीस सौ तीस ईस्वी। स्वाधीनता दिवस की घोषणा दो जनवरी उन्नीस सौ तीस ईस्वी। छब्बीस जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा।
स्वाधीनता दिवस की घोषणा 2 जनवरी 1930 ईस्वी, 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा। नमक सत्याग्रह 12 मार्च 1930 से 5 अप्रैल 1930 और महात्मा गांधी के द्वारा साबरमती आश्रम से दांडी जाकर नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन करना। नमक सत्याग्रह 12 मार्च 1930 से 5 अप्रैल 1930 महात्मा गांधी के द्वारा साबरमती आश्रम से दांडी जाकर नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन करना। सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल 1930 ईस्वी सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत। सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल 1930 ईस्वी सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 ईस्वी प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में लंदन में आयोजित। प्रथम गोलमेज सम्मेलन बारह बारह नवंबर उन्नीस सौ तीस प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में लंदन में आयोजित। गांधी इरविन समझौता चार मार्च उन्नीस सौ इकतीस महात्मा गांधी और वायसराय इरविन के मध्य संपन्न तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने की घोषणा। गांधी इरविन समझौता चार मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी महात्मा गांधी और वायसराय इरविन के मध्य संपन्न तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने की घोषणा। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी गांधी जी ने सम्मेलन में भाग लिया। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी गांधी जी ने सम्मेलन में भाग लिया। कम्युनल अवार्ड सांप्रदायिक पंचायत सोलह अगस्त उन्नीस सौ बत्तीस मैकडोनाल्ड द्वारा पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान करना। कम्युनल अवार्ड सांप्रदायिक पंचायत सोलह अगस्त उन्नीस सौ बत्तीस मैकडोनाल्ड द्वारा पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान करना। पूना पैक्ट येरवादा सेंट्रल जेल में चौबीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी गांधी जी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच एक समझौता, जिसके सांप्रदायिक पंचायत में दलितों के लिए प्रांतीय विधानसभा में पृथक निर्वाचन प्रणाली को समाप्त कर उनके लिए इकहत्तर के बदले एक सौ अड़तालीस स्थान सुरक्षित रखे गए। पूना पैक्ट येरवादा सेंट्रल जेल में 24 सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी गांधी जी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच एक समझौता, जिसके सांप्रदायिक पंचायत में दलितों के लिए एक प्रांतीय विधानसभा में पृथक निर्वाचन प्रणाली को समाप्त कर उनके लिए इकहत्तर के बदले एक सौ अड़तालीस स्थान सुरक्षित किए गए, रखे गए। तृतीय <clears throat> गोलमेज सम्मेलन सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया। तृतीय गोलमेज सम्मेलन सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन मई उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी और S N S M Joshi. Congress socialist party का गठन मई उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी और S M Joshi. Forward bloc का गठन एक मई उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी सुभाष चंद्र बोस। फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन एक मई उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी सुभाष चंद्र बोस इसके थे अध्यक्ष। मुक्ति दिवस बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी मुस्लिम लीग के द्वारा कांग्रेस। मुक्ति दिवस बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी मुस्लिम लीग के द्वारा कांग्रेस कांग्रेस मंत्रिमंडलों के त्यागपत्र पर मनाया गया। मुक्ति दिवस बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी मुस्लिम लीग के द्वारा कांग्रेस मंत्रिमंडलों के त्यागपत्र पर मनाया गया।
पाकिस्तान की मांग 24 मार्च 1940 ईस्वी मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में। पाकिस्तान की मांग 24 मार्च 1940 ईस्वी मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में। पाकिस्तान की मांग 24 मार्च 1940 ईस्वी मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में। अगस्त प्रस्ताव 8 अगस्त 1940 ईस्वी वायसराय लिनलिथगो। अगस्त प्रस्ताव 8 अगस्त 1940 ईस्वी viceroy Linlithgow. The Gazetteer of India page 577 से ये लिया गया है। आंदोलन घटनाएं वर्ष संबंधित विषय एवं व्यक्ति। क्रिप्स मिशन प्रस्ताव मार्च उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी स्टीफर्ड क्रिप्स। क्रिप्स मिशन प्रस्ताव मार्च उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी स्टीफर्ड क्रिप्स। भारत छोड़ो प्रस्ताव 8 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी महात्मा गांधी। भारत छोड़ो प्रस्ताव 8 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी महात्मा गांधी। शिमला सम्मेलन 25 जून 1945 ईस्वी सभी राजनीतिक दलों का सम्मेलन। शिमला सम्मेलन 25 जून 1945 ईस्वी सभी राजनीतिक दलों का सम्मेलन। नौसेना का विद्रोह आठ फरवरी अठारह फरवरी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी Mumbai I I Mumbai H M I S तलवार के सैनिकों द्वारा। नौसेना का विद्रोह अठारह फरवरी उन्नीस सौ छियालीस मुंबई तलवार के सैनिकों के द्वारा, एच एम आई एस तलवार के सैनिकों द्वारा। प्रधानमंत्री एटली की पंद्रह मार्च उन्नीस सौ छियालीस की घोषणा, भारत को स्वतंत्र करने के आश्वासन। प्रधानमंत्री एटली की पंद्रह मार्च उन्नीस सौ छियालीस घोषणा, भारत को स्वतंत्र करने की आश्वासन। कैबिनेट मिशन का आगमन, कैबिनेट मिशन योजना का प्रकाशन सोलह मई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को हुआ। चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस ब्रिटिश मंत्रिमंडल के तीन सदस्यों Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps एवं एवी अलेक्जेंडर का भारत आगमन। कैबिनेट मिशन का आगमन, कैबिनेट मिशन योजना का प्रकाशन सोलह मई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को हुआ। चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी ब्रिटिश मंत्रिमंडल के तीन सदस्यों Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps एवं एबी अलेक्जेंडर भारत आगमन। प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी मुस्लिम लीग द्वारा। प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी मुस्लिम लीग द्वारा। अंतरिम सरकार की स्थापना दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस में नेहरू प्रधानमंत्री बने। अंतरिम सरकार की स्थापना दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस में नेहरू प्रधानमंत्री बने। माउंट बैटन योजना तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी वायसराय माउंट बैटन ने भारत विभाजन की योजना रखी। माउंट बैटन योजना तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी वायसराय माउंट बैटन ने भारत विभाजन की योजना रखी। स्वतंत्रता की प्राप्ति पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी भारत स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा। स्वतंत्रता की प्राप्ति पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस भारत स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा। भारतीय गणतंत्र की स्थापना छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रथम राष्ट्रपति। भारतीय गणतंत्र की स्थापना छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रथम राष्ट्रपति। भूदान आंदोलन अठारह अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी इसकी शुरुआत पोचमपल्ली नलगोंडा तेलंगाना में विनोबा भावे ने की थी। रामचंद्र रेड्डी ने सबसे पहले भूमि दान में दी। भूदान आंदोलन अठारह अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी इसकी शुरुआत पोचमपल्ली नलगोंडा तेलंगाना में विनोबा भावे ने की थी। रामचंद्र रेड्डी ने सबसे पहले भूमि दान में दी थी।
अगला टॉपिक हम लोग का पचासवां, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख वचन एवं नारे। वचन एवं नारे और नाम। इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह, इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह, इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह, इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह। दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस, दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस, दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस, दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस। करो या मरो हे राम भारत छोड़ो महात्मा गांधी, करो या मरो हे राम भारत छोड़ो महात्मा गांधी, करो या मरो हे राम महात्मा गांधी भारत छोड़ो। जय हिंद सुभाष चंद्र बोस, जय हिंद सुभाष चंद्र बोस, जय हिंद सुभाष चंद्र बोस। पूर्ण स्वराज आराम हराम है जवाहरलाल नेहरू, पूर्ण स्वराज आराम हराम है जवाहरलाल नेहरू, पूर्ण स्वराज आराम हराम है जवाहरलाल नेहरू। वेदों की ओर लौटो दयानंद सरस्वती, वेदों की ओर लौटो दयानंद सरस्वती। जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री, जय जवान जय किसान उन्नीस सौ पैंसठ के पाकिस्तान युद्ध के समय लाल बहादुर शास्त्री, जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री। मारो फिरंगी को मंगल पांडे, मारो फिरंगी को मंगल पांडे। जय जगत विनोबा भावे, जय जगत विनोबा भावे। करो कर मत दो सरदार वल्लभ भाई पटेल, कर मत दो सरदार वल्लभ भाई पटेल। संपूर्ण क्रांति जयप्रकाश नारायण, संपूर्ण क्रांति जयप्रकाश नारायण। विजय विश्व तिरंगा प्यारा श्यामलाल गुप्ता पार्षद, विजय विश्व तिरंगा प्यारा श्यामलाल गुप्ता पार्षद। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी, वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी, वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी। जनगण मन अधिनायक जय है रविन्द्रनाथ ठाकुर, जनगण मन अधिनायक जय है रविन्द्रनाथ ठाकुर। साम्राज्यवाद का नाश हो भगत सिंह, साम्राज्यवाद का नाश हो भगत सिंह। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है बाल गंगाधर तिलक, स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है बाल गंगाधर तिलक। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है राम प्रसाद बिस्मिल, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है राम प्रसाद बिस्मिल, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है राम प्रसाद बिस्मिल। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा इकबाल, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा इकबाल। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा सुभाष चंद्र बोस, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा सुभाष चंद्र बोस। और साइमन कमीशन वापस जाओ लाला लाजपत राय, साइमन कमीशन वापस जाओ Lala Lajpat Rai. Who lives who lives if India dies Jawaharlal Nehru, who lives if India dies Jawaharlal Nehru, who lives if India dies Jawaharlal Nehru. मेरे सिर पर लाठी का एक प्रहार अंग्रेजी शासक के ताबूत के कील साबित होता होगा लाला लाजपत राय। मेरे सिर पर लाठी का एक प्रहार अंग्रेजी शासन के ताबूत की कील साबित होगा लाला लाजपत राय। वचन एवं नारे और नाम। मुसलमान मूर्ख थे जो उन्होंने सुरक्षा की मांग की और हिंदू उसमें भी मूर्ख थे जो उन्होंने उस मांग को ठुकरा दिया। अबुल कलाम आज़ाद। मुसलमान मूर्ख थे जो उन्होंने सुरक्षा की मांग की और हिंदू उनसे भी मूर्ख थे जो उन्होंने उस मांग को ठुकरा दिया। अबुल कलाम आज़ाद। क्रांति की तलवार में धार वैचारिक पत्थर पर रगड़ने से आती है भगत सिंह। क्रांति की तलवार में धार वैचारिक पत्थर पर रगड़ने से आती है भगत सिंह। भारत छोड़ो स्लोगन महात्मा गांधी का ही था, पर इतिहासकार एक सम्मत नहीं था, नहीं है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार भारत छोड़ो स्लोगन लिखने का श्रेय मेहर यूसुफ अली को जाता है। इन्होंने ही ने ही भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ करने के कुछ समय पूर्व गांधी जी से मुलाकात कर उन्हें क्विट इंडिया स्लोगन का सुझाव दिया था। गोपाला स्वामी ने अपनी पुस्तक गांधी एंड बॉम्बे में लिखा है कि क्विट इंडिया को यूसुफ ने ही गांधी जी के सामने पेश किया था और गांधी जी ने उसे स्वीकार किया था।
भारत छोड़ो स्लोगन महात्मा गांधी का ही था, पर इतिहासकार एक सहमत नहीं है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार भारत छोड़ो स्लोगन लिखने का श्रेय मेहर यूसुफ अली को जाता है। इन्होंने ही भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ करने के कुछ समय पूर्व महात्मा गांधी जी से मुलाकात कर उन्हें क्विट इंडिया स्लोगन का सुझाव दिया था। गोपाल स्वामी ने अपनी पुस्तक एंड गांधी एंड बॉम्बे में लिखा है कि क्विट इंडिया को यूसुफ ने ही गांधी जी के सामने पेश किया था और गांधी जी ने उसे स्वीकार किया था। स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित प्रकाशित पत्र पत्रिकाएं एवं पुस्तकें। पत्र पत्रिकाएं एवं पुस्तकें लेखक संपादक। Abhyuday leader Hindustan Madan Mohan Malviya. Abhyuday leader Hindustan Madan Mohan Malviya. Abhyuday leader Hindustan Madan Mohan Malviya. Indian Mirror Vam Bodhini Keshav Chandra Sen. Indian Mirror Vam Bodhini Keshav Chandra Sen. Independent Motilal Nehru. Independent Motilal Nehru. Independent Motilal Nehru. Kal Paranjpe. Kal Paranjpe. Kal Paranjpe. Comrade Hamdard Mohammad Ali. Comrade Hamdard Mohammad Ali. Bandi Jeevan Sachindra Nath Sanyal. बंदी बंदी जीवन सचिंद्र नाथ सान्याल। दैनिक केसरी मराठी साप्ताहिक द मराठा अंग्रेजी गीता रहस्य बाल गंगाधर तिलक। दैनिक केसरी मराठी साप्ताहिक द मराठा अंग्रेजी गीता रहस्य बाल गंगाधर तिलक। Karmayogi Yugantar Vande Mataram Life Divine Savitri Life Aurobindo Ghosh. Karmayogi Yugantar Vande Mataram Life Divine Savitri Aurobindo Ghosh. Nation Gopal Krishna Gokhale. Nation Gopal Krishna Gokhale. Bengali a nation in in making Surendranath Banerjee. Bengali and nation in making Surendranath Banerjee. Bhavani Mandir Barindra Kumar Ghosh. Bhavani Mandir Barindra Kumar Ghosh. Young India Harijan Navjivan Young Swaraj my experiment with truth ethical religion path pathway to God Mahatma Gandhi. Young India Harijan Navjivan Swaraj Hind Swaraj my experiment with truth ethical religion pathway to God Mahatma Gandhi. Sambad Kaumudi Raja Ram Mohan Roy. Sambad Kaumudi Raja Ram Mohan Roy. पत्र पत्रिकाएं एवं पुस्तक। लेखक संपादक सोम प्रकाश ईश्वर चंद्र विद्यासागर। सोम प्रकाश ईश्वर चंद्र विद्यासागर। अमृत बाजार पत्रिका वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट के कारण बंग, बंगला से अंग्रेजी में प्रकाशित होना होने लगा शिशिर कुमार घोष। अमृत बाजार पत्रिका वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट के कारण बंगला से अंग्रेजी में प्रकाशित होने लगा शिशिर कुमार घोष। साप्ताहिक कॉमन बिल दैनिक न्यू इंडिया एनी बेसेंट। साप्ताहिक कॉमन बिल न्यू इंडिया दैनिक New India Annie Besant. Free Hindustan Taraknath Das. Free Hindustan Taraknath Das. The Revolutionary Sachindra Nath Sanyal. The Revolutionary Sachindra Nath Sanyal. Poverty and Un British Rule in India Rast Guftar Dadabhai Naoroji. Poverty and Un British Rule in India Rast Guftar Dadabhai Naoroji. India Divided Doctor Rajendra Prasad. India India Divided Doctor Rajendra Prasad. Unhappy India Young India the story of my deportation Lala Lajpat Rai.
Unhappy India young India the story of my deportation Lala Lajpat Rai. India wins freedom Gubare Khatir Lal Lal Hilal Al Hilal Abul Kalam Azad. India wins freedom Gubare Khatir Al Hilal Abul Kalam Azad. Discovery of India glimpses of world history मेरी मेरी कहानी Jawaharlal Nehru. Discovery of India glimpses of world history मेरी कहानी Jawaharlal Nehru. Hints for self culture Lala Hardayal. Hints for self culture Lala Hardayal. Hints for self culture Lala Hardayal. Indian unrest Sir Valentine Chirol. Indian unrest Sir Valentine Chirol. Indian unrest Sir Valentine Chirol. India for Indians Chittaranjan Das. India for Indians Chittaranjan Das. War of Indian Independence Veer Savarkar. War of Indian Independence Veer Savarkar. Home and the world Gitanjali. Home and the world Gitanjali Rabindranath Tagore. Home and the world Gitanjali Rabindranath Tagore. Home and the world Gitanjali Rabindranath Tagore. Neel Darpan Deenbandhu Mitra. Neel Darpan Deenbandhu Mitra. Neel Darpan Deenbandhu Mitra. सोजे वतन कर्मभूमि शतरंज के खिलाड़ी प्रेमचंद। सोजे वतन कर्मभूमि शतरंज के खिलाड़ी प्रेमचंद। बांगे दार दरा तराने हिंद मोहम्मद इकबाल। बाने दरा तराने हिंद मोहम्मद इकबाल। भारत भारती मैथिली शरण गुप्त। भारत भारती मैथिली शरण गुप्त। भारत दुर्दशा भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारत दुर्दशा भारतेंदु हरिश्चंद्र। कांग्रेस का इतिहास पट्टाभी सीतारमैया। कांग्रेस का इतिहास Pattabhi Sitaramayya. Satyarth Prakash Dayanand Saraswati. Satyarth Prakash Dayanand Saraswati. Indian struggle Subhash Chandra Bose. Indian struggle Subhash Chandra Bose. Anand Math Devi Chaudhurani Bankim Chandra Chattopadhyay. Anand Math Devi Chaudhurani Bankim Chandra Chattopadhyay. भारतीय विद्रोह के कारण सर सैयद अहमद खान। भारतीय विद्रोह के कारण सर सैयद अहमद खान। शूद्रों की खोज जाति भेद का उच्छेद अछूत डॉक्टर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। कौन शूद्रों की खोज जाति भेद का उच्छेद अछूत कौन और कैसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। शूद्रों की खोज जाति भेद का उच्छेद अछूत कौन और कैसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। नोट राजा राम मोहन राय को भारतीय पत्रिका का अग्रदूत कहा जाता है। अठारह सौ इक्कीस ईस्वी में उन्होंने बंगाली साप्ताहिक संवाद कौमुदी को अठारह सौ बाईस ईस्वी में फारसी में मिरातुल अखबार प्रारंभ किए। राजा राम मोहन राय को भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत कहा जाता है। अठारह सौ इक्कीस ईस्वी में उन्होंने बंगाली साप्ताहिक संवाद कौमुदी और अठारह सौ बाईस ईस्वी में फारसी में मिरातुल अखबार प्रारंभ किए। भारत के महान शहीद, भारत के महान शहीद खुदीराम बोस 1908 के में सेशन जज किंग्सफोर्ड किंग्सफोर्ड की गाड़ी पर बम फेंकने के कारण बेनी रेलवे स्टेशन पर गिरफ्तार हुए। ग्यारह सजा ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ आठ को फांसी दे दी गई। खुदीराम बोस 1908 में सेशन जज किंग्सफोर्ड की गाड़ी पर बम फेंकने के कारण बेनी रेलवे स्टेशन पर गिरफ्तार हुए। ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ आठ को फांसी दे दी गई।
राजेंद्र लाहिरी दक्षिणेश्वर बमकांड तथा काकोरी डाक डाक गाड़ी डकैती कांड के सिलसिले में गिरफ्तार हुए। सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी को गोंडा की जेल में उन्हें इन्हें फांसी दे दी गई। राजेंद्र लाहिरी दक्षिणेश्वर बमकांड तथा काकोरी डाक गाड़ी डाक गाड़ी डकैती कांड के सिलसिले में गिरफ्तार हुए। सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को गोंडा के जेल में उन्हें फांसी दे दी गई। राम प्रसाद बिस्मिल राम प्रसाद बिस्मिल मैनपुरी षड्यंत्र व काकोरी कांड का योजनाकार इसी कांड में बंदी बनाया गया। सजा 19 दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को गोरखपुर जेल में फांसी दे दी गई। राम प्रसाद बिस्मिल मैनपुरी षड्यंत्र एवं काकोरी कांड का योजनाकार इसी कांड में बंदी बनाया गया। उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को गोरखपुर जेल में फांसी दे दी गई। अशफाक उल्ला खां उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी को काकोरी डाक गाड़ी डकैती केस के अभियोग में बंदी बनाया गया। उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को फैजाबाद जेल में फांसी दे दी गई। अशफाक उल्ला खान उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस को काकोरी डाक गाड़ी डकैती केस के अभियोग में बंदी बनाया गया। उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को फैजाबाद जेल में फांसी दे दी गई। उधम सिंह उधम सिंह तेरह मार्च उन्नीस सौ चालीस को सर माइकल ओडायर को कैक्सटन हॉल लंदन में गोली मारकर गोली मारने के कारण गिरफ्तार हुए। इकतीस जुलाई उन्नीस सौ चालीस को पेंटन विलेज जेल में फांसी दे दी गई। उधम सिंह तेरह मार्च उन्नीस सौ चालीस को सर माइकल ओडायर को कैक्सटन हॉल लंदन में गोली मारने के कारण गिरफ्तार हुए। इकतीस जुलाई उन्नीस सौ चालीस को पेंटन विलेज जेल में फांसी दे दी गई। भगत सिंह सॉन्डर्स की हत्या तथा आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय विधानसभा जो आज लोकसभा है, में बम फेंकने के सिलसिले में गिरफ्तारी। सॉन्डर्स और सजा हुआ। सॉन्डर्स की हत्या के, के केस में मौत की सजा हुई तथा तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को फांसी पर चढ़कर शहीद हो गए। भगत सिंह सॉन्डर्स की हत्या तथा आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को केंद्रीय विधानसभा जो आज लोकसभा है जो में बम फेंकने के सिलसिले में गिरफ्तारी और सॉन्डर्स की हत्या के केस में मौत की सजा हुई तथा तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को फांसी पर चढ़कर शहीद हो गए। सुखदेव सॉन्डर्स की हत्या के केस में मौत की सजा हुई। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को गिरफ्तार हुए। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को भगत सिंह के साथ फांसी दे दी गई। सुखदेव सॉन्डर्स की हत्या की केस में मौत की सजा हुई। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को गिरफ्तार हुए। तेईस मार्च सजा तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को भगत सिंह के साथ फांसी दे दी गई। राजगुरु सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को सॉन्डर्स हत्या में भाग लेने के कारण तीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को पूना में एक मोटर गैराज में गिरफ्तार हुए। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को केंद्रीय जेल लाहौर में भगत सिंह और सुखदेव के साथ फांसी दे दी गई। राजगुरु सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को सॉन्डर्स की हत्या में भाग लेने के कारण तीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को पूना में एक मोटर गैराज में गिरफ्तार हुए। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को केंद्रीय जेल लाहौर में भगत सिंह और सुखदेव को फांसी दे दी गई।
आगे है बटुकेश्वर दत्त। बटुकेश्वर दत्त भगत सिंह के साथ केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने के आरोप में गिरफ्तार हुए। इन्हें आजीवन कारावास का दंड मिला। बटुकेश्वर दत्त भगत सिंह के साथ केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने के आरोप में गिरफ्तार हुए। इन्हें आजीवन कारावास का दंड मिला। चंद्रशेखर आजाद काकोरी डाक गाड़ी डकैती केस के मुख्य अभियुक्त व अंग्रेजी सरकार ने इन्हें जिंदा व मुर्दा पकड़ने के, के लिए तीस हजार रुपया पुरस्कार की घोषणा की। तेईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस इकतीस को अल्फ्रेड पार्क इलाहाबाद में शहीद हुए। चंद्रशेखर आजाद काकोरी डाक गाड़ी डकैती केस के मुख्य अभियुक्त व अंग्रेजी सरकार ने इन्हें जिंदा या मुर्दा पकड़ने के लिए तीस हजार रुपये पुरस्कार की घोषणा की। तेईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस को अल्फ्रेड पार्क इलाहाबाद में शहीद हुए। फिर है दोस्तों नाम संबंधित घटना राजा आ, मास्टर अमीचंद दिल्ली षड्यंत्र केस के प्रमुख क्रांतिकारी अमीचंद फरवरी 1914 ईस्वी में वायसराय लॉर्ड हार्डिंग की हत्या के आरोप में आ, करने के आरोप में बंदी बनाए गए। 8 मई 1915 को चार साथियों के साथ इन्हें फांसी दे दी गई। मास्टर अमीचंद दिल्ली षड्यंत्र के प्रमुख क्रांतिकारी अमीचंद फरवरी 1914 ईस्वी में वायसराय लॉर्ड हार्डिंग की हत्या करने के आरोप में बंदी बनाए गए। 8 मई 1915 ईस्वी को चार साथियों के साथ इन्हें फांसी दे दी गई। अवध बिहारी बोस दिल्ली षड्यंत्र केस के लाहौर बम कांड के आरोप में फरवरी 1914 ईस्वी में इन्हें बंदी बनाया गया। सजा 8 मई 1915 को फांसी दे दी गई। अवध बिहारी बोस दिल्ली षड्यंत्र केस के एवं लाहौर बम कांड के आरोप में फरवरी 1914 ईस्वी में इन्हें बंदी बनाया गया। 8 मई 1915 ईस्वी को फांसी दे दी गई। दामोदर चापेकर 22 जून अठारह सौ संतानवे ईस्वी को प्लेग कमिश्नर रैंड एंड और लेफ्टिनेंट एयर्स की हत्या के सिलसिले में अपने भाइयों के साथ गिरफ्तार हुए। 18 अप्रैल अठारह सौ अंठानवे ईस्वी को फांसी के तख्ते पर चढ़कर शहीद हो गए। इन, इनके भाई बालकृष्ण चापेकर को 12 मई अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी तथा वासुदेव चापेकर को 8 मई अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी को फांसी पर लटका दिया गया। दामोदर चापेकर 22 जून अठारह सौ संतानवे ईस्वी को प्लेग कमिश्नर रैंड और लेफ्टिनेंट एयरस्ट की हत्या के सिलसिले में अपने भाइयों के साथ गिरफ्तार हुए। 18 अप्रैल अठारह सौ अंठानवे ईस्वी को फांसी के तख्ते पर चढ़कर शहीद हो गए। इनके भाई बालकृष्ण चापेकर को 12 मई अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी तथा वासुदेव चापेकर को 8 मई अठारह सौ निन्यानवे को फांसी पर लटका दिया गया। नोट पढ़ लेते हैं दोस्तों, रैंड और एयर्स की हत्या यूरोपियों की प्रथम राजनीतिक हत्या थी। रैंड एवं एयर्स की हत्या यूरोपियों की प्रथम राजनीतिक हत्या थी। मदन लाल ढींगरा एक जुलाई उन्नीस सौ नौ को colonel William Curzon Wyllie India office में राजनीतिक सहायक की हत्या करने के कारण गिरफ्तार हुए। सोलह अगस्त उन्नीस सौ नौ को ईस्वी को फांसी इन्हें फांसी पर चढ़ा दिया गया। मदन लाल ढींगरा एक जुलाई उन्नीस सौ नौ को में colonel William Curzon Wyllie Young India office में राजनीतिक सहायक की हत्या करने के कारण गिरफ्तार हुए। सोलह अगस्त उन्नीस सौ नौ को इन्हें को, को इन्हें फांसी पर चढ़ा दिया गया।
वासुदेव बलवंत फड़के एक सशस्त्र सेना बनाकर ब्रिटिश सरकार का विरोध करने के कारण 21 जुलाई अठारह सौ उन्यासी ईस्वी को गिरफ्तार हुए। और काला इनके सजा काला पानी की सजा के सिलसिले में अदन में आमरण अनशन करके 17 फरवरी अठारह सौ तिरासी ईस्वी को प्राण त्याग दिए। वासुदेव बलवंत फड़के एक सशस्त्र सेना बनाकर ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार के विरोध का विरोध करने के कारण 21 जुलाई अठारह सौ उन्यासी ईस्वी को गिरफ्तार हुए। काला पानी की सजा के सिलसिले में अदन में आमरण अनशन करके 17 फरवरी अठारह सौ तिरासी ईस्वी को प्राण त्याग दिए। करतार सिंह सराभा गदर पार्टी के सक्रिय कार्यकर्ता और लाहौर सैनिक षड्यंत्र के नेता की हैसियत से गिरफ्तार किए गए। 16 नवंबर 1915 को फांसी के तख्ते पर झूलते हुए शहीद हो गए। करतार सिंह सराभा गदर पार्टी के सक्रिय कार्यकर्ता तथा लाहौर सैनिक षड्यंत्र के नेता की हैसियत से गिरफ्तार किए गए। 16 नवंबर 1915 ईस्वी को फांसी के तख्ते पर झूलते हुए शहीद हो गए। अनंत अनंत कान्हारे नासिक के जैक्सन हत्याकांड के प्रमुख अभियुक्त होने के कारण बंदी बनाए गए। 19 अप्रैल 1910 को इन्हें फांसी दे दी गई। अनंत कन्हारे नासिक के जैक्सन हत्याकांड के प्रमुख अभियुक्त होने के कारण बंदी बनाए गए। 19 अप्रैल 1910 ईस्वी को इन्हें फांसी दे दी गई। सुभाष चंद्र बोस 21 अक्टूबर 1943 को सिंगापुर में आज़ाद आज़ाद भारत के अस्थायी सरकार की स्थापना की घोषणा की तथा जापानी सेना की सहायता से अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह पर अधिकार करते हुए उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में भारतीय सीमा के इम्फाल क्षेत्र में प्रवेश किया। सजा 18 अगस्त 1945 ईस्वी को वायुयान दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो गई, परंतु इस दुर्घटना को अभी तक प्रमाणिक नहीं माना गया है। सुभाष चंद्र बोस 21 अक्टूबर 1943 ईस्वी को सिंगापुर में आज़ाद भारत की अस्थायी सरकार की स्थापना की घोषणा की तथा जापानी सेना की सहायता से अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह पर अधिकार करते हुए उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में भारतीय सीमा में इम्फाल क्षेत्र में प्रवेश किया। सजा 18 अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को वायुयान दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो गई, परंतु इस दुर्घटना को अभी तक प्रमाणिक नहीं माना गया है। विष्णु गणेश पिंगल, विष्णु गणेश पिंगल तेईस मार्च उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को विस्फोट बम, बमों के साथ गिरफ्तार किए कर लिए गए। सत्रह नवंबर उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को इन्हें फांसी दे दी गई। विष्णु विष्णु गणेश पिंगल, विष्णु विष्णु गणेश पिंगल तेईस मार्च उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को विस्फोट बमों के साथ गिरफ्तार किए गए। सत्रह नवंबर उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को इन्हें फांसी दे दी गई। ब्रजकिशोर चक्रवर्ती, ब्रजकिशोर चक्रवर्ती मिदनापुर के जिला मजिस्ट्रेट बर्ज पर गोली गोली चलाने के आरोप में 2 सितंबर उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को गिरफ्तार कर लिए गए। 26 अक्टूबर उन्नीस सौ चौंतीस को फांसी पर इन्हें लटका दिया गया। ब्रजकिशोर चक्रवर्ती मिदनापुर के जिला मजिस्ट्रेट जिला मजिस्ट्रेट बर्ज पर गोली चलाने के आरोप पर 2 दिसंबर उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को गिरफ्तार कर लिए गए। 26 अक्टूबर उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को फांसी पर इन्हें लटका दिया गया।
कुशाल कुंवर कुशाल कुंवर 9 अक्टूबर उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को ब्रिटिश सैनिक गाड़ी को पटरी से उतारने के संदेह में गिरफ्तार हुए। कुशाल कुंवर 9 अक्टूबर उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को ब्रिटिश सैनिक गाड़ी को पटरी से उतारने के संदेह में गिरफ्तार हुए। सजा 16 जून उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी को इन्हें फांसी दे दी गई। कुशाल कुंवर 9 अक्टूबर उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को ब्रिटिश सैनिक गाड़ी को पटरी से उतारने के संदेह में गिरफ्तार हुए। 16 जून उन्नीस सौ तैंतालीस को इन्हें फांसी दे दी गई। असित भट्टाचार्य असित भट्टाचार्य तेरह मार्च उन्नीस सौ तैंतीस को हबीबगंज में हुई डाक डकैती तथा हत्या के अन्य मामले के मामले के सिलसिले में गिरफ्तार किए गए। दो जुलाई उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को सिलहट जेल में इन्हें फांसी दे दी गई। असित भट्टाचार्य तेरह मार्च उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को हबीबगंज में हुई डाक डकैती तथा हत्या के अन्य मामले के सिलसिले में गिरफ्तार किए गए। दो जुलाई उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को सिलहट जेल में इन्हें फांसी दे दी गई। जगन्नाथ शिंदे हरकिशन सोलापुर थाने पर हुए हमले के का अभियोग लगाकर इन्हें बंदी बनाया गया। तो बारह जनवरी उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को इसको फांसी दे दी गई। जगन्नाथ शिंदे जगन्नाथ शिंदे सोलारपुर थाने पर हुए हमले का अभियोग लगाकर इन्हें बंदी बनाया गया। बारह जनवरी उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को इन्हें फांसी दे दी गई। जगन्नाथ शिंदे सोलारपुर थाने पर हुए हमले का अभियोग बनाकर इन्हें बंदी बनाया गया और बारह जनवरी उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को इन्हें फांसी दे दी गई। फिर हरकिशन हरकिशन तेईस हरकिशन तेईस दिसंबर उन्नीस सौ तीस ईस्वी को बंगा, पंजाब के गवर्नर पर गोली चलाने के आरोप में गिरफ्तार हुए। नौ जून उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को इन्हें फांसी दे दी गई। हरकिशन तेईस सितंबर तेईस दिसंबर उन्नीस सौ तीस ईस्वी को पंजाब के गवर्नर पर गोली चलाने के आरोप आरोप में गिरफ्तार हुए। नौ जून उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को इन्हें फांसी दे दी गई। सूर्य सेन मास्टर दा अठारह अप्रैल उन्नीस सौ तीस ईस्वी में चटगांव स्थित ब्रिटिश शास्त्रागार पर आक्रमण में भाग लेने के कारण गिरफ्तार हुए। बारह जनवरी उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को इन्हें फांसी पर लटका दिया गया। सूर्य सेन मास्टर दा अठारह अप्रैल उन्नीस सौ तीस ईस्वी में चटगांव स्थित ब्रिटिश शास्त्रागार पर आक्रमण में भाग लेने के कारण गिरफ्तार हुए। बारह जनवरी उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को इन्हें फांसी पर लटका दिया गया। लाला लाजपत राय साइमन कमीशन का विरोध करने पर पुलिस के द्वारा पार्श्विक लाठी प्रहारों के शिकार हुए। लाठी प्रहार के कारण सत्रह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को उनका देहांत हो गया। लाला लाजपत राय साइमन कमीशन का विरोध करने पर पुलिस के द्वारा पार्श्विक लाठी के प्रहारों का शिकार हुए। लाठी प्रहार के कारण सत्रह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को उनका देहांत हो गया। कांग्रेस अधिवेशन कब और कहाँ? कांग्रेस अधिवेशन कब और कहाँ? तो पहला कांग्रेस अधिवेशन अठारह सौ पचासी ईस्वी में बम्बई में हुआ और इसके अध्यक्ष थे उमेश चंद्र बनर्जी। पहला कांग्रेस अधिवेशन अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुआ, स्थान बम्बई था और इसके अध्यक्ष थे उमेश चंद्र बनर्जी। विशेष बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया। पहला अधिवेशन अठारह सौ पचासी ईस्वी, स्थान बम्बई, अध्यक्ष उमेश चंद्र बनर्जी, बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया। दूसरा अधिवेशन अठारह सौ छियासी ईस्वी कलकत्ता, अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी। दूसरा अधिवेशन अठारह सौ छियासी ईस्वी कलकत्ता, दादा भाई नौरोजी। तीसरा अधिवेशन अठारह सौ सतासी ईस्वी मद्रास, बदरुद्दीन तैयब जी प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष इसके विशेष थे।
तीसरा अधिवेशन अठारह सौ सतासी ईस्वी मद्रास में, इसके अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। चौथा अधिवेशन अठारह सौ अठासी ईस्वी इलाहाबाद, जॉर्ज यूल विशेष प्रथम अध्यक्ष, प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष। चौथा अठारह सौ अठासी ईस्वी इलाहाबाद जॉर्ज यूल विशेष प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष। पांचवा अध्यक्ष अठारह सौ नवासी ईस्वी बम्बई सर विलियम वेटरबर्न वेडरबर्न। पांचवा अठारह सौ नवासी ईस्वी बम्बई सर विलियम वेडरबर्न। छठा अधिवेशन अठारह सौ नब्बे ईस्वी कलकत्ता सर फिरोज शाह मेहता। छठा अधिवेशन अठारह सौ नब्बे ईस्वी कलकत्ता सर फिरोज शाह मेहता। सातवां अधिवेशन अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी, सातवां अधिवेशन अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी नागपुर पी आनंद चार्लू। सातवां अधिवेशन अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी नागपुर पी आनंद चार्लू। आठवां अधिवेशन अठारह सौ बिरानवे ईस्वी इलाहाबाद उमेश चंद्र बनर्जी। आठवां अधिवेशन अठारह सौ बिरानवे ईस्वी इलाहाबाद उमेश चंद्र बनर्जी। नौवां अधिवेशन अठारह सौ तिरानवे ईस्वी लाहौर दादा भाई नौरोजी। नौवां अधिवेशन अठारह सौ तिरानवे ईस्वी लाहौर दादा भाई नौरोजी। दसवां अधिवेशन अठारह सौ चौरानवे ईस्वी Madras Alfred Webb Webb British संसद के एक आयरिश सदस्य थे। दसवां अधिवेशन अठारह सौ चौरानवे ईस्वी Madras Alfred Webb Webb British संसद के एक आयरिश सदस्य थे। ग्यारहवां अधिवेशन अठारह सौ पंचानवे ईस्वी पूना सुरेंद्र नाथ बनर्जी। दसवां अधिवेशन अठारह सौ पंचानवे ईस्वी वर्ष अध्यक्ष स्थान पूना सुरेंद्र नाथ बनर्जी इसके अध्यक्ष थे। बारहवां अधिवेशन अठारह सौ छियानवे ईस्वी कोलकाता रहीमतुल्ला सयानी पहली पहली बार वंदे मातरम गाया गया। बारहवां अधिवेशन अठारह सौ छियानवे ईस्वी कलकत्ता रहीमतुल्ला सयानी पहली बार वंदे मातरम गाया गया। अधिवेशन वर्ष स्थान अध्यक्ष। तेरहवां अधिवेशन अठारह सौ संतानवे ईस्वी अमरावती सी शंकरन नायर। तेरहवां अधिवेशन अठारह सौ संतानवे ईस्वी अमरावती सी शंकरन नायर। चौदहवां अधिवेशन अठारह सौ अंठानवे ईस्वी मद्रास आनंद मोहन दास। चौदहवां अधिवेशन अठारह सौ अंठानवे ईस्वी मद्रास आनंद मोहन दास। पंद्रहवां अधिवेशन अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी लखनऊ रामचरण राम रमेश चंद्र दत्त। पंद्रहवां अधिवेशन अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी लखनऊ रमेश चंद्र दत्त। सोलहवां अधिवेशन उन्नीस सौ ईस्वी लाहौर एन जी चंद्र चंद्रावकर चंद्रावरकर। सोलहवां अधिवेशन उन्नीस सौ लाहौर एन जी चंद्रावरकर। सत्रहवां अधिवेशन उन्नीस सौ एक कलकत्ता दिनशा इदुलजी वाचा। सत्रहवां अधिवेशन उन्नीस सौ एक कलकत्ता दिनशा इदुलजी वाचा। अठारहवां अधिवेशन उन्नीस सौ दो ईस्वी अहमदाबाद सुरेंद्र नाथ बनर्जी। अठारहवां अधिवेशन उन्नीस सौ दो ईस्वी अहमदाबाद सुरेंद्र नाथ बनर्जी। उन्नीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ तीन ईस्वी मद्रास लालमोहन घोष। उन्नीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ तीन ईस्वी मद्रास लालमोहन घोष। बीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ चार ईस्वी बम्बई सर हेनरी कॉटन। बीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ चार ईस्वी बम्बई सर हेनरी कॉटन।
इक्कीसवां अधिवेशन 1905 ईस्वी और गोपाल कृष्ण गोखले स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन का अनुमोदन। इक्कीसवां अधिवेशन 1905 ईस्वी बनारस, गोपाल कृष्ण गोखले स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन का अनुमोदन। बाईस, बाईसवां बाईसवां उन्नीस सौ छः ईस्वी कलकत्ता, दादा भाई नौरोजी पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग। बाईसवां अधिवेशन उन्नीस सौ छः ईस्वी कलकत्ता में हुआ था, दादा भाई नौरोजी थे अध्यक्ष और पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग हुआ। तेईसवां अधिवेशन उन्नीस सौ सात सूरत, डॉक्टर रास बिहारी घोष और इस कांग्रेस का प्रथम विभाजन। तेईसवां अधिवेशन उन्नीस सौ सात ईस्वी सूरत में डॉक्टर रास बिहारी घोष और अंग्रेज कांग्रेस का प्रथम विभाजन। फिर है तेईसवां तेईसवां उन्नीस सौ आठ ईस्वी मद्रास, डॉक्टर रास बिहारी घोष कांग्रेस का निर्माण। तेईसवां उन्नीस सौ आठ ईस्वी मद्रास, डॉक्टर रास बिहारी घोष कांग्रेस कांग्रेस संविधान का निर्माण। चौबीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ नौ लाहौर, मदन पंडित मदन मोहन मालवीय। चौबीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ नौ लाहौर, पंडित मदन मोहन मालवीय। पच्चीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ दस ईस्वी इलाहाबाद, विलियम वेडर वेडरबर्न। पच्चीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ दस ईस्वी इलाहाबाद, विलियम वेडरबर्न। छब्बीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी कलकत्ता, पंडित शिव बिशन नारायण धर पहली बार जनगण मन गाया गया। छब्बीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी कलकत्ता, पंडित बिशन बिशन नारायण धर पहली बार जनगण मन गाया गया। सत्ताईसवां अधिवेशन उन्नीस सौ बारह ईस्वी बांकीपुर आर एन माधोलकर। सत्ताईसवां अधिवेशन उन्नीस सौ बारह ईस्वी बांकीपुर डॉक्टर आर एन माधोलकर उन्नीस सौ बारह ईस्वी। अट्ठाईसवां अधिवेशन उन्नीस सौ तेरह ईस्वी कराची नवाब सैयद मोहम्मद बहादुर। अट्ठाईसवां अधिवेशन उन्नीस सौ तेरह तेरह ईस्वी कराची नवाब सैयद मोहम्मद बहादुर। उनतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ चौदह ईस्वी मद्रास भूपेंद्र नाथ बसु। उनतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ चौदह ईस्वी मद्रास भूपेंद्र नाथ बसु। तीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी बम्बई सर सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा। तीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ पंद्रह बम्बई सर सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा लॉर्ड वेलिंगटन ने भाग लिया। इकतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ सोलह ईस्वी लखनऊ अंबिका चरण मजूमदार मुस्लिम लीग से समझौता। इकतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ सोलह ईस्वी लखनऊ अंबिका चरण मजूमदार मुस्लिम लीग से समझौता। बत्तीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी कलकत्ता श्रीमती एनी बेसेंट प्रथम महिला अध्यक्ष। बत्तीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी कलकत्ता श्रीमती एनी बेसेंट प्रथम महिला अध्यक्ष। विशेष अधिवेशन उन्नीस सौ अठारह ईस्वी बम्बई हसन इमाम कांग्रेस का दूसरा विभाजन। विशेष अधिवेशन उन्नीस सौ अठारह ईस्वी बम्बई हसन इमाम कांग्रेस का दूसरा विभाजन। तैंतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ अठारह ईस्वी दिल्ली पंडित मदन मोहन मालवीय। तैंतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ अठारह ईस्वी दिल्ली पंडित मदन मोहन मालवीय। चौंतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ उन्नीस अमृतसर पंडित पंडित मोतीलाल नेहरू। चौंतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी अमृतसर पंडित मोतीलाल नेहरू। विशेष अधिवेशन उन्नीस सौ बीस ईस्वी कलकत्ता लाला लाजपत राय कांग्रेस संविधान में परिवर्तन। विशेष अधिवेशन उन्नीस सौ बीस ईस्वी कलकत्ता लाला लाजपत राय कांग्रेस संविधान में परिवर्तन।
पैंतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ बीस नागपुर सी वी राधव राघवाचार्यर। पैंतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ बीस नागपुर सी वी राघवाचार्यर। छत्तीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ इकतीस अहमदाबाद हकीम अजमल खान। छत्तीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी अहमदाबाद हकीम अजमल खान। सैंतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ बाईस गया देशबंधु चितरंजन दास। सैंतीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ बाईस गया देशबंधु चितरंजन दास। अड़तीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ तेईस काकीनाडा मौलाना मोहम्मद अली। अड़तीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ तेईस काकीनाडा मौलाना मोहम्मद अली। विशेष अधिवेशन उन्नीस सौ तेईस दिल्ली अबुल कलाम आज़ाद सबसे युवा अध्यक्ष। विशेष अधिवेशन उन्नीस सौ तेईस दिल्ली अबुल कलाम सबसे अबुल कलाम आज़ाद सबसे युवा अध्यक्ष। उनचालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ चौबीस बेलगाम महात्मा गांधी। उनचालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ चौबीस बेलगाम महात्मा गांधी। चालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ पच्चीस कानपुर श्रीमती सरोजिनी नायडू प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष। चालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ पच्चीस कानपुर श्रीमती सरोजिनी नायडू प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष। इकतालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी गुवाहाटी श्री श्रीनिवास आयगर सदस्यों हेतु खादी वस्त्र अनिवार्य। इकतालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी गुवाहाटी एस श्रीनिवास आयगर सदस्यों हेतु खादी वस्त्र अनिवार्य। बयालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी मद्रास डॉक्टर एन एम अंसारी पूर्ण स्वाधीनता की मांग। बयालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी Madras doctor M A Ansari पूर्ण स्वाधीनता की मांग। अधिवेशन वर्ष और स्थान अध्यक्ष विशेष। तैतालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी कलकत्ता पंडित मोतीलाल नेहरू। तैतालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी कलकत्ता पंडित मोतीलाल नेहरू। चौवालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी लाहौर पंडित जे एल जवाहरलाल नेहरू पूर्ण स्वराज की मांग। चौवालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी लाहौर पंडित जवाहरलाल नेहरू पूर्ण स्वराज की मांग। पैंतालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी कराची सरदार वल्लभ भाई पटेल मौलिक अधिकार का प्रस्ताव पारित। पैंतालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी कराची सरदार वल्लभ भाई पटेल मौलिक अधिकार प्रस्ताव का पारित। छियालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ बत्तीस दिल्ली अमृत रणछोड़ दास सेठ। छियालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी दिल्ली अमृत रणछोड़ दास सेठ। सैंतालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ तैंतीस कलकत्ता श्रीमती नेल्ली सेनगुप्ता। सैंतालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी कलकत्ता श्रीमती नेल्ली सेनगुप्ता। अड़तालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ चौंतीस बम्बई डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अड़तालीसवां अधिवेशन उन्नीस सौ चौंतीस बम्बई डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उनचासवां अधिवेशन उन्नीस सौ छत्तीस लखनऊ पंडित जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस पार्लियामेंट बोर्ड की स्थापना। उनचासवां अधिवेशन उन्नीस सौ छत्तीस लखनऊ पंडित जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस पार्लियामेंट बोर्ड की स्थापना। पचासवां अधिवेशन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी फैजपुर पंडित जवाहरलाल नेहरू गांव में आयोजित प्रथम अधिवेशन। पचासवां अधिवेशन उन्नीस सौ सत्ताईस सैंतीस ईस्वी फैजपुर पंडित जवाहरलाल नेहरू गांव में आयोजित प्रथम अधिवेशन। इक्यावनवां अधिवेशन उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी हरिपुरा गुजरात सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष।
इक्यावनवां अधिवेशन उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी हरिपुरा, गुजरात, सुभाष चंद्र बोस। बावनवां अधिवेशन उन्नीस सौ उनचालीस त्रिपुरी, सुभाष चंद्र बोस। बावनवां अधिवेशन उन्नीस सौ उनचालीस त्रिपुरी, सुभाष चंद्र बोस। तिरपनवां अधिवेशन उन्नीस सौ चालीस रामगढ़, अबुल कलाम आज़ाद। तिरपनवां अधिवेशन उन्नीस सौ चालीस ईस्वी रामगढ़, अबुल कलाम आज़ाद। चौवनवां अधिवेशन उन्नीस सौ छियालीस मेरठ, आचार्य जे बी कृपलानी, आज़ादी के समय अध्यक्ष। चौवनवां अधिवेशन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी मेरठ, आचार्य जे बी कृपलानी, आज़ादी के समय अध्यक्ष। पचपनवां अधिवेशन उन्नीस सौ अड़तालीस जयपुर, पी पट्टाभी सीतारमैया। पचपनवां अधिवेशन उन्नीस सौ अड़तालीस जयपुर, बी पट्टाभी सीतारमैया। छप्पनवां अधिवेशन उन्नीस सौ पचास नासिक, पुरुषोत्तम दास टंडन। छप्पनवां अधिवेशन उन्नीस सौ पचास नासिक, पुरुषोत्तम दास टंडन। इस अधिवेशन इस अधिवेशन नरमपंथी एवं गरमपंथी में मतभेद उभरा। नरमपंथी रास बिहारी घोष को और एवं गरमपंथी लाला लाजपत राय को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाना चाहते थे, लेकिन अंत में दादा भाई नौरोजी को अध्यक्ष बनाया गया। इस अधिवेशन नरमपंथी एवं गरमपंथी में मतभेद उभरा। नरमपंथी रास बिहारी घोष को एवं गरमपंथी लाला लाजपत राय को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाना चाहते थे, लेकिन अंत में दादा भाई नौरोजी को अध्यक्ष बनाया गया। 1907 के इस अधिवेशन में 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में पास कराए गए प्रस्ताव और स्वदेशी बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा और स्वशासन को लेकर मतभेद हो गए, जिसके कारण कांग्रेस का विभाजन हो गया तथा यह नरम दल और गरम दल में बट गया। फलस्वरूप सूरत अधिवेशन की कार्रवाई पूरी नहीं हो सकी, इसलिए तेईसवें अधिवेशन को मद्रास में पुनः आयोजित किया गया। 1907 के इस अधिवेशन में 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में पास कराए गए प्रस्ताव स्वदेशी बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा और स्वशासन को लेकर मतभेद हो गए, जिसके कारण कांग्रेस का विभाजन हो गया तथा यह नरम दल और गरम दल में बट गया। फलस्वरूप सूरत अधिवेशन की कार्यवाही पूरी नहीं हो सकी, इसलिए तेईसवें अधिवेशन को मद्रास में पुनः आयोजित किया गया। इस अधिवेशन में ह्यूम को कांग्रेस का पिता कहा गया। इस अधिवेशन में ह्यूम को कांग्रेस का पिता कहा गया। मदन मोहन मालवीय ने लखनऊ समझौता का विरोध किया था। इसी अधिवेशन में मुस्लिम लीग की पृथक निर्वाचन के मांग को स्वीकार कर लिया गया। मदन मोहन मालवीय ने लखनऊ समझौता का विरोध किया था। इसी अधिवेशन में मुस्लिम लीग की पृथक निर्वाचन की मांग को स्वीकार कर लिया गया। सर्वप्रथम मौलिक अधिकार की मांग की गई। सर्वप्रथम मौलिक अधिकार की मांग की गई। सर्वप्रथम मौलिक अधिकारों की मांग की गई। इस अधिवेशन में हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में इस्तेमाल किया गया। इस अधिवेशन में हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में इस्तेमाल किया गया। कराची अधिवेशन में गांधी जी ने कहा था, गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद हमेशा जिंदा रहेगा। कराची अधिवेशन में गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद हमेशा जिंदा रहेगा। सुभाष चंद्र बोस ने अपनी कार्यकारिणी के गठन के प्रश्न पर गांधी जी विवाद हो जाने के कारण त्यागपत्र दे दिया तो तब राजेंद्र प्रसाद को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया। सुभाष चंद्र बोस ने अपनी कार्यकारिणी के गठन के प्रश्न पर गांधी जी विवाद हो जाने के कारण त्यागपत्र दे दिया, तब राजेंद्र प्रसाद को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया।
कांग्रेस अधिवेशन से संबंधित कुछ अन्य तथ्य। कांग्रेस अधिवेशन से संबंधित कुछ अन्य तथ्य। पहली बार महिलाओं ने कांग्रेस के अठारह सौ नवासी के बम्बई अधिवेशन में भाग लिया। पहली बार महिलाओं ने कांग्रेस अठारह सौ नवासी के बम्बई अधिवेशन में भाग लिया। प्रथम महिला जिसने कांग्रेस अधिवेशन को संबोधित किया, कादम्बिनी गांगुली, कलकत्ता अठारह सौ नब्बे ईस्वी। प्रथम महिला जिसने कांग्रेस अधिवेशन को संबोधित किया, कादम्बिनी गांगुली, कलकत्ता अठारह सौ नब्बे ईस्वी। कांग्रेस के कांग्रेस अध्यक्ष जॉर्ज यूल इलाहाबाद अठारह सौ अठासी ईस्वी, जॉर्ज यूल इलाहाबाद अठारह सौ अठासी ईस्वी, विलियम वेडरबर्न अठारह सौ नवासी ईस्वी एवं इलाहाबाद उन्नीस सौ दस ईस्वी। विलियम वेडरबर्न अठारह सौ नवासी ईस्वी में इलाहाबाद उन्नीस सौ दस ईस्वी। अल्फ्रेड वेब मद्रास अठारह सौ चौरानवे ईस्वी। अल्फ्रेड वेब मद्रास अठारह सौ चौरानवे ईस्वी। हेनरी कॉटन बम्बई उन्नीस सौ चार ईस्वी। हेनरी कॉटन बम्बई उन्नीस सौ चार ईस्वी। उन्नीस सौ पैंतीस में कांग्रेस का कोई अधिवेशन नहीं हुआ। उन्नीस सौ पैंतीस में कांग्रेस का कोई अधिवेशन नहीं हुआ। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में दिल्ली में हुई विशेष अधिवेशन के अध्यक्ष थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उन्नीस सौ सैंतालीस में दिल्ली में हुए हुई विशेष अधिवेशन के अध्यक्ष थे। भारतीय प्रेस का विकास, भारतीय प्रेस का विकास। सबसे पहला है बंगाल गजट, संस्थापक थे जेम्स अगस्तम हिक्की, वर्ष सत्रह सौ अस्सी ईस्वी, स्थान कलकत्ता, विशेष बिंदु भारत का प्रथम समाचार पत्र। प्रथम समाचार पत्र बंगाल गजट था, जेम्स अगस्टस हिक्की था, सत्रह सौ अस्सी ईस्वी, स्थापना स्थान कलकत्ता, भारत का प्रथम समाचार पत्र। दूसरा इंडिया गजट और इसका वर्ष सत्रह सौ सतासी ईस्वी, स्थान कलकत्ता। इंडिया गजट सत्रह सौ सतासी ईस्वी, कलकत्ता। मद्रास कुरियर, मद्रास कुरियर सत्रह सौ चौरासी ईस्वी, मद्रास, मद्रास से प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र। मद्रास कुरियर सत्रह सौ चौरासी ईस्वी, मद्रास, मद्रास से प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र। बॉम्बे हेराल्ड, बॉम्बे हेराल्ड सत्रह सौ नवासी ईस्वी, बम्बई, बम्बई मुंबई से प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र। बॉम्बे हेराल्ड सत्रह सौ नवासी ईस्वी, बम्बई, बम्बई हेराल्ड सत्रह सौ नवासी ईस्वी, बम्बई, बम्बई मुंबई से प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र। दिग्दर्शन अठारह सौ अठारह ईस्वी, कलकत्ता, प्रथम, प्रथम बंगला मासिक। दिग्दर्शन अठारह सौ अठारह ईस्वी, कलकत्ता, प्रथम बंगला मासिक। समाचार दर्पण विलियम कैरी, विलियम कैरी अठारह सौ अठारह ईस्वी, कलकत्ता, प्रथम बंगला साप्ताहिक समाचार पत्र। समाचार दर्पण विलियम कैरी अठारह सौ अठारह ईस्वी, कलकत्ता, प्रथम बंगला साप्ताहिक समाचार पत्र। फिर है मिरात उल अखबार राजा राम मोहन राय अठारह सौ बाईस ईस्वी, कलकत्ता, प्रथम फारसी पत्रिका। मिरात उल अखबार राजा राम मोहन राय अठारह सौ बाईस ईस्वी, कलकत्ता, प्रथम फारसी पत्रिका। आम ए जहानुमा एक अंग्रेजी फर्म अठारह सौ बाईस ईस्वी, कलकत्ता, उर्दू में प्रथम समाचार पत्र। जाम ए जहानुमा एक अंग्रेजी फर्म अठारह सौ बाईस ईस्वी, कलकत्ता, उर्दू में प्रथम समाचार पत्र। बंगदूत राजा राम मोहन राय, द्वारकानाथ टैगोर एवं अन्य अठारह सौ बाईस ईस्वी, कलकत्ता, चार भाषाओं अंग्रेजी, बंगला, हिंदी और तथा फारसी में साप्ताहिक। बंगदूत राम मोहन राय, द्वारकानाथ टैगोर एवं अन्य अठारह सौ बाईस ईस्वी, कलकत्ता, चार भाषाओं अंग्रेजी, बंगला, हिंदी और फारसी में साप्ताहिक।
उदंत मार्तंड जुगल किशोर शुक्ल अठारह सौ छब्बीस ईस्वी कलकत्ता, दिल्ली का प्रथम समाचार पत्र। इसका प्रकाशन एक साप्ताहिक पत्र के रूप में शुरू हुआ था। उदंत मार्तंड जुगल किशोर शुक्ल अठारह सौ छब्बीस ईस्वी कलकत्ता हिंदी का प्रथम समाचार पत्र। इसका प्रकाशन एक साप्ताहिक पत्र के रूप में शुरू हुआ था। बॉम्बे समाचार 1830 ईस्वी बम्बई गुजराती में प्रथम समाचार पत्र। बॉम्बे समाचार 1830 ईस्वी बम्बई गुजराती में प्रथम समाचार पत्र। बॉम्बे टाइम्स अठारह सौ अड़तीस ईस्वी बम्बई अठारह सौ इकसठ ईस्वी में यह टाइम्स ऑफ इंडिया बना। बॉम्बे टाइम्स अठारह सौ अड़तीस ईस्वी बम्बई या अठारह सौ इकसठ ईस्वी में यह टाइम्स ऑफ इंडिया बना। रस्त गोफ्तार रस्त गोफ्तार दादा भाई नौरोजी अठारह सौ इक्यावन ईस्वी बम्बई एक गुजराती पाक्षिक। रफ्त गोफ्तार दादा भाई नौरोजी अठारह सौ इक्यावन ईस्वी बम्बई एक गुजराती पाक्षिक। हिंदू पैट्रियट गिरीश चंद्र घोष गिरीश चंद्र घोष बाद में हरीशचंद्र मुखर्जी इसके मालिक एवं संपादक बने अठारह सौ तिरपन ईस्वी कलकत्ता। गिरीश हिंदू पैट्रियट गिरीश चंद्र घोष बाद में हरीशचंद्र मुखर्जी इसके मालिक एवं संपादक बने अठारह सौ तिरपन ईस्वी कलकत्ता। फिर है सोम प्रकाश सोम प्रकाश द्वारकानाथ विद्याभूषण अठारह सौ अंठावन ईस्वी कलकत्ता प्रथम बंगला समाचार पत्र जो राजनीति से जुड़ा। सोम प्रकाश प्रथम द्वारकानाथ विभूष विद्याभूषण अठारह सौ अंठावन ईस्वी कलकत्ता प्रथम बंगला समाचार पत्र जो राजनीति से जुड़ा। इंडियन मिरर द्वारकानाथ टैगोर अठारह सौ बासठ ईस्वी कलकत्ता। इंडियन मिरर द्वारकानाथ टैगोर अठारह सौ बासठ ईस्वी कलकत्ता। बंगाली अठा गिरीश चंद्र घोष अठारह सौ बासठ ईस्वी कलकत्ता। बंगाली गिरीश चंद्र घोष अठारह सौ बासठ ईस्वी कोलकाता। नेशनल पेपर द्वारकानाथ टैगोर अठारह सौ पैंसठ ईस्वी कलकत्ता। नेशनल पेपर द्वारकानाथ टैगोर अठारह सौ पैंसठ ईस्वी कोलकाता। मद्रास सेल अठारह सौ अड़सठ ईस्वी मद्रास भारत में प्रथम सांध्य समाचार पत्र। मद्रास मेल सॉरी मद्रास मेल अठारह सौ अड़सठ ईस्वी मद्रास भारत में प्रथम सांध्य समाचार पत्र। अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष अठारह सौ अड़सठ ईस्वी कलकत्ता बंगला समाचार पत्र। अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष अठारह सौ अड़सठ ईस्वी कलकत्ता बंगला समाचार पत्र। बंग दर्शन बंकिम चंद्र चटर्जी अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी कलकत्ता एक बंगला मासिक। बंग दर्शन बंकिम चंद्र चटर्जी अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी कलकत्ता एक बंगला मासिक। स्टेट्समैन रॉबर्ट नाइट अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी कलकत्ता भारतीय प्रेस द्वारा बेयर्ड ऑफ इंडिया कहे जाते थे। स्टेट्समैन रॉबर्ट नाइट अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी कलकत्ता भारतीय प्रेस द्वारा बेयर्ड ऑफ इंडिया कहे जाते थे। हिंदू जी एस अय्यर एवं वीर वीरराध्यवाचारी अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी मद्रास। हिंदू जी एस अय्यर एवं वीरवाद्यवाचारी अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी मद्रास। ट्रिब्यून दयाल सिंह मजीठिया अठारह सौ इक्यासी ईस्वी लाहौर। ट्रिब्यून दयाल सिंह मजीठिया अठारह सौ इक्यासी ईस्वी लाहौर। केसरी एवं मराठा बाल बाल गंगाधर तिलक अठारह सौ इक्यासी ईस्वी बम्बई। केसरी मराठा दैनिक मराठा अंग्रेजी साप्ताहिक। केसरी एवं मराठा बाल गंगाधर तिलक अठारह सौ इक्यासी ईस्वी बम्बई। केसरी मराठा दैनिक मराठा अंग्रेजी साप्ताहिक। स्वदेश मित्रम जी एस अय्यर मद्रास। स्वदेश मित्रम जी एस अय्यर मद्रास।
बंगाल गजट ने गवर्नर जनरल, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश और कंपनी के कर्मचारियों के दोषों को बहुत स्पष्ट रूप से प्रकाशित करना प्रारंभ किया, जिसके कारण सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में समाचार पत्र को बंद करा दिया गया। बंगाल गजट ने गवर्नर जनरल, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों और कंपनी के कर्मचारियों के दोषों को बहुत स्पष्ट रूप से प्रकाशित करना प्रारंभ किया, जिसके कारण सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में इस समाचार पत्र को बंद करा दिया गया। बंगला समाचार पत्र के रूप में शुरू, लेकिन वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में अंग्रेजी समाचार पत्र बन गया। बंगला समाचार पत्र के रूप में शुरू, लेकिन वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में अंग्रेजी समाचार पत्र बन गया। तिलक के संपादक बनने के पूर्व अगर का अगरकर तथा केलकर द्वारा केसरी एवं मराठा का संपादन किया गया था। तिलक के संपादक बनने के पूर्व अगरकर एवं तथा केलकर द्वारा केसरी एवं मराठा का संपादन किया जाता था। भारत में सर्वप्रथम प्रेस की स्थापना पंद्रह सौ पचास में पुर्तगालियों ने की। पंद्रह सौ संतावन ईस्वी में गोवा के ईसाई पादरियों के द्वारा प्रथम पुस्तक प्रकाशित की गई थी। भारत में सर्वप्रथम प्रेस की स्थापना पंद्रह सौ पचास ईस्वी में पुर्तगालियों ने की और पंद्रह सौ संतावन ईस्वी में गोवा के ईसाई पादरियों के द्वारा प्रथम पुस्तक प्रकाशित की गई। अठारह सौ तिरासी ईस्वी में सुरेंद्र नाथ बनर्जी देश के ऐसे प्रथम पत्रकार बने जिन्हें कारावास की सजा दी गई। अठारह सौ तिरासी ईस्वी में सुरेंद्र नाथ बनर्जी देश के ऐसे प्रथम पत्रकार बने जिन्हें कारावास की सजा दी गई। ब्रिटिश कालीन आयोग, ब्रिटिश कालीन आयोग और समितियां। इनाम आयोग अठारह सौ बावन ईस्वी, अध्यक्ष इनाम गवर्नर जनरल डलहौजी, उद्देश्य भूमि संबंधित विवेचना। इनाम आयोग अठारह सौ बावन ईस्वी, अध्यक्ष इनाम डलहौजी, भूमि संबंधित विवेचना। दुर्भिक्ष आयोग अठारह सौ अस्सी ईस्वी, रिचर्ड स्ट्रेची लिटन, अकाल निवारण हेतु विचार। दुर्भिक्ष आयोग अठारह सौ अस्सी ईस्वी, रिचर्ड स्ट्रेची लिटन, इसके गवर्नर जनरल वायसराय थे, अकाल निवारण हेतु विचार। हंटर आयोग अठारह सौ बेरासी ईस्वी, विलियम हंटर रिपन इसके अध्यक्ष गवर्नर जनरल थे, शिक्षा का विकास। हंटर आयोग अठारह सौ बेरासी ईस्वी, विलियम हंटर इसके रिपन इसके गवर्नर जनरल वायसराय थे, शिक्षा का विकास। एचिनसन आयोग अठारह सौ छियासी ईस्वी, चार्ल्स एचिनसन डफरिन इसके जो गवर्नर जनरल वायसराय थे, नागरिक सेवा में भारतीयों की संख्या में वृद्धि के विचार। एचिनसन आयोग अठारह सौ छियासी ईस्वी, चार्ल्स एचिनसन डफरिन इसके गवर्नर जनरल वायसराय थे, नागरिक सेवा में भारतीयों की संख्या में वृद्धि का विचार। हफीम आयोग अठारह सौ तिरानवे ईस्वी, हफीम आयोग अठारह सौ तिरानवे ईस्वी, लैंसडाउन हफीम सेवन को रोकने हेतु। हफीम आयोग अठारह सौ तिरानवे ईस्वी, लैंसडाउन हफीम सेवन को रोकने हेतु। हर्सेल समिति अठारह सौ तिरानवे ईस्वी, हर्सेल लैंसडाउन टकसाल संबंधी सुझाव। हर्सेल समिति अठारह सौ तिरानवे ईस्वी, हर्सेल लैंसडाउन और टकसाल संबंधी सुझाव। दुर्भिक्ष आयोग अठारह सौ अंठानवे ईस्वी, जेम्स लॉयल एल्गिन प्रथम दुर्भिक्ष आयोग की रिपोर्ट पर विचार।
दुर्भिक्ष आयोग अठारह सौ अंठानवे ईस्वी जेम्स लॉयल एल्गिन प्रथम दुर्भिक्ष आयोग की रिपोर्ट पर विचार। दुर्भिक्ष आयोग उन्नीस सौ एक ईस्वी एंथनी मैकडोनाल्ड इसके गवर्नर जनरल कर्जन थे। द्वितीय दुर्भिक्ष आयोग की रिपोर्ट पर सुझाव। दुर्भिक्ष आयोग उन्नीस सौ एक ईस्वी एंथनी मैकडोनाल्ड कर्जन द्वितीय दुर्भिक्ष आयोग की रिपोर्ट पर सुझाव। सिंचाई आयोग उन्नीस सौ एक ईस्वी वॉल्विन स्कॉट कर्जन इसके गवर्नर जनरल वायसराय थे। सिंचाई में सुधार हेतु वित्तीय विचार। विश्वविद्यालय आयोग उन्नीस सौ दो ईस्वी थॉमस रैले और गवर्नर जनरल इसके कर्जन थे। और भारतीय विश्वविद्यालय पर की, की स्थिति पर विचार। विश्वविद्यालय उन्नीस सौ दो विश्वविद्यालय आयोग उन्नीस सौ दो ईस्वी थॉमस रैले कर्जन इस समय गवर्नर जनरल थे और भारतीय विश्वविद्यालय पर, पर की स्थिति पर विचार। फ्रेजर आयोग उन्नीस सौ दो ईस्वी फ्रेजर कर्जन इसके गवर्नर जनरल वायसराय थे। पुलिस की कार्य पद्धति पर विचार। फिर दोस्तों हम लोग देखेंगे आयोग वर्ष अध्यक्ष गवर्नर जनरल उद्देश्य। इस्लिंगटन आयोग, इस्लिंगटन आयोग उन्नीस सौ बारह ईस्वी इस्लिंगटन इसके अध्यक्ष थे। हार्डिंग जिसके गवर्नर जनरल वायसराय थे। उद्देश्य नागरिक सेवा में भारतीयों की हिस्सेदारी पर विचार। इस्लिंगटन आयोग उन्नीस सौ बारह ईस्वी इस्लिंगटन इसके गवर्नर जनरल हार्डिंग्स थे। नागरिक सेवा में भारतीयों की हिस्सेदारी पर विचार। मैक मैक मैकलेगन समिति उन्नीस सौ चौदह ईस्वी मैकलेगन हार्डिंग्स सरकारी वित्तीय अवस्था संबंधित सुझाव। मैक मैकलेगन समिति उन्नीस सौ चौदह ईस्वी मैकलेगन हार्डिंग्स सरकारी वित्तीय अवस्था से संबंधित सुझाव। कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग, कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी माइकल रो सेडलर चेम्सफोर्ड कलकत्ता विश्वविद्यालय में दोषों की जांच। कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग सेडलर आयोग उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी माइकल सेडलर चेम्सफोर्ड कलकत्ता विश्वविद्यालय में दोषों की जांच। भारतीय छटनी समिति, भारतीय छटनी समिति उन्नीस सौ तेईस ईस्वी लॉर्ड इंच कैप रीडिंग शिक्षा संबंधित विचार हेतु। भारतीय छटनी समिति उन्नीस सौ तेईस ईस्वी लॉर्ड इंच कैप रीडिंग शिक्षा संबंधित विचार हेतु। ली आयोग उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी लॉर्ड ली रीडिंग लोक सेवा आयोग की गठन की अनुशंसा उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में गठन। ली आयोग उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी लॉर्ड ली रीडिंग लोक सेवा आयोग की गठन की अनुशंसा उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में गठन। सैंडहर्स्ट समिति उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी एंड्रयू स्किन रीडिंग भारतीय सेना का भारतीयकरण पर विचार। सैंडहर्स्ट समिति उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी एंड्रयू स्किन रीडिंग भारतीय सेना पर भारतीयकरण पर विचार। बटलर समिति उन्नीस सौ सत्ताईस हाँ, बट हरकोर्ट बटलर इरविन देशी राज्यों व सर, अंग्रेजी सरकार के संबंधों पर विचार। बटलर समिति उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी हरकोर्ट बटलर इरविन देशी राज्यों व अंग्रेजी सरकार के संबंधों पर विचार। साइमन आयोग उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी जॉन साइमन इरविन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी के अधिनियमों की समीक्षा हेतु। साइमन आयोग उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी जॉन साइमन इरविन उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी के अधिनियम हेतु की समीक्षा की समीक्षा हेतु। लिनलिथगो आयोग उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी लिनलिथगो इरविन कृषि संबंधी समस्याओं पर विचार। लिनलिथगो आयोग उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी लिनलिथगो इरविन और अध्यक्ष कृषि संबंधित समस्याओं पर विचार। व्हिटले आयोग उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी जे व्हिटले इरविन श्रमिकों पर श्रमिकों की स्थिति पर विचार।
लिनलिथगो आयोग उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी, लिनलिथगो इसके अध्यक्ष थे, इरविन वायसराय जनरल थे, कृषि संबंधी समस्याओं पर विचार। व्हिटले आयोग उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी, जे एच व्हिटले इरविन श्रमिकों की स्थिति, स्थिति पर विचार। व्हिटले आयोग उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी, जे एच व्हिटले इरविन श्रमिकों की स्थिति पर विचार। लिंडसे आयोग उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी, लिंडसे इरविन भारत में मिशनरी शिक्षा के विकास हेतु। लिंडसे आयोग उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी, लिंडसे इरविन भारत में मिशनरी शिक्षा के विकास हेतु। भारतीय वैधानिक आयोग उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी, फिलिप हर्टोग इरविन भारत की शिक्षा शिक्षा की स्थिति की समीक्षा करने हेतु। भारतीय वैधानिक आयोग उन्नीस सौ उनतीस, फिलिप हर्टोग इरविन शिक्षा की स्थिति की समीक्षा करने हेतु। सप्रू समिति उन्नीस सौ चौंतीस, तेज बहादुर सप्रू विलिंगटन बेरोजगारी की समस्या की समीक्षा हेतु। सप्रू समिति उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी, तेज बहादुर सप्रू विलिंगटन बेरोजगारी की समस्या की समीक्षा हेतु। भारतीय परिसीमन समिति उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी, लॉरी हैमंड विलिंगटन निर्वाचन के क्षेत्र की अवस्था हेतु। भारतीय परिसीमन समिति उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी, लॉरी हैमंड विलिंगटन निर्वाचन क्षेत्रों की अवस्था हेतु। राष्ट्रीय योजना समिति उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी, जवाहरलाल नेहरू लिनलिथगो आर्थिक योजना। राष्ट्रीय योजना समिति उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी, जवाहरलाल नेहरू लिनलिथगो आर्थिक योजना। क्रिप्स आयोग उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी, स्टेफोर्ड क्रिप्स लिनलिथगो भारत के राजनीतिक गतिरोध दूर करने हेतु। क्रिप्स आयोग उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी, स्टेफोर्ड क्रिप्स लिनलिथगो भारत के राजनीतिक गतिरोध को दूर करने हेतु। कैबिनेट आयोग उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी, पैथिक लॉरेंस वेवेल भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित करने पर विचार हेतु। कैबिनेट आयोग उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी, पैथिक लॉरेंस वेवेल भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित करने पर विचार हेतु। दुर्भिक्ष जांच आयोग उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी, सर चार्ल्स वुड वेवेल बंगाल के अकाल के कारणों पर विचार हेतु। दुर्भिक्ष जांच आयोग उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी, sir Charles sir Charles Wood Wavell Bengal के अकाल के जांच के कारणों पर विचार हेतु। सार्जेंट आयोग उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी, जॉन सार्जेंट वेवेल शिक्षा के विकास हेतु। सार्जेंट आयोग उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी, जॉन सार्जेंट वेवेल शिक्षा के विकास हेतु। उपाधि प्राप्तकर्ता एवं दाता। उपाधि प्राप्तकर्ता एवं दाता। गुरुदेव की उपाधि प्राप्तकर्ता रविंद्रनाथ टैगोर और दाता थे महात्मा गांधी। गुरुदेव की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर, दाता थे महात्मा गांधी। महात्मा गांधी, महात्मा की उपाधि महात्मा गांधी प्राप्त करता थे, देने वाले रविंद्रनाथ टैगोर। महात्मा की उपाधि महात्मा गांधी को दिया गया, रविंद्रनाथ टैगोर देने वाले। नेताजी सुभाष चंद्र बोस को दिया गया और देने वाले एडोल्फ हिटलर थे। नेताजी की उपाधि सुभाष चंद्र बोस को दिया गया, एडोल्फ हिटलर इसको देने वाले थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल को दिया गया, बारदोली की महिलाओं महिलाएं दी थी। सरदार वल्लभ भाई पटेल को दिया गया, बारदोली की महिलाएं दी थी। देशरत्न देशरत्न आजाद शत्रु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को दिया गया, महात्मा गांधी देने वाले थे। देशरत्न आजाद शत्रु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दिए थे, महात्मा गांधी देने वाले थे। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना महात्मा गांधी दिए थे। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना महात्मा गांधी दिए थे। देश नायक डॉक्टर सुभाष चंद्र बोस रविन्द्रनाथ टैगोर दिए थे। देश नायक सुभाष चंद्र बोस रविन्द्रनाथ टैगोर दिए थे। विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद को दिया गया महाराजा खेतरी।
राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को दिया गया सुभाष चंद्र बोस दिए थे। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को दिया गया सुभाष चंद्र बोस दिए थे। राजा राजा राम मोहन राय को दिया गया अकबर द्वितीय दिए थे। राजा राजा राम मोहन राय मोहन राय को दिया गया था अकबर द्वितीय दिए थे। भारत की ऐतिहासिक लड़ाइयाँ, भारत की ऐतिहासिक लड़ाइयाँ। प्रथम युद्ध वर्ष ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी पृथ्वीराज ने मोहम्मद गौरी को हराया। सॉरी, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी पृथ्वीराज ने मोहम्मद गौरी को हराया। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी पृथ्वीराज ने मोहम्मद गौरी को हराया। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को हराया। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को हराया। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी मोहम्मद गौरी ने जयचंद को हराया। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी मोहम्मद गौरी ने जयचंद को हराया। पानीपत की पहली लड़ाई पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया। पानीपत की पहली लड़ाई पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया। खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी बाबर ने राणा सांगा को हराया। खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी बाबर ने राणा सांगा को हराया। चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी बाबर ने मेदिनी राय को हराया। चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी बाबर ने मेदिनी राय को हराया। घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी बाबर ने अफगानों को हराया। घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी बाबर ने अफगानों को हराया। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी शेरशाह ने हुमायूं को हराया। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी शेरशाह ने हुमायूं को हराया। कन्नौज का युद्ध पंद्रह सौ चालीस ईस्वी शेरशाह ने हुमायूं को हराया। कन्नौज का युद्ध पंद्रह सौ चालीस ईस्वी शेरशाह ने हुमायूं को हराया। पानीपत की दूसरी लड़ाई पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी अकबर ने हेमू को हराया। पानीपत की दूसरी लड़ाई पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी अकबर ने हेमू को हराया। तालीकोट तालीकोट का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी विजयनगर साम्राज्य का पतन। तालीकोट का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी विजयनगर साम्राज्य का पतन। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी अकबर ने महाराणा प्रताप को हराया। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी अकबर ने महाराणा प्रताप को हराया। पलासी का युद्ध सत्रह सौ संतावन ईस्वी अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला को हराया। पलासी का युद्ध सत्रह सौ संतावन ईस्वी अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला को हराया। वांडीवास का युद्ध सत्रह सौ साठ ईस्वी फ्रांसीसियों की पराजय। वांडीवास का युद्ध सत्रह सौ साठ ईस्वी फ्रांसीसियों की पराजय। पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ ईस्वी अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया। पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ ईस्वी अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी अंग्रेजों ने मीर कासिम को हराया। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी अंग्रेजों ने मीर कासिम को हराया। रुहेला का युद्ध सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी, रुहेला का युद्ध सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी। खुर्दा का युद्ध सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी निजाम की पराजय। खुर्दा का युद्ध सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी निजाम की पराजय। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन ईस्वी। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन ईस्वी। भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ ईस्वी। भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ ईस्वी। प्रथम पाक भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी। प्रथम भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी। द्वितीय भारत पाक युद्ध सत्रह सौ उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी। द्वितीय भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी। प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह व द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनचालीस उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ।
प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनचालीस उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ। प्रमुख राजवंश संस्थापक तथा राजधानी हर्यक वंश बिंबिसार संस्थापक राजधानी राजगिरी। हर्यक वंश संस्थापक बिंबिसार राजधानी राजगिरी। शिशुनाग वंश शिशुनाग संस्थापक थे, वैशाली इसकी राजधानी थी। शिशुनाग वंश संस्थापक शिशुनाग थे, वैशाली इसकी राजधानी थी। नंद वंश महापद्मनंद पाटलिपुत्र राजधानी थी। नंद वंश राजवंश संस्थापक महापद्मनंद पाटलिपुत्र राजधानी थी। मौर्य वंश चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त संस्थापक थे, पाटलिपुत्र राजधानी थी। मौर्य वंश चंद्रगुप्त संस्थापक थे, पाटलिपुत्र राजधानी थी। शुंग वंश पुष्यमित्र शुंग संस्थापक थे, पाटलिपुत्र राजधानी थी। शुंग वंश पुष्यमित्र शुंग संस्थापक थे, पाटलिपुत्र राजधानी थी। कण्व वंश वासुदेव संस्थापक थे, पाटलिपुत्र राजधानी थी। कण्व वंश वासुदेव संस्थापक थे, पाटलिपुत्र राजधानी थी। सातवाहन वंश सिमुक संस्थापक थे और प्रतिष्ठान राजधानी थी। सातवाहन वंश सिमुक सिमुक संस्थापक थे और प्रतिष्ठान इसकी राजधानी थी। कुषाण वंश कुजुल कडफिसेस पुरुषपुर इसकी राजधानी थी। कुषाण वंश कुजुल कुजल कटफिसेस इसके राज संस्थापक थे, पुरुषपुर राजधानी थी। गुप्त वंश श्रीगुप्त इसके संस्थापक थे, पाटलिपुत्र राजधानी थी। गुप्त वंश श्रीगुप्त इसके संस्थापक थे, पाटलिपुत्र राजधानी थी। वाकाटक वंश विंध्य शक्ति इसकी राजधानी संस्थापक थे और राजधानी के बारे में पता नहीं। हून वंश तोरमान इसके संस्थापक थे, सियालकोट इसकी राजधानी थी। हून वंश तोरमान तोरमान इसके संस्थापक थे, सियालकोट इसकी राजधानी थी। वर्धन वंश पुष्यभूति इसके संस्थापक थे, थानेश्वर या कन्नौज इसकी राजधानी थी। वर्धन वंश पुष्यभूति इसके संस्थापक थे और थानेश्वर या कन्नौज इसकी राजधानी थे। पांड्य वंश नेडियोन इसके संस्थापक थे, मदुरई इसकी राजधानी थी। चोल वंश विजयालय इसके राजधानी थी, तंजौर सॉरी विजयालय इसके संस्थापक थे, तंजौर राजधानी थी। चोल वंश विजयालय इसके संस्थापक थे, तंजौर इसकी राजधानी थी। पल्लव वंश सिंहवर्मन चतुर्थ इसके संस्थापक थे, कांचीपुरम सॉरी हाँ कांचीपुरम इसके राजधानी थी। पल्लव वंश सिंहवर्मन चतुर्थ इसके संस्थापक थे, कांचीपुरम इसकी राजधानी थी। फिर से मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ दोस्तों, प्रमुख राजवंश हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार थे और राजधानी राजगिरी थी। शिशुनाग वंश के संस्थापक शिशुनाग थे, वैशाली इसकी राजधानी थी। नंद वंश के संस्थापक महापद्मनंद थे, पाटलिपुत्र इसकी राजधानी थी। मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त थे, इसकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। शुंग वंश के संस्थापक पुष्यमित्र शुंग थे, पाटलिपुत्र इसकी राजधानी थी। कण्व वंश के संस्थापक वासुदेव थे, पाटलिपुत्र इसकी राजधानी थी। सातवाहन वंश के संस्थापक सिमुक थे, प्रतिष्ठान इसकी राजधानी थी। कुषाण वंश कुजल कडफिसेस इसका संस्थापक थे, पुरुषपुर इसकी राजधानी थी। गुप्त वंश श्रीगुप्त इसके संस्थापक थे, पाटलिपुत्र इसकी राजधानी थी। वाकाटक वंश विंध्य शक्ति इसकी संस्थापक थे, इसकी राजधानी के बारे में पता नहीं। हून वंश इसके तोरमान इसके संस्थापक थे, सियालकोट इसकी राजधानी थी। हून वंश तोरमान इसके संस्थापक थे, सियालकोट राजधानी थी। वर्धन वंश पुष्यभूति इसके संस्थापक थे, थानेश्वर या कन्नौज इसकी राजधानी थी। वर्धन वंश पुष्यभूति इसके संस्थापक थे, थानेश्वर या कन्नौज इसकी राजधानी थी। पांड्य वंश नेडियोन इसके संस्थापक थे, मदुरई इसकी राजधानी थी। पांड्य वंश नेडियोन इसके संस्थापक थे और मदुरई इसकी राजधानी थी। चोल वंश विजयालय इसकी विजयालय चोल वंश विजयालय इसके संस्थापक थे, तंजौर इसकी राजधानी थी। चोल वंश विजयालय इसके संस्थापक थे, तंजौर इसकी राजधानी थी। पल्लव वंश सिंहवर्मन चतुर्थ इसके संस्थापक थे, कांचीपुरम राजधानी थी। पल्लव वंश सिंहवर्मन चतुर्थ इसके संस्थापक थे, कांचीपुरम राजधानी थी। राजवंश संस्थापक राजधानी राष्ट्रकूट वंश दंती दुर्ग संस्थापक थे, मान्यखेट राजधानी थे। राष्ट्रकूट वंश दंती दुर्ग संस्थापक थे, मान्यखेट राजधानी थे। चालुक्य कल्याणी तैलप सेकेंड इसके संस्थापक थे, मान्यखेट कल्याण इसकी राजधानी थी। चालुक्य कल्याणी चालुक्य कल्याणी तैलप तैलप सेकेंड इसके संस्थापक थे, मान्यखेट या कल्याण राजधानी थी। चालुक्य बादामी जयसिंह प्रथम इसके संस्थापक थे, वातापी राजधानी थी। चालुक्य बादामी जयसिंह प्रथम इसके संस्थापक थे, वातापी राजधानी थी। चालुक्य बेंगी विष्णुवर्धन इसके संस्थापक थे, बेंगी इसकी राजधानी थी। चालुक्य बेंगी विष्णुवर्धन इसके संस्थापक थे, वेंगी राजधानी थे। होयसल वंश विष्णुवर्धन इसके संस्थापक थे, द्वार समुद्र इसकी राजधानी थी। होयसल वंश विष्णुवर्धन इसके संस्थापक थे, द्वार समुद्र इसकी राजधानी थी। यादव वंश विल्लभ पांच इसके संस्थापक थे और देवगिरी इसकी राजधानी थी। यादव वंश विल्लभ फिफ्थ इसके संस्थापक थे, देवगिरी इसकी राजधानी थी। कदम्ब वंश मयूर शर्मन इसके संस्थापक थे, वनवासी इसकी राजधानी थी। मयूर कदम्ब वंश मयूर शर्मन इसके संस्थापक थे, वनवासी इसकी राजधानी थी। काकतीय वंश बीटा प्रथम इसकी संस्थापक थे, अमरकोंड इसकी राजधानी थी। काकतीय वंश बीटा प्रथम इसके संस्थापक थे, अमरकोंड राजधानी थी। गंग वंश ब्रजहस्त पंचम इसके संस्थापक थे, कुवलाल व तलकाड इसकी राजधानी थी। गंग वंश ब्रजहस्त पंचम इसके संस्थापक थे, कुवलाल व तलकाड इसकी राजधानी थी। पाल वंश गोपाल इसके संस्थापक थे, मुंगेर राजधानी थी। पाल वंश गोपाल इसके संस्थापक थे, मुंगेर इसकी राजधानी थी। पाल वंश गोपाल इसकी संस्थापक थे, मुंगेर इसकी राजधानी थी। सेन वंश सामंत सेन इसके संस्थापक थे, लखनौती इसकी राजधानी थी। सेन वंश सामंत सेन इसके संस्थापक थे, लखनौती इसकी राजधानी थी। कारकोट वंश दुर्लभ वर्धन इसके संस्थापक थे। कारकोट वंश दुर्लभ वर्धन इसके दुर, कारकोट वंश दुर्लभ वर्धन इसके संस्थापक थे। उत्पल वंश अवंती वर्मन इसके संस्थापक थे। उत्पल वंश अवंती वर्मन इसके संस्थापक थे। लोहार वंश संग्राम राज इसके संस्थापक थे। लोहार वंश संग्राम राज इसके संस्थापक थे। वर्मन वंश कामरूप पुष्यवर्मन प्राग ज्योतिषपुर पुष्य वर्मन वंश कामरूप पुष्यवर्मन इसके संस्थापक थे। प्राग प्राग ज्योतिषपुर इसकी राजधानी थी। गुर्जर प्रतिहार वंश नागभट प्रथम इसके संस्थापक थे। कन्नौज इसकी राजधानी थी। गुर्जर प्रतिहार वंश नागभट इसके प्रथम नागभट प्रथम इसके संस्थापक थे। कन्नौज राजधानी थी। गहड़वाल वंश चंद्रदेव इसके संस्थापक थे। कन्नौज इसकी राजधानी थी। गहड़वाल वंश चंद्रदेव इसके संस्थापक थे। चंद्रदेव इसके संस्थापक थे। कन्नौज इसकी राजधानी थी। चौहान वंश वासुदेव इसके संस्थापक थे। अजमेर इसकी राजधानी थी। चौहान वंश वासुदेव इसके संस्थापक थे। अजमेर इसकी राजधानी थी। परमार वंश उपेंद्र इसके संस्थापक थे। धारा नगरी इसकी राजधानी थी। परमार वंश उपेंद्र इसके संस्थापक थे। धारा नगरी इसकी राजधानी थी। चंदेल वंश नन्नू इसके संस्थापक थे। खजुराहो महोबा इसकी राजधानी थी। चंदेल वंश नन्नू किसके संस्थापक थे? खजुराहो महोबा इसकी राजधानी थी।
सोलंकी वंश मूल राज इसके संस्थापक थे अनहिलवाड़ इसके राजधानी थी। सोलंकी वंश मूल राज इसके संस्थापक थे अनहिलवाड़ इसके संस्था रा, राजधानी थी। कलचुरी वंश को, कोक्कल इसके संस्थापक थे त्रिपुरी इसकी राजधानी थी। कलचुरी वंश कोक्कल इसके संस्थापक थे त्रिपुरी इसकी राजधानी थी। गुलाम वंश कुतुबुद्दीन ऐबक इसके संस्थापक थे दिल्ली इसकी राजधानी थी। गुलाम वंश कुतुबुद्दीन ऐबक इसकी राजधानी थी। कुतुबुद्दीन ऐबक इसके संस्थापक थे दिल्ली इसकी राजधानी थी। खिलजी वंश जलालुद्दीन खिलजी इसके संस्थापक थे दिल्ली इसकी राजधानी थी। खिलजी वंश जलालुद्दीन खिलजी इसके संस्थापक थे दिल्ली इसकी राजधानी थी। तुगलक वंश गयासुद्दीन तुगलक इसके संस्थापक थे दिल्ली राजधानी थी। तुगलक वंश गयासुद्दीन तुगलक इसके संस्थापक थे दिल्ली राजधानी थी। सैयद वंश खिंज खां इसके संस्थापक थे दिल्ली राजधानी थी। सैयद वंश खिंज खां इसकी राजधानी थी दिल्ली इसके सॉरी खिंज खां संस्थापक थे दिल्ली राजधानी थी। लोधी वंश बहलोल लोधी संस्थापक थे दिल्ली राजधानी थी। लोधी वंश बहलोल लोधी इसके संस्थापक थे दिल्ली राजधानी थी। संगम वंश हरिहर एवं बुक्का इसके संस्थापक थे विजयनगर राजधानी थी। संगम वंश हरिहर एवं बुक्का इसके संस्थापक थे विजयनगर राजधानी थी। सालुव वंश नरसिंह इसके संस्थापक थे विजयनगर राजधानी थी। सालुम वंश नरसिंह इसके संस्थापक थे विजयनगर इसकी राजधानी थी। तुलुव वंश वीर नरसिंह इसके संस्थापक थे विजयनगर राजधानी थी। तुलुव वंश वीर नरसिंह इसके संस्थापक थे विजयनगर राजधानी थी। आरवीडु वंश तिरुमल इसके संस्थापक थे पेनुकोंडा इसके तिरुमल इसके संस्थापक थे पेनुकोंडा इसकी राजधानी थी। आरवीडु वंश तिरुमल इसके संस्थापक थे और पेनुकोंडा इसकी राजधानी थी। बहमनी वंश हसन गंगू इसके संस्थापक थे गुलबर्गा बीदर इसके इसकी राजधानी थी। बहमनी वंश हसन गंगू इसके संस्थापक थे गुलबर्गा बीदर इसकी राजधानी थी। आदिल शाही वंश आदिल शाह बीजापुर आदिल शाह इसके संस्थापक थे बीजापुर इसकी राजधानी थी। आदिल शाही वंश आदिल शाह इसके संस्थापक थे बीजापुर इसकी राजधानी थी। निजाम शाही मलिक अहमद अहमदनगर इसकी राजधानी थी। निजाम शाही वंश मलिक अहमद इसके संस्थापक थे अहमदनगर इसकी राजधानी थी। इमाद शाही वंश फतेह उल्लाह इमाद शाह इसके संस्थापक थे बरार इसकी राजधानी थी। इमाद शाही वंश फतेह उल्लाह इमाद शाह बरार इसकी राजधानी थी। कुतुब शाही वंश कुली कुतुब शाह गोलकुंडा इसकी राजधानी थी। कुतुब शाही वंश कुली कुतुब शाह इसके संस्थापक थे गोलकुंडा इसकी राजधानी थी। बरीद शाही वंश अमीर अली बरीद इसके संस्थापक थे बीदर इसकी राजधानी थी। बरीद शाही वंश अमीर अली अमीर अली बरीद इसके संस्थापक थे बीदर इसकी राजधानी थी। सरकी वंश सरकी वंश मलिक सरवर इसके संस्थापक थे जौनपुर इसकी राजधानी थी। सरकी वंश मलिक सरवर इसके संस्थापक थे जौनपुर इसकी राजधानी थी। मुगल वंश बाबर इसके संस्थापक थे दिल्ली आगरा इसकी राजधानी थी। मुगल वंश बाबर इसके संस्थापक थे दिल्ली आगरा इसकी राजधानी थी। भोसले वंश शिवाजी इसके संस्थापक थे रायगढ़ इसकी राजधानी थी। भोसले वंश शिवाजी इसके संस्थापक थे रायगढ़ इसकी राजधानी थी। हैदराबाद के स्वतंत्र राज्य निजाम उल मुल्क हैदराबाद। हैदराबाद के स्वतंत्र राज्य निजाम उल मुल्क इसके संस्थापक थे हैदराबाद इसकी राजधानी थी। सामाजिक सुधार अधिनियम।
शिशु वध प्रतिबंध John governor general John सो सोर वेलेजली वर्ष अठारह सौ सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच ईस्वी शिशु हत्या पर प्रतिबंध। शिशु वध प्रतिबंध सर जॉन सोर वेलेजली सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच ईस्वी शिशु हत्या पर प्रतिबंध। सती प्रथा प्रतिबंध लॉर्ड विलियम बेंटिंक अठारह सौ उनतीस ईस्वी सती प्रथा पर पूर्ण प्रतिबंध। सती प्रथा प्रतिबंध लॉर्ड विलियम बेंटिंक अठारह सौ उनतीस ईस्वी सती प्रथा पर पूर्ण प्रतिबंध। दास प्रथा पर प्रतिबंध एलन बलो एलन बड़ो अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी अठारह सौ तैंतीस के चार्टर अधिनियम द्वारा अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में दासता को प्रतिबंधित कर दिया गया। दास प्रथा पर प्रतिबंध एलन बरो अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी अठारह सौ तैंतीस के चार्टर अधिनियम द्वारा अठारह सौ तैंतालीस में दासता को प्रतिबंधित कर दिया गया। हिंदू विधवा पुनर्विवाह लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ छप्पन ईस्वी विधवा विवाह की अनुमति। हिंदू विवाह हिंदू विधवा पुनर्विवाह लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ छप्पन ईस्वी विधवा विवाह की अनुमति। नेटिव मैरिज एक्ट नॉर्थ ब्रुक अठारह सौ बहत्तर ईस्वी अंतर्जातीय विवाह। Native marriage act Northbrook अठारह सौ बहत्तर ईस्वी अंतर्जातीय अंतर्जातीय विवाह। अधिनियम गवर्नर जनरल और वर्ष विषय। Age of consent act Lansdowne governor general थे वर्ष अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी विषय लड़की के लिए विवाह की आयु बारह वर्ष निर्धारित। Age of consent act consent act Lansdowne governor general थे वर्ष अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में आया लड़की के लिए विवाह की आयु बारह वर्ष निर्धारित। Sharda act governor general governor general Irwin थे वर्ष उन्नीस सौ तीस ईस्वी में लाएगा लाएगा। विषय था विवाह के लिए लड़की को न्यूनतम आयु चौदह वर्ष व लड़कों के लिए आयु अठारह वर्ष निर्धारित। Sharda act governor general Irwin थे वर्ष अठारह उन्नीस सौ तीस ईस्वी में आया विवाह के लिए लड़कों की लड़की की न्यूनतम आयु चौदह वर्ष व लड़कों की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष निर्धारित। Age of consent act Lansdowne अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी लड़की के लिए विवाह की आयु बारह वर्ष निर्धारित। शारदा एक्ट इरविन उन्नीस सौ तीस ईस्वी विवाह के लिए लड़की की न्यूनतम आयु चौदह वर्ष और लड़कों की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष निर्धारित। मुस्लिम सामाजिक धार्मिक आंदोलन और संगठन। मुस्लिम सामाजिक धार्मिक आंदोलन और संगठन। आंदोलन वर्ष स्थान संस्थापक। फरैजी आंदोलन अठारह सौ उन्नीस ईस्वी फरीदपुर बंगाल हाजी शरीयतुल्लाह और दादू मियाँ। फरैजी आंदोलन अठारह सौ उन्नीस ईस्वी फरीदपुर बंगाल में हुआ था। हाजी शरीयतुल्लाह और दादू मियाँ संस्थापक थे। तायूनी आंदोलन अठारह सौ उनचालीस ईस्वी स्थान ढाका करामत अली जौनपुरी। तायूनी आंदोलन अठारह सौ उनचालीस ईस्वी ढाका में हुआ करामत अली जौनपुरी। दारुल उलूम दारुल उलूम अठारह सौ सड़सठ ईस्वी देवबंद सहारनपुर उत्तर प्रदेश मोहम्मद कासिम रशीद अहमद गंगोही।
दार उल उलूम आंदोलन और इसका वर्ष था अठारह सौ सड़सठ ईस्वी, स्थान देवबंद, सहारनपुर, उत्तर प्रदेश, मोहम्मद कासिम, रशीद अहमद गंगोही। फिर अलीगढ़ आंदोलन, अलीगढ़ आंदोलन अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी अलीगढ़ में हुआ था सर सैयद अहमद खान। अलीगढ़ आंदोलन अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी अलीगढ़ में सर सैयद अहमद खान। अहमदिया आंदोलन अठारह सौ नवासी से अठारह सौ नब्बे ईस्वी फरीदकोट कादियान के मिर्जा गुलाम अहमद। अहमदिया आंदोलन अठारह सौ नवासी से अठारह सौ नब्बे ईस्वी फरीदकोट कादियान के मिर्जा गुलाम अहमद। नदवातल उलेमा अठारह सौ चौरानवे से पंचानवे ईस्वी लखनऊ मौलाना शिबली नुमानी। नव नव नदवातल उलेमा अठारह सौ चौरानवे से अठारह सौ पंचानवे ईस्वी लखनऊ मौलाना शिबली नुमानी। अब हम लोग का टॉपिक है दोस्तों विश्व इतिहास पुनर्जागरण। हम लोग विश्व इतिहास देखेंगे और पहला टॉपिक है पुनर्जागरण। पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली के फ्लोरेंस नगर से माना जाता है। पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली के फ्लोरेंस नगर से माना जाता है। इटली के महान कवि दांते 1260 से 1321 ईस्वी को पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है। इनका जन्म फ्लोरेंस नगर में हुआ था। इटली के महान कवि दांते 1260 से तेरह सौ इक्कीस ईस्वी को पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है। इनका जन्म फ्लोरेंस नगर में हुआ था। दांते ने प्राचीन लैटिन भाषा को छोड़कर तत्कालीन इटली की बोलचाल की भाषा टक, टस्कन में डिवाइन डिवाइन कॉमेडी नामक काव्य लिखा, जिसमें दांते ने स्वर्ग और नरक की एक काल्पनिक यात्रा का वर्णन किया। दांते ने प्राचीन लैटिन भाषा को छोड़कर तत्कालीन इटली की बोलचाल की भाषा टस्कन में डिवाइन कॉमेडी नामक काव्य लिखा, जिसमें दांते ने स्वर्ग और नरक की एक काल्पनिक यात्रा का वर्णन किया है। दांते के बाद पुनर्जागरण की भावना का प्रश्रय देने वाला दूसरा व्यक्ति पेट्रोक तेरह सौ चार से तेरह सौ सड़सठ था। दांते के बाद पुनर्जागरण की भावना का प्रश्रय देने वाला दूसरा व्यक्ति पेट्रोक तेरह सौ चार से तेरह सौ सड़सठ था। पेट्रोक को मानववाद का संस्थापक माना जाता है, वह इटली का निवासी था। पेट्रोक को मानववाद का संस्थापक माना जाता है, वह इटली का निवासी था। इटालियन गद्य का जनक कहानीकार बोकेसियो तेरह सौ तेरह से तेरह सौ पचहत्तर ईस्वी को माना जाता है। इटालियन गद्य का जनक कहानीकार बोकेसियो को तेरह सौ तेरह से तेरह सौ पचहत्तर ईस्वी को माना जाता है। कहानीकार बोकेसियो की डेकामेरोन प्रसिद्ध पुस्तक है। कहानीकार बोकेसियो की डेकामेरोन प्रसिद्ध पुस्तक है। आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक फ्लोरेंस निवासी मैकियावेली चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी को माना जाता है। आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक फ्लोरेंस निवासी मैकियावेली चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी को माना जाता है। मैकियावेली की प्रसिद्ध पुस्तक है द प्रिंस, जो राज्य का एक नवीन चित्र प्रस्तुत करती है। मैकियावेली की प्रसिद्ध पुस्तक है द प्रिंस, जो राज्य की राज्य का एक नवीन चित्र प्रस्तुत करती है। आधुनिक राजनीतिक दर्शन का जनक मैकियावेली को कहा जाता है। आधुनिक राजनीतिक दर्शन का जनक मैकियावेली को कहा जाता है।
पुनर्जागरण की भावना की पूर्ण अभिव्यक्ति इटली के तीन कलाकारों को की कृतियों में मिलती है। ये कलाकार थे Leonardo da Vinci, Michelangelo और राफेल। पुनर्जागरण की भावना का पूर्ण अभिव्यक्ति इटली के तीन कलाकारों की कृतियों में मिलती है। ये कलाकार थे Leonardo da Vinci, Michelangelo और राफेल। लियोनार्डो दा विंची एक बहुमुखी प्रतिभावान संपन्न व्यक्ति था। वह चित्रकार, मूर्तिकार, इंजीनियर, वैज्ञानिक, दार्शनिक, कवि और गायक था। लियोनार्डो दा विंची एक बहुमुखी प्रतिभा संपन्न व्यक्ति था। वह चित्रकार, मूर्तिकार, इंजीनियर, वैज्ञानिक, दार्शनिक व कवि और गायक था। Leonardo da Vinci Last Supper और मोनालिसा नामक अमर चित्रों की रचयिता होने के कारण प्रसिद्ध है। Leonardo da Vinci the Last Supper और मोनालिसा नामक अमर चित्रों की रचयिता होने के कारण प्रसिद्ध है। माइकल एंजेलो भी एक अद्भुत मूर्तिकार एवं चित्रकार थे। माइकल एंजेलो भी एक अद्भुत चित्र मूर्तिकार एवं चित्रकार था। द लास्ट जजमेंट एवं the fall of man Michelangelo की कृतियाँ हैं। द लास्ट जजमेंट और एवं the fall of man Michelangelo की कृतियाँ हैं। सिस्तान की गिरजाघर की छत में माइकल एंजेलो के द्वारा ही चित्र बनाए गए हैं। सिस्तान के गिरजाघर छत में माइकल एंजेलो के द्वारा ही चित्र बनाए गए हैं। राफेल भी इटली का एक चित्रकार था जिसकी इसकी सर्वश्रेष्ठ कृति जीसस क्राइस्ट क्राइस्ट की माता मेडोना का चित्र है। राफेल भी इटली का एक चित्रकार था जिसकी इसकी सर्वश्रेष्ठ कृति जीसस क्राइस्ट की माता मेडोना का चित्र है। पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक जियाटो जियाटो को माना जाता है। पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक जियाटो को माना जाता है। पुनर्जागरण काल का सर्वश्रेष्ठ निबंधकार इंग्लैंड का फ्रांसिस बेकन था। पुनर्जागरण काल का सर्वश्रेष्ठ निबंधकार इंग्लैंड का फ्रांसिस बेकन था। हॉलैंड के इरास्मस ने अपनी पुस्तक the pray the praise of folly में व्यंग्यात्मक ढंग से पादरियों के अनैतिक जीवन एवं ईसाई धर्म की कुरीतियों पर प्रहार किया है। हॉलैंड के इरास्मस ने अपनी पुस्तक द प्रेज ऑफ फॉली में व्यंग्यात्मक ढंग से पादरियों के अनैतिक जीवन एवं ईसाई धर्म की कुरीतियों पर प्रहार किया है। इंग्लैंड के लेखक टॉमस मूर ने अपनी पुस्तक यूटोपिया में आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत किया है। इंग्लैंड के लेखक टॉमस मूर ने अपनी पुस्तक यूटोपिया में आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत किया है। मार्टिन लूथर ने जर्मन भाषा में बाइबल का अनुवाद प्रस्तुत किया। मार्टिन लूथर ने जर्मन भाषा में बाइबल भाषा का अनुवाद अनुवाद प्रस्तुत किया। Romeo and Juliet Juliet Shakespeare England की अमर कृति है। Romeo and Juliet Shakespeare England की अमर कृति है। इंग्लैंड के रोजर बेकन को आधुनिक प्रयोगात्मक विज्ञान का जन्मदाता माना जाता है। इंग्लैंड के रोजर बेकन को आधुनिक प्रयोगात्मक विज्ञान का जन्म जन्मदाता माना जाता है। पृथ्वी सौरमंडल का केंद्र इसका खंडन सर्वप्रथम पोलैंड निवासी कोपरनिकस ने किया। पृथ्वी सौरमंडल का केंद्र है, इसका खंडन सर्वप्रथम पोलैंड निवासी कोपरनिकस ने किया। गैलीलियो पंद्रह सौ चौंसठ से सोलह सौ बयालीस ईस्वी ने भी कोपरनिकस के सिद्धांत का समर्थन किया। गैलीलियो पंद्रह सौ चौंसठ से सोलह सौ बयालीस ईस्वी ने भी कोपरनिकस के सिद्धांत का समर्थन किया। जर्मनी के प्रसिद्ध वैज्ञानिक केपला या केपलर पंद्रह सौ इकहत्तर से सोलह सौ तीस ईस्वी ने गणित की सहायता से यह बतलाया कि ग्रह सूर्य के चारों ओर किस प्रकार घूमते हैं।
जर्मनी के प्रसिद्ध वैज्ञानिक केपला या केपलर पंद्रह सौ इकहत्तर सोलह सौ तीस ईस्वी ने गणित की सहायता से यह बतलाया कि ग्रह सूर्य के चारों ओर किस प्रकार घूमते हैं। न्यूटन सोलह सौ बयालीस से सत्रह सौ छब्बीस ईस्वी ने गुरुत्वाकर्षण के नियम का पता लगाया। न्यूटन सोलह सौ बयालीस से सत्रह सौ छब्बीस ईस्वी ने गुरुत्वाकर्षण के नियम का पता लगाया। धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत सोलहवीं सदी में हुई। धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत सोलहवीं सदी में हुई। धर्म सुधार धर्म सुधार आंदोलन का प्रवर्तक मार्टिन लूथर था, जो जर्मनी का रहने वाला था। इसने बाइबल का अनुवाद जर्मन भाषा में किया। धर्म सुधार आंदोलन का प्रवर्तक मार्टिन लूथर था, जो जर्मनी का रहने वाला था। इसने बाइबल का अनुवाद जर्मन भाषा में किया। धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत इंग्लैंड में हुई। धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत इंग्लैंड में हुई। जॉन विक्लिफ को धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा कहा जाता है। इसके अनुयायी लॉर्ड लोलार्ड्स कहलाते थे। जॉन विक विक्लिफ को धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा कहा जाता है। इसके अनुयायी लोलार्ड्स कहलाते थे। अमेरिका की खोज क्रिस्टोफर कोलंबस ने की थी। अमेरिका की खोज क्रिस्टोफर कोलंबस ने की थी। अमेरिका वेस्पुसी इटली के नाम पर अमेरिका का नाम अमेरिका पड़ा। अमेरिगो वेस्पुसी इटली के नाम पर अमेरिका का नाम अमेरिका पड़ा। प्रशांत महासागर का नामकरण स्पेन निवासी मैगलन ने किया। प्रशांत महासागर का नामकरण स्पेन निवासी मैगलन ने किया। समुद्री मार्ग से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला प्रथम व्यक्ति मैगलन था। समुद्री मार्ग से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला प्रथम व्यक्ति मैगलन था। अब हम लोग अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम। अमेरिका ने ब्रिटिश औपनिवेशिक साम्राज्य की नींव जेम्स प्रथम के शासनकाल में डाली। अमेरिकी स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान इंग्लैंड का शासक जॉर्ज तृतीय था। अमेरिका में ब्रिटिश औपनिवेशिक साम्राज्य की नींव जेम्स प्रथम के शासनकाल में डाली गई। अमेरिकी स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान इंग्लैंड का शासक जॉर्ज तृतीय था। रेड इंडियन अमेरिका के मूल निवासी थे। रेड इंडियन अमेरिका के मूल निवासी थे। अमेरिका को पूर्ण स्वतंत्रता चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर को मिली। अमेरिकी स्वतंत्रता की घोषणा नैसर्गिक अधिकार, नेचुरल राइट्स के सिद्धांतों पर आधारित थी। अमेरिका को पूर्ण स्वतंत्रता चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को मिली। अमेरिकी स्वतंत्रता की घोषणा नैसर्गिक अधिकार, नेचुरल राइट्स के सिद्धांत पर आधारित थी। अमेरिका का स्वतंत्रता युद्ध सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में पेरिस के संधि के तहत समाप्त हुआ। इस संधि के अनुसार ब्रिटेन के ने उत्तरी अमेरिका के तेरह अंग्रेजी उपनिवेशों की स्वतंत्रता स्वतंत्रता स्वीकार कर ली। अमेरिका का स्वतंत्रता युद्ध सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में पेरिस के संधि के तहत समाप्त हुआ। इस संधि के अनुसार ब्रिटेन ने उत्तरी अमेरिका के तेरह अंग्रेजी उपनिवेशों की स्वतंत्रता स्वीकार कर ली। अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम में लफायते के नेतृत्व में फ्रांसीसी सेना ने इंग्लैंड के विरुद्ध भाग लिया था। अमेरिका की स्वतंत्रता संग्राम में लफायते के नेतृत्व में फ्रांसीसी सेना ने इंग्लैंड के विरुद्ध भाग लिया था। सप्तवर्षीय युद्ध में इंग्लैंड की काफी आर्थिक क्षति हुई थी। इस क्षतिपूर्ति हेतु तत्कालीन प्रधानमंत्री ग्रेनविले ने सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में स्टाम्प एक्ट पारित किया, जिसके अनुसार सभी अदालती कागजों, अखबारों आदि पर बीस शिलिंग शिलिंग का स्टाम्प लगाना अनिवार्य था। सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में ब्रिटिश संसद ने कागज, शीशा, चाय एवं रोगन जैसे उपभोक्ता वस्तुओं पर भी कर लगाया। उपनिवेशवासियों ने इन करों का व्यापक विरोध किया तथा सैमुअल एडम्स ने प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा दिया।
सप्तवर्षीय युद्ध में इंग्लैंड की काफ़ी आर्थिक क्षति हुई थी। इस क्षतिपूर्ति हेतु तत्कालीन प्रधानमंत्री ग्रैंडविले ने सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में स्टाम्प एक्ट पारित किया, जिसके अनुसार सभी अदालती कागजों, अखबारों आदि पर 20 शिलिंग का स्टाम्प लगाना अनिवार्य था। सत्रह सौ सड़सठ में ब्रिटिश संसद ने कागज़, शीशा, चाय एवं रोगन जैसे उपभोक्ता वस्तुओं पर भी कर लगाया। उपनिवेशवासियों ने इन करों का व्यापक विरोध किया तथा सैमुअल एडम्स ने प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा दिया। सप्तवर्षीय युद्ध इंग्लैंड एवं फ्रांस में सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी के बीच हुआ था। सप्तवर्षीय युद्ध इंग्लैंड एवं फ्रांस में सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी के बीच हुआ था। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान उपनिवेशवासियों ने स्वाधीनता के लिए स्वाधीनता के पुत्र एवं स्वाधीनता की पुत्रियों नामक संस्था बनाई जो ब्रिटिश सरकार की कार्रवाइयों का विरोध करती थी। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान उपनिवेशवासियों ने स्वाधीनता के पुत्र एवं स्वाधीनता की पुत्रियों नामक दो संस्थाएं बनाई जो ब्रिटिश सरकार की कार्रवाइयों का विरोध करती थी। सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में थॉमस पेन ने, ने की लघु पत्रिका कॉमन सेंस प्रकाशित हुई। इसमें अत्यंत प्रभावशाली एवं उत्तेजक शैली में स्वतंत्रता की आवश्यकता पर बल दिया गया। थॉमस पेन ने राइट्स ऑफ मैन की भी रचना की। सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में थॉमस पेन की लघु पत्रिका कॉमन सेंस प्रकाशित हुई। इसमें अत्यंत प्रभावशाली एवं उत्तेजक शैली में स्वतंत्रता की आवश्यकता पर बल दिया गया। थॉमस पेन ने राइट्स ऑफ मैन की रचना भी की। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का नायक जॉर्ज वाशिंगटन थे, जो बाद में अमेरिकी का अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति बना। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का नायक जॉर्ज वाशिंगटन थे, जो बाद में अमेरिकी का प्रथम अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति बना। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का तत्कालीन कारण बोस्टन की चाय पार्टी थी, जो 16 दिसंबर उन्नीस सौ सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी को हुई थी। इसी घटना से अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम प्रारंभ हुआ। इस घटना का नायक सैमुअल एडम्स था। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का तत्कालीन कारण बोस्टन की चाय पार्टी थी, जो 16 दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी को हुई थी। इसी घटना से अमेरिकी अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम प्रारंभ हुआ। इस घटना का नायक सैमुअल एडम्स था। पाँच सितंबर सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी को तेरह उपनिवेशों के प्रतिनिधियों का फिलाडेल्फिया शहर में एक महादेशीय सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें ब्रिटिश कानूनों का विरोध तथा व्यापारियों के बहिष्कार का निर्णय हुआ। पाँच सितंबर सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी को तेरह उपनिवेशों के प्रतिनिधियों का फिलाडेल्फिया शहर में एक महादेशीय सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें ब्रिटिश कानून का कानूनों का विरोध तथा व्यापार के बहिष्कार का निर्णय हुआ। अठारह अप्रैल सत्रह सौ पचहत्तर को ब्रिटिश सेना तथा उपनिवेशवासियों के बीच लैंगिस्टन में प्रथम संघर्ष हुआ। अठारह अप्रैल पंद्रह सौ सत्रह सौ पचहत्तर को ब्रिटिश सेना तथा उपनिवेशवासियों के बीच लैंगिस्टन में प्रथम संघर्ष हुआ। चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर में फिलाडेल्फिया में दूसरा महादेशीय सम्मेलन हुआ, जिसमें थॉमस जेफर जेफरसन द्वारा तैयार किया गया स्वतंत्रता का घोषणा पत्र जारी किया गया।
चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में फिलाडेल्फिया में दूसरा महादेशीय सम्मेलन हुआ, जिसमें थॉमस जेफरसन द्वारा तैयार किया गया स्वतंत्रता का घोषणा पत्र जारी किया गया। प्रजातंत्र की स्थापना सर्वप्रथम अमेरिका में हुई। इसी, इसे ही आधुनिक गणतंत्र की जननी कहा जाता है। धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना ही सब भी सर्वप्रथम अमेरिका में हुई। प्रजातंत्र की स्थापना सर्वप्रथम अमेरिका में हुई हुई। इसे ही आधुनिक गणतंत्र की जननी कहा जाता है। धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना भी सर्वप्रथम अमेरिका में हुई। संसार में सर्वप्रथम लिखित संविधान संयुक्त राज्य अमेरिका में सत्रह सौ नवासी ईस्वी में लागू हुआ, जिसमें महिलाओं को संपत्ति का अधिकार मिला तथा उत्तराधिकार कानून को न्यायसंगत बनाया गया। संसार में सर्वप्रथम लिखित संविधान संयुक्त राज्य अमेरिका में सत्रह सौ नवासी में लागू हुआ, जिसमें महिलाओं को संपत्ति का अधिकार मिला तथा उत्तराधिकार कानून को न्यायसंगत बनाया गया। मोंटेस्क्यू के शक्ति पृथक्करण सिद्धांत को मान्यता मिली। मोंटेस्क्यू के शक्ति पृथक्करण सिद्धांत को मान्यता मिली। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में उपनिवेशित सेना के सम्मुख आत्मसमर्पण करने वाला ब्रिटेन का सेनापति लॉर्ड कॉर्नवालिस था। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में उपनिवेशित सेना के सम्मुख आत्मसमर्पण करने वाला ब्रिटेन का सेनापति लॉर्ड कॉर्नवालिस था। अमेरिका विश्व का पहला देश था जिसने मनुष्यों की समानता तथा उसके मौलिक अधिकारों की घोषणा की। अमेरिका विश्व का पहला देश था जिसने मनुष्यों की समानता तथा उसके मौलिक अधिकारों की घोषणा की। अमेरिका में दासों के आयात को अठारह सौ आठ ईस्वी में अवैध घोषित किया गया। अमेरिका में दासों को आयात को अठारह सौ आठ ईस्वी में अवैध घोषित किया गया। अब्राहम लिंकन अमेरिका के राष्ट्रपति अठारह सौ साठ ईस्वी में हुए। अब्राहम लिंकन अमेरिका के राष्ट्रपति अठारह सौ साठ ईस्वी में हुए। अमेरिका में गृह युद्ध की शुरुआत 12 अप्रैल अठारह सौ इकसठ ईस्वी में दक्षिण एवं उत्तरी राज्यों के बीच हुई। दक्षिणी राज्य दासता के समर्थक एवं उत्तरी राज्य उसके विरोधी थे। अमेरिका में गृह युद्ध की शुरुआत 12 अप्रैल अठारह सौ इकसठ ईस्वी को में दक्षिण एवं उत्तरी राज्यों के, के बीच हुई। दक्षिणी राज्य दासता के समर्थक एवं उत्तरी राज्य उसके विरोधी थे। अमेरिकी गृह युद्ध की शुरुआत दक्षिण कैरोलिना राज्य से हुई। इसी युद्ध के फलस्वरूप ही दास प्रथा का अंत हुआ। अमेरिकी गृह युद्ध की शुरुआत दक्षिणी कैरोलिना राज्य से हुई। इसी युद्ध के फलस्वरूप दास प्रथा का अंत हुआ। एक जनवरी अठारह सौ तिरसठ को अब्राहम लिंकन ने दास प्रथा का उन्मूलन किया। एक जनवरी अठारह सौ तिरसठ को अब्राहम लिंकन ने दास प्रथा का उन्मूलन किया। प्रजातंत्र जनता का जनता के द्वारा और जनता के लिए किया गया शासन। प्रजातंत्र का यह परिभाषा अब्राहम लिंकन ने दी। प्रजातंत्र जनता का जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन है। प्रजातंत्र की यह परिभाषा अब्राहम लिंकन ने दी है। अब्राहम लिंकन की हत्या जॉन विल्किज ब्रूस नामक व्यक्ति ने चौदह अप्रैल अठारह सौ पैंसठ को कर दी। अब्राहम लिंकन की हत्या जॉन विल्किज ब्रूस नामक व्यक्ति ने चौदह अप्रैल अठारह सौ पैंसठ को कर दी। अमेरिकी गृह युद्ध की समाप्ति छब्बीस मई अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को हुई। अमेरिकी गृह युद्ध की समाप्ति छब्बीस मई अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को हुई। अमेरिका फिलोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना बेंजामिन फ्रैंकलिन ने की थी। अमेरिका फिलोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना बेंजामिन फ्रैंकलिन ने की थी। फ्रांस की राज्य क्रांति। फ्रांस की राज्य क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में लुई सोलहवां के शासनकाल में हुई। इस समय फ्रांस में सामंती व्यवस्था थी। फ्रांस की राज्य क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में लुई सोलहवां के शासनकाल में हुई। इस समय फ्रांस की सामंती व्यवस्था थी।
चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को क्रांतिकारियों ने बास्तिल के कारागृह के फाटक को तोड़कर बंदियों को मुक्त कर दिया। तब से चौदह जुलाई को फ्रांस में राष्ट्रीय दिवस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को क्रांतिकारियों ने बास्तिल के कारागृह के फाटक को तोड़कर बंदियों को मुक्त कर दिया। तब से चौदह जुलाई को फ्रांस में राष्ट्रीय दिवस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व का नारा फ्रांस की राजक्रांति की देन है। स्वतंत्र समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व का नारा फ्रांस की राजक्रांति की देन है। मैं ही राज्य और मेरे शब्द ही कानून, यह कथन लुई चौदहवां का है। मैं ही राज्य और मेरे शब्द ही कानून, यह कथन लुई चौदहवां का है। राजा की निरंकुशता एवं स्वेच्छाचारिता पर अंकुश लगाने के लिए फ्रांस में पार्लमा नामक संस्था थी, जिसकी संख्या सत्रह थी और जिसका गठन न्यायालय के रूप में किया गया था। न्यायाधीशों का पद कुलीन वर्ग के लिए सुरक्षित होता था और ये पद वंश कर्मानुगत होते थे। राजा की निरंकुशता एवं स्वेच्छाचारिता पर अंकुश लगाने के लिए फ्रांस में पार्लमा नामक संस्था थी, जिसकी संख्या सत्रह थी और जिसका गठन न्यायालय के रूप में किया गया था। न्यायाधीशों का पद कुलीन वर्ग के लिए सुरक्षित होता था और ये पद वंश ये पद वंश कर्मानुगत होते थे। वर्साय की शीश महल का निर्माण लुई चौदहवां ने करवाया था। वर्साय की शीश महल का निर्माण लुई चौदहवां ने करवाया था। वर्साय को फ्रांस की राजधानी लुई चौदहवां ने बनाया था। वर्साय को फ्रांस की राजधानी लुई चौदहवां ने बनाया था। सो लुई सोलहवां सत्रह सौ चौहत्तर में फ्रांस की गद्दी पर बैठा। लुई सोलहवां सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में फ्रांस की गद्दी पर बैठा। लुई सोलहवां की पत्नी मेरी एंता एंतवानेत ऑस्ट्रिया की राजकुमारी थी। लुई सोलहवां की पत्नी मेरी एंतवानेत ऑस्ट्रिया की राजकुमारी थी। राष्ट्र राष्ट्र की समाधि वारसराय वारसाई की भर भरकिला राज दरबार था। राष्ट्र की समाधि वारसाई की भरकिला राज दरबार था। लुई सोलहवां को देशद्रोह के अपराध में फांसी दी गई। लुई सोलहवां को देशद्रोह के अपराध में फांसी दी गई। टैले टैले एक प्रकार की भूमि कर था जो तीथे एक प्रकार का धार्मिक कर था जिसे चर्च देना देना चर्च को देना पड़ता था। टैले एक प्रकार का भूमि कर था और तीथे एक प्रकार का धार्मिक कर था जिसे चर्च को देना पड़ता था। फ्रांसीसी क्रांति में वॉल्टेयर, मोंटेस्क्यू एवं रूसो ने सर्वाधिक योगदान किया। फ्रांसीसी क्रांति में वॉल्टेयर, मोंटेस्क्यू एवं रूसो ने सर्वाधिक योगदान किया। वॉल्टेयर चर्च का विरोधी था। वॉल्टेयर चर्च का विरोधी था। रूसो फ्रांस के में प्रजातंत्रात्मक शासन पद्धति का समर्थक था। रूसो फ्रांस में प्रजातंत्रात्मक शासन पद्धति का समर्थक था। सौ चूहों की अपेक्षा एक सिंह का शासन उत्तम है, यह उक्ति वॉल्टेयर की है। सौ चूहों की अपेक्षा एक सिंह का शासन उत्तम है, यह उक्ति वॉल्टेयर की है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट रूसो की व लेटर्स ऑन इंग्लिश वॉल्टेयर की रचना है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट रूसो की व लेटर्स ऑन इंग्लिश वॉल्टेयर की रचना है। कानून की आत्मा द स्पिरिट ऑफ लॉज की रचना मोंटेस्क्यू ने की थी, जिसमें सरकार के तीन अंगों कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका को अलग अलग रखने के विषय में बताकर शक्ति पृथक्करण सिद्धांत की पोषण किया गया। कानून की आत्मा द स्पिरिट ऑफ लॉज की रचना मोंटेस्क्यू ने की थी, जिसमें सरकार के तीन अंगों कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका को अलग अलग रखने के, के विषय में बताकर शक्ति पृथक्करण सिद्धांत को पोषण किया।
फ्रांस की क्रांति का सबसे महत्वपूर्ण नारा समानता था, जिसे मध्यम वर्ग ने आगाज किया था। स्वतंत्रता एवं बंधुत्व भी क्रांति का नारा था। फ्रांस की क्रांति का सबसे महत्वपूर्ण नारा समानता था, जिसे मध्यम वर्ग ने आगाज किया था। स्वतंत्रता एवं बंधुत्व भी क्रांति का नारा था। अठारहवीं शताब्दी में फ्रांसीसी समाज तीन स्टेट्स अर्थात श्रेणी में बटा हुआ था। प्रथम स्टेट पादरी क्लर्जी, द्वितीय स्टेट अभिजात वर्ग नोबिलिटी था, जबकि तृतीय स्टेट इसमें देश की नब्बे प्रतिशत जनता थी, उन्हें सभी प्रकार के कर देने पड़ते थे। इस वर्ग में व्यापारी, डॉक्टर, वकील, जज, अध्यापक, शिक्षक, लेखक, शिल्पी, किसान एवं मजदूर सभी शामिल थे। अठारहवीं शताब्दी में फ्रांसीसी समाज तीन स्टेट्स अर्थात श्रेणी में बटा हुआ था। प्रथम स्टेट पादरी क्लर्जी, द्वितीय स्टेट अभिजात वर्ग नोबिलिटी, जबकि तृतीय स्टेट जिसमें देश की नब्बे प्रतिशत जनता थी, इसमें सभी प्रकार के कर देने पड़ते थे। इस वर्ग में व्यापारी, डॉक्टर, वकील, जज, अध्यापक, लेखक, शिल्पी, किसान एवं मजदूर सभी शामिल थे। फ्रांस की राजक्रांति के समय फ्रांस की मुद्रा लिवरे थी। फ्रांस की राजक्रांति के समय फ्रांस की मुद्रा लिवरे थी। स्टेटस जनरल के अधिवेशन की शुरुआत पाँच मई सत्रह सौ नवासी में हुई थी। स्टेटस जनरल के अधिवेशन की शुरुआत पाँच मई सत्रह सौ नवासी में हुई थी। माप तौल की दशमलव प्रणाली फ्रांस की देन है। माप तौल की दशमलव प्रणाली फ्रांस की देन है। सांस्कृतिक राष्ट्रीयता का जनक हर्डर को कहा जाता है। सांस्कृतिक राष्ट्रीयता का जनक हर्डर को कहा जाता है। नेपोलियन का जन्म पंद्रह अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर को कॉर्सिका द्वीप की राजधानी अजासियो में हुआ था। नेपोलियन का जन्म पंद्रह अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को कॉर्सिका द्वीप की राजधानी अजासियो में हुआ था। नेपोलियन का पिता का नाम कार्लो बोनापार्ट था। नेपोलियन के पिता का नाम कार्लो बोनापार्ट था। नेपोलियन ने ब्रिटेन के सैनिक अकादमी में शिक्षा प्राप्त की थी। नेपोलियन ने ब्रिटेन के सैनिक अकादमी में शिक्षा प्राप्त की। सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में नेपोलियन ने इटली में ऑस्ट्रिया के समूह प्रमुख को समाप्त किया। सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में नेपोलियन इटली में ऑस्ट्रिया के प्रमुख को समाप्त किया। फ्रांस में डायरेक्टरी के शासन का अंत सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ। फ्रांस में डायरेक्टरी के शासन का अंत सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ। नेपोलियन सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में फ्रांस कौंसल बना और अठारह सौ दो ईस्वी में जीवन भर के लिए कौंसल बना। नेपोलियन सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में प्रथम कौंसल बना और अठारह सौ दो ईस्वी में जीवन भर के लिए कौंसल बना। अठारह सौ चार ईस्वी में नेपोलियन फ्रांस का सम्राट बना। अठारह सौ चार ईस्वी में नेपोलियन फ्रांस का सम्राट बना। आधुनिक फ्रांस का निर्माता नेपोलियन को माना जाता है। आधुनिक फ्रांस का निर्माता नेपोलियन को माना जाता है। नेपोलियन ही सर्वप्रथम इंग्लैंड को बनियों का देश कहा था। नेपोलियन ने ही सर्वप्रथम इंग्लैंड को बनियों का देश कहा था। नेपोलियन की पत्नी जे जोजेफाइन को तलाक देकर ऑस्ट्रिया की राजकुमारी मेरिया लुइसा ने शादी से शादी की। नेपोलियन ने पत्नी जोजेफाइन को तलाक देकर ऑस्ट्रिया की राजकुमारी मोरिया लुइसा से शादी की। ट्राल्फ ट्राफलगर का युद्ध 21 अक्टूबर 1805 ईस्वी में इंग्लैंड एवं नेपोलियन के बीच हुआ। ट्राफलगर का युद्ध 21 अक्टूबर 1805 ईस्वी में इंग्लैंड एवं नेपोलियन के बीच हुआ। नेपोलियन ने बैंक ऑफ फ्रांस की स्थापना अठारह सौ ईस्वी में की। नेपोलियन ने बैंक ऑफ फ्रांस की स्थापना अठारह सौ ईस्वी में की। नेपोलियन ने कानूनों को संग्रह तैयार करवाया जिसे नेपोलियन का कोड कहा जाता है। नेपोलियन ने कानूनों का संग्रह तैयार करवाया जिसे नेपोलियन का कोड कहा जाता है। नेपोलियन को नील नदी के युद्ध में अंग्रेजों अंग्रेजी जहाज जहाजी बेड़े के नायक नेल्सन को के हाथों बुरी तरह पराजित होना पड़ा। नेपोलियन को नील नदी के युद्ध में अंग्रेजी जहाज बेड़े के नायक नेल्सन के हाथों बुरी तरह पराजित होना पड़ा।
यूरोप के राष्ट्रों ने मिलकर 1813 ईस्वी में नेपोलियन को लिपजिग नामक स्थान पर हरा दिया और इसे उसे बंदी बनाकर एल्बा के टापू पर भेज दिया, परंतु वह एल्बा से भाग निकला और पुनः फ्रांस का सम्राट बना। यूरोप के राष्ट्रों ने मिलकर अठारह सौ तेरह ईस्वी में नेपोलियन को लिपजिग नामक स्थान पर हरा दिया और उसे बंदी बनाकर एल्बा के टापू पर भेज दिया गया, परंतु वह एल्बा से भाग निकला और पुनः फ्रांस का सम्राट बना। अंततः मित्र राष्ट्रों की सेना ने नेपोलियन को 18 जून 1815 ईस्वी को वाटरलू के युद्ध में पराजित कर बंदी बना लिया और उसे सेंट हेलेना द्वीप पर भेज दिया। वहां अठारह सौ इक्कीस ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। नेपोलियन लिटिल कार्पोल के नाम से भी जाना जाता है। अंततः मित्र राष्ट्रों की सेना नेपोलियन को 18 जून 1815 ईस्वी को वाटरलू के युद्ध में पराजित कर बंदी बना लिया और उसे सेंट हेलेना द्वीप पर भेज दिया। वहां अठारह सौ इक्कीस ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। नेपोलियन लिटिल कारपोरल के नाम से जाना जाता है। नेपोलियन के पतन का कारण था उसका रूस पर आक्रमण करना। नेपोलियन का पतन का कारण था उसका रूस पर आक्रमण करना। इंग्लैंड के वाणिज्य एवं व्यापार का बहिष्कार करने के लिए नेपोलियन ने महाद्वीपों का व्यवस्था का सूत्रपात किया था। इंग्लैंड के वाणिज्य एवं व्यापार का बहिष्कार करने के लिए नेपोलियन ने महाद्वीप व्यवस्था का सूत्रपात किया था। वियना कांग्रेस समझौता के तहत यूरोप के राष्ट्रों ने अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में फ्रांस के प्रभुत्व को समाप्त किया। वियना कांग्रेस समझौता के तहत यूरोप के राष्ट्रों ने अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में फ्रांस के प्रभुत्व को समाप्त किया। आगे इटली का एकीकरण। उन्नीसवीं सदी के पूर्वार्ध में इटली के में तेरह राज्य थे। उन्नीसवीं सदी के पूर्वार्ध में इटली में तेरह राज्य थे। इटली के एकीकरण का जनक जोसेफ मेजिनी को माना जाता है। इटली के एकीकरण का जनक जोसेफ मेजिनी को माना जाता है। मेजिनी का जन्म जेनेवा में हुआ था। मेजिनी का जन्म जेनेवा में हुआ था। इटली के एकीकरण में सबसे बड़ा बाधक ऑस्ट्रिया था। इटली के एकीकरण में सबसे बड़ा बाधक ऑस्ट्रिया था। इटली के एकीकरण में सार्डिनिया पीडमोंट राज्य ने अगुवाई की थी। इटली के एकीकरण में सार्डिनिया पीडमोंट राज्य ने अगुवाई की थी। इटली की समस्या को काउंट कावूर ने अंतर्राष्ट्रीय समस्या बना दिया। इटली की समस्या को काउंट कावूर ने अंतर्राष्ट्रीय समस्या बना दिया। इटली के एकीकरण की तलवार गैरीबॉल्डी को कहा जाता है। इटली के एकीकरण की तलवार गैरीबॉल्डी को कहा जाता है। इटली के एकीकरण का श्रेय मेजनी, काउंट कावूर और गैरीबाल्डी को दिया जाता है। इटली के एकीकरण का श्रेय मेजनी, काउंट कावूर और गैरीबाल्डी को दिया जाता है। यंग इटली की स्थापना अठारह सौ इकतीस में जोसेफ मेजिनी ने की। यंग इटली की स्थापना अठारह सौ इकतीस में जोसेफ मेजिनी ने की। गैरीबॉल्डी लाल कुर्ती नाम से सेना का संगठन किया था। गैरीबॉल्डी लाल कुर्ती नाम से सेना का संगठन किया था। कार्बोनरी सोसाइटी के संस्थापक गिवर्टी था। कार्बोनरी सोसाइटी का संस्थापक गिवर्टी था। विक्टर इमैनुएल सार्डिनिया का शासक था। विक्टर इमैनुएल सार्डिनिया का शासक था। इटली के एकीकरण की शुरुआत लोम्बार्डी और सार्डिनिया राज्यों के मेल से हुई। इटली के एकीकरण की शुरुआत लोम्बार्डी और सार्डिनिया राज्यों के मेल से हुई। इटली राष्ट्र का जन्म 2 अप्रैल अठारह सौ साठ ईस्वी को माना जाता है। इटली राष्ट्र का जन्म 2 अप्रैल अठारह सौ साठ को माना जाता है। अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में रोम को संयुक्त इटली का राजधानी घोषित किया गया। अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में रोम को संयुक्त इटली का राजधानी घोषित किया गया। यदि समाज में क्रांति लानी हो तो क्रांति का नेतृत्व नवयुवकों के हाथ में दे दो, यह कथन जोसेफ मेजिनी का है। यदि समाज में क्रांति लानी हो तो क्रांति का नेतृत्व नवयुवकों के हाथ में दे दो, यह कथन जोसेफ मेजिनी का है।
इटली का एकीकरण अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में काउंट कावुर ने किया। इटली का एकीकरण अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में काउंट कावुर ने किया। इटली की एकता का जन्मदाता नेपोलियन था। इटली की एकता का जन्मदाता नेपोलियन था। जर्मनी का एकीकरण, जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क ने किया। जर्मनी प्रसा के शासक विलियम प्रथम का प्रधानमंत्री था। जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क ने किया। बिस्मार्क प्रसा के शासक विलियम प्रथम का प्रधानमंत्री था। जर्मनी का सबसे शक्तिशाली शासक राज्य प्रसा था। जर्मनी का सबसे शक्तिशाली राज्य प्रसा था। बिस्मार्क जर्मनी का एकीकरण प्रसा के नेतृत्व में चाहता था। बिस्मार्क जर्मनी का एकीकरण प्रसा के नेतृत्व में चाहता था। विलियम जर्मन को विलियम को जर्मन संघ के सम्राट का ताज आठ फरवरी अठारह सौ इकसठ ईस्वी इकहत्तर ईस्वी को पहनाया गया। विलियम को जर्मन संघ के सम्राट का ताज आठ फरवरी अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी को पहनाया गया। बिस्मार्क को सबसे अधिक भय फ्रांस से था। बिस्मार्क को सबसे अधिक भय फ्रांस से था। जर्मनी में राष्ट्रीय राष्ट्रीयता का संदेशवाहक नेपोलियन बोनापार्ट को माना जाता है। जर्मनी में राष्ट्रीयता का संदेशवाहक नेपोलियन बोनापार्ट को माना जाता है। जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता फ्रेडरिक लिस्ट को माना जाता है। जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता फ्रेडरिक लिस्ट को माना जाता है। जर्मनी राष्ट्रीयता राष्ट्रीय सभा को डायट के नाम से भी जाना जाता था। यह फ्रैंकफर्ट में होती थी। जर्मनी राष्ट्रीय सभा को डायट के नाम से जाना जाता था। यह फ्रैंकफर्ट में होती थी। अठारह सौ पंद्रह ईस्वी से अठारह सौ पचास ईस्वी के बीच जर्मन साम्राज्य पर ऑस्ट्रिया का आधिपत्य था। अठारह सौ पंद्रह ईस्वी से अठारह सौ पचास ईस्वी के बीच जर्मन साम्राज्य पर ऑस्ट्रिया का आधिपत्य था। ऑस्ट्रिया का चांसलर मेटरनिख था। ऑस्ट्रिया का चांसलर मेटरनिख था। एकीकृत जर्मन राष्ट्र के निर्माण में राके, बोमर, लसर इत्यादि दार्शनिकों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। एकीकृत जर्मन राष्ट्र के निर्माण में राके, बोमर, लसर इत्यादि दार्शनिक ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। फ्रैंकफर्ट संविधान सभा का गठन मई अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में किया गया। फ्रैंकफर्ट संविधान सभा का गठन मई अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में किया गया। विलियम प्रथम के शासनकाल में प्रसा का रक्षा मंत्री वान रून एवं सेनापति वान माल्टेक था। विलियम प्रथम के शासनकाल में प्रसा का रक्षा मंत्री वान रून एवं सेनापति वान माल्टेक था। तेईस सितंबर अठारह सौ बासठ ईस्वी को बिस्मार्क प्रसा का चांसलर बना। तेईस सितंबर अठारह सौ बासठ ईस्वी को बिस्मार्क प्रसा का चांसलर बना। बिस्मार्क का जन्म एक अप्रैल अठारह सौ पंद्रह ईस्वी को ब्रैंडनबर्ग में हुआ था। बिस्मार्क का जन्म एक अप्रैल अठारह सौ पंद्रह ईस्वी को ब्रैंडनबर्ग में हुआ था। विलियम प्रथम ने बिस्मार्क को बाजीगर कहा था। विलियम प्रथम ने बिस्मार्क को बाजीगर कहा था। से सेरेजोवा के युद्ध में अठारह सौ छियासठ ईस्वी में ऑस्ट्रिया के प्रसा ने के आगे आत्मसमर्पण कर दिया। सेरेजोवा के युद्ध में अठारह सौ छियासठ ईस्वी में ऑस्ट्रिया ने प्रसा के आगे आत्मसमर्पण कर दिया। तेईस अगस्त अठारह सौ छियासठ ईस्वी के प्राग संधि के तहत ऑस्ट्रिया जर्मन संघ में शामिल हुआ। तेईस अगस्त अठारह सौ छियासठ ईस्वी के प्राग संधि के तहत ऑस्ट्रिया जर्मन संघ में शामिल हुआ। फ्रांस एवं प्रसा के बीच सेडान का युद्ध पंद्रह जुलाई अठारह सौ सत्तर ईस्वी को हुआ। फ्रांस एवं प्रसा के बीच सेडान का युद्ध पंद्रह जुलाई अठारह सौ सत्तर ईस्वी को हुआ। नेपोलियन तृतीय ने प्रसा के आगे एक सितंबर अठारह सौ सत्तर ईस्वी को आत्मसमर्पण किया। नेपोलियन ने तृतीय नेपोलियन तृतीय ने प्रसा के आगे एक सितंबर अठारह सौ सत्तर ईस्वी को आत्मसमर्पण किया। बिस्मार्क ने जर्मनी के सम्राट विलियम प्रथम का राज्याभिषेक वर्साय के राजमहल में किया। बिस्मार्क ने जर्मनी के सम्राट विलियम प्रथम का राज्याभिषेक वर्साय के राजमहल में किया।
फ्रैंकफर्ट की संधि 10 मई अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी को फ्रांस और पर्सा के बीच हुई। फ्रैंकफर्ट की संधि 10 मई अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी को फ्रांस और पर्सा के बीच हुई। सूडान के युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण संभव हो सका। सूडान के युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण संभव हो सका। रूसी क्रांति। समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम रॉबर्ट ओवेन ने किया था। यह वेल्स का रहने वाला था। समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम रॉबर्ट ओवेन ने किया था। यह वेल्स का रहने वाला था। आदर्शवादी समाजवाद का समाजवाद का प्रवक्ता रॉबर्ट ओवेन को माना जाता है। आदर्शवादी समाजवाद का प्रवक्ता रॉबर्ट ओवेन को माना जाता है। वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक कार्ल मार्क्स था। कार्ल मार्क्स जर्मनी का निवासी था। वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक कार्ल मार्क्स था। कार्ल मार्क्स जर्मनी का जर्मनी का निवासी था। कार, कार्ल मार्क्स ने दास कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो नामक पुस्तक लिखी है। कार्ल मार्क्स ने दास कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो नामक पुस्तक लिखी है। फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक सेंट साइमन को माना जाता है। फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक सेंट साइमन को माना जाता है। फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने किया। फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने किया। लंदन में फोवी फेबियन सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुई। लंदन में फेबियन सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुई। दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा कार्ल मार्क्स ने दिया। दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा कार्ल मार्क्स ने दिया। रूस के शासक को जार कहा जाता था। यह जारशाही व्यवस्था मार्च 1917 ईस्वी में समाप्त हुई। रूस के शासक को जार कहा जाता था। यह जारशाही व्यवस्था मार्च 1917 में समाप्त हुई। जार मुक्तिदाता के नाम से अलेक्जेंडर द्वितीय को जाना जाता है। जार मुक्तिदाता के नाम से अलेक्जेंडर द्वितीय को जाना जाता है। रूस का अंतिम जार शासक जार निकोलस द्वितीय था। रूस का अंतिम जार शासक जार निकोलस द्वितीय था। 1917 ईस्वी में हुई रूसी क्रांति का तात्कालिक कारण प्रथम विश्व युद्ध में रूस का रूस की पराजय थी। 1917 ईस्वी में हुई रूसी क्रांति का तात्कालिक कारण प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय थी। सात नवंबर 1917 को बोल्शेविक क्रांति का नेता लेनिन था। सात नवंबर 1917 की बोल्शेविक क्रांति का नेता लेनिन था। लेनिन ने चेका का संगठन किया था। लेनिन ने चेका का संगठन किया था। का लाल सेना का संगठन ट्रॉटस्की ने किया था। लाल सेना का संगठन ट्रॉटस्की ने किया था। रूस के जार शासक अलेक्जेंडर द्वितीय की हत्या बम विस्फोट में हुई। रूस के जार शासक अलेक्जेंडर द्वितीय की हत्या बम विस्फोट में हुई। एक जार एक चर्च और एक रूस का नारा जार निकोलस द्वितीय ने दिया था। एक जार एक चर्च और एक रूस का नारा जार निकोलस द्वितीय ने दिया था। रूस में सबसे अधिक जनसंख्या स्लाव लोगों की थी। रूस में सबसे अधिक जनसंख्या स्लाव लोगों की थी। अन्ना कैरोली कैरेनिना का लेखक लियो टॉल्स्टॉय था। अन्ना कैरे कैरेनिना की लेखक लियो टॉल्स्टॉय था। शून्यवाद का जनक तुर्गनेव को माना जाता है। शून्यवाद का जनक तुर्गनेव को माना जाता है। रूसी साम्यवाद का जनक प्लेखानोव को माना जाता है। रूसी साम्यवाद का जनक प्लेखानोव को माना जाता है। सोशल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना 1903 में रूस में हुई। सोशल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना 1903 में रूस में हुई। यह दल दो गुटों में विभाजित था, बोल्शेविक और मेंशेविक। यह दल दो गुटों में विभाजित था, बोल्शेविक और मेंशेविक। बोल्शेविक का अर्थ बहुसंख्यक और मेंशेविक का अर्थ अल्पसंख्यक होता है। बोल्शेविक का अर्थ बहुसंख्यक और मेंशेविक का अर्थ अल्पसंख्यक होता है। बोल्शेविक दल का नेता लेनिन था। बोल्शेविक दल का नेता लेनिन था।
सोलह अप्रैल 1917 ईस्वी में लेनिन ने रूस में क्रांतिकारी योजना प्रकाशित की, जो अप्रैल थीसिस के नाम से जानी जाती है। सोलह अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में लेनिन ने रूस में क्रांतिकारी योजना प्रकाशित की, जो अप्रैल थीसिस के नाम से जानी जाती है। उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में लेनिन ने रूस में एक नई आर्थिक नीति लागू की। उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में लेनिन ने रूस में नई आर्थिक नीति लागू की। आधुनिक रूस का निर्माता स्टालिन को माना जाता है। आधुनिक रूस का निर्माता स्टालिन को माना जाता है। लेनिन की मृत्यु उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में हो गई। लेनिन की मृत्यु उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में हो गई। राइट्स ऑफ मैन का लेखक थॉमस पेन है। राइट्स ऑफ मैन का लेखक थॉमस पेन है। मदर की रचना मैक्सिम गोर्की ने की। मदर की रचना मैक्सिम गोर्की ने की। अस्थायी क्रांति का के सिद्धांत का प्रवर्तक ट्रॉटस्की था। अस्थायी क्रांति के सिद्धांत का प्रवर्तक ट्रॉटस्की था। प्रथम विश्व युद्ध प्रथम विश्व युद्ध के दौरान लेनिन का नारा था युद्ध का अंत करो। प्रथम विश्व के दौरान लेनिन का नारा था युद्ध का अंत करो। कार्ल मार्क्स का आजीवन साथी रहा फ्रेडरिक एंजेल्स। कार्ल मार्क्स का आजीवन साथी रहा फ्रेडरिक एंजे, एंजेल्स। हम लोग का दोस्तों है औद्योगिक क्रांति। औद्योगिक क्रांति को देखते हैं दोस्तों। औद्योगिक क्रांति का पद आ, का प्रयोग सर्वप्रथम अर्नाल्ड टॉयनबी ने किया। औद्योगिक औद्योगिक क्रांति पद का प्रयोग सर्वप्रथम अर्नाल्ड टॉयनबी ने किया। औद्योगिक क्रांति की शुरुआत इंग्लैंड में हुई क्योंकि इंग्लैंड के पास उपनिवेशों के कारण कच्चे माल और पूंजी की अधिकता थी। औद्योगिक क्रांति की शुरुआत इंग्लैंड में हुई क्योंकि इंग्लैंड के पास उपनिवेशों के कारण कच्चे माल और पूंजी की अधिकता थी। इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत सूती कपड़ा उद्योग से हुई। इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत सूती कपड़ा उद्योग से हुई। सबसे पहले स्कॉटलैंड के मैकेडम नामक व्यक्तियों ने पक्की सड़कें बनाने की विधि निकाली। सबसे पहले स्कॉटलैंड के मैकेडम नामक व्यक्तियों ने पक्की सड़कें बनाने की विधि निकाली। सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में ब्रिंडले नामक इंजीनियर ने मैनचेस्टर से वर्सले तक नहर बनाई। सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में ब्रिंडले ब्रिंडले नामक इंजीनियर ने मैनचेस्टर से वर्सले तक नहर बनाई। अठारह सौ चौदह ईस्वी में जॉर्ज वाशिंग जॉर्ज स्टीफेंसन ने पहला भाप से चलने वाला रेल इंजन रॉकेट बनाया। अठारह सौ चौदह ईस्वी में जॉर्ज स्टीफेंसन ने पहला भाप से चलने वाला रेल इंजन रॉकेट बनाया। औद्योगिक क्रांति के दौर में जर्मनी इंग्लैंड के का प्रतिद्वंदी था। औद्योगिक क्रांति के दौर में जर्मनी इंग्लैंड का प्रतिद्वंदी था। औद्योगिक क्रांति के हुए औद्योगिक क्रांति के हुए आविष्कार। तेज चलने वाला शटल आविष्कार आविष्कारक जॉन था सत्रह सौ तैंतीस ईस्वी। तेज चलने वाला शटल जॉन आविष्कारक था और सत्रह सौ तैंतीस ईस्वी में हुआ। स्पिनिंग जेनी जेम्स हारग्रीव्स आविष्कारक था सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। स्पिनिंग जेनी जेम्स हारग्रीज हारग्रीव्स इसके आविष्कारक थे और सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। स्पिनिंग जेनी पानी की शक्ति से चालित रिचार्ड आर्कराइट इसके आविष्कारक थे सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी। स्पिनिंग जेनी पानी की शक्ति से चालित रिचार्ड आर्कराइट इसके आविष्कारक थे सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी। स्पिनिंग म्यूल क्रॉम्पटन इसके आविष्कारक थे सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी। स्पिनिंग म्यूल क्रॉम्पटन इसके आविष्कारक थे सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी। घोड़ा द्वारा चलाए जाने वाला करघा कार्टराइट घोड़ा द्वारा चलाए जाने वाला करघा Cartwright. Safety lamp Humphry Davy अठारह सौ पंद्रह ईस्वी। सेफ्टी लैंप हम्फ्री डेवी अठारह सौ पंद्रह ईस्वी। फिर इंग्लैंड में क्रांति। इंग्लैंड में गृह युद्ध चार्ल्स प्रथम के शासनकाल में सत्रह सौ बयालीस ईस्वी में हुआ। इंग्लैंड में गौरवपूर्ण क्रांति अठारह सोलह सौ अठासी ईस्वी में आ, उस समय इंग्लैंड का शासक जेम्स द्वितीय था। इंग्लैंड में गृह युद्ध चार्ल्स प्रथम के शासनकाल में सोलह सौ बयालीस ईस्वी में हुआ। इंग्लैंड में गौरवपूर्ण क्रांति सोलह सौ अठासी ईस्वी में हुई। उस समय इंग्लैंड का शासक जेम्स द्वितीय था। सप्तवर्षीय युद्ध इंग्लैंड एवं फ्रांस के बीच सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ था। सप्तवर्षीय युद्ध इंग्लैंड एवं फ्रांस के बीच सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ था। गुलाबों का युद्ध इंग्लैंड में हुआ। गुलाबों का युद्ध इंग्लैंड में हुआ। इंग्लैंड के सामंतों ने राजा जॉन को सन सत्रह बारह सौ पंद्रह ईस्वी में एक अधिकार पत्र पर हस्ताक्षर करने को मजबूर किया। इस अधिकार पत्र को मैग्ना कार्टा कहा जाता है। यह सर्वसाधारण के अधिकारों का घोषणा करता था। इंग्लैंड के सामंतों ने राजा जॉन को सन बारह सौ पंद्रह ईस्वी में एक अधिकार पत्र पर हस्ताक्षर करने को मजबूर किया। इस अधिकार पत्र को मैग्ना कार्टा कहा जाता है। यह सर्वसाधारण के अधिकारों का घोषणा पत्र था। ट्यूडर वंश के शक्तिशाली राजाओं के शासनकाल में संसद उनके हाथों की कठपुतली बनी रही। ट्यूडर वंश के शक्तिशाली राजाओं के शासनकाल में संसद उनके हाथों की कठपुतली बनी रही। एलिजाबेथ प्रथम का संबंध ट्यूडर वंश से था। एलिजाबेथ प्रथम का संबंध ट्यूडर वंश से था। इंग्लैंड के गृह युद्ध गृह युद्ध सात वर्षों तक चला। इंग्लैंड के गृह युद्ध सात वर्षों तक चला। इंग्लैंड के राजा चार्ल्स प्रथम को फांसी की सजा दे दी गई। इंग्लैंड के राजा चार्ल्स प्रथम को फांसी की सजा दी गई। गृह युद्ध के दौरान राजा के समर्थकों को कैवेलियर कहा गया था और संसद के समर्थकों को राउंड हेड्स कहा गया। गृह युद्ध के दौरान राजा के समर्थकों को कैवेलियर कहा गया था और संसद के समर्थकों को राउंड हेड्स कहा गया। प्रथम विश्व युद्ध। प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत 28 जुलाई 1914 ईस्वी को ऑस्ट्रिया द्वारा सर्बिया पर आक्रमण किए जाने के साथ हुई। यह चार वर्षों तक चला। इसमें सैंतीस देशों ने भाग लिया। प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत 28 जुलाई 1914 ईस्वी को ऑस्ट्रिया द्वारा सर्बिया पर आक्रमण किए जाने के साथ हुई। यह चार वर्षों तक चला। इसमें सैंतीस देशों ने भाग लिया। प्रथम विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण ऑस्ट्रिया के राजकुमार आर्क ड्यूक फर्डिनेंड को की बोस्निया की राजधानी सेराजेवो में 28 जून 1914 को हत्या की गई थी। प्रथम विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण ऑस्ट्रिया के राजकुमार आर्क ड्यूक फर्डिनेंड की बोस्निया की राजधानी सेराजोवा जेवा में 28 जून 1914 में की हत्या की गई थी। प्रथम विश्व युद्ध के में संपूर्ण विश्व दो खेमों में बटा, मित्र राष्ट्र एवं धुरी राष्ट्र। प्रथम विश्व युद्ध में संपूर्ण विश्व दो खेमों में बट गया, मित्र राष्ट्र एवं धुरी राष्ट्र। धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व जर्मनी में किया, जर्मनी ने किया। इसमें शामिल अन्य देश थे ऑस्ट्रिया, हंगरी, तुर्की, बुल्गारिया और इटली आदि। धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व जर्मनी ने किया। इसमें शामिल अन्य देश थे ऑस्ट्रिया, हंगरी, तुर्की, बुल्गारिया और इटली आदि। मित्र राष्ट्रों में इंग्लैंड, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस एवं फ्रांस शामिल था। मित्र राष्ट्रों में इंग्लैंड, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस एवं फ्रांस शामिल था। गुप्त संधियों की प्रणाली एवं यूरोप में गुटबंदी का जनक जर्मनी के चांसलर बिस्मार्क को माना जाता है। गुप्त संधियों की प्रणाली एवं यूरोप में गुटबंदी का जनक जर्मनी के चांसलर बिस्मार्क को माना जाता है।
ऑस्ट्रिया, जर्मनी एवं इटली के बीच त्रिगुट का निर्माण अठारह सौ बेरासी ईस्वी में हुआ। त्रिगुट का सदस्य होने के बावजूद इटली कुछ समय तक तटस्थ रहा और अंततः वह 26 अप्रैल 1915 ईस्वी को ऑस्ट्रिया, हंगरी और जर्मनी के खिलाफ युद्ध में शामिल हुआ। ऑस्ट्रिया, जर्मनी एवं इटली के बीच त्रिगुट का निर्माण अठारह सौ बेरासी ईस्वी में हुआ। त्रिगुट का सदस्य होने के बावजूद इटली कुछ समय तक तटस्थ रहा और अंततः वह 26 अप्रैल 1915 ईस्वी को ऑस्ट्रिया, हंगरी और जर्मनी के खिलाफ युद्ध में शामिल हुआ। सर्बिया की गुप्त क्रांतिकारी संस्था थी काला हाथ। सर्बिया की गुप्त क्रांतिकारी संस्था थी काला हाथ। रूस जापान युद्ध 1904 से 1905 का अंत अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट के मध्यस्थता से हुआ। रूस जापान युद्ध 1904 से 1905 का अंत अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट की मध्यस्थता से हुआ। मोरक्को संकट 1906 में पैदा हुआ। मोरक्को संकट 1906 में पैदा हुआ। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी ने रूस पर आक्रमण 1 अगस्त 1914 ईस्वी में एवं फ्रांस पर आक्रमण 3 अगस्त 1914 ईस्वी में किया। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी ने रूस पर आक्रमण 1 अगस्त 1914 ईस्वी में एवं फ्रांस पर आक्रमण 3 अगस्त 1914 में किया। चार अगस्त चार अगस्त 1914 को इंग्लैंड प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ। 4 अगस्त 1914 को इंग्लैंड प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ। 26 अप्रैल 1915 को इटली मित्र राष्ट्रों की ओर से प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ। 26 अप्रैल 1915 को इटली मित्र राष्ट्रों की ओर से प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ। प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका का राष्ट्रपति वुडरो विल्सन था। प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका का राष्ट्रपति वुडरो विल्सन था। अमेरिका 6 अप्रैल 1917 को प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ। अमेरिका 6 अप्रैल 1917 को प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ। जर्मनी के जू यू बोट और इंग्लैंड के लुसितानिया नामक जहाज को डुबाने के बाद अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ, क्योंकि उस जहाज पर मरने वाले ग्यारह सौ तिरपन व्यक्तियों में एक सौ अट्ठाईस व्यक्ति मारे गए अमेरिकी थे। अमेरिका जर्मनी के यू बोट और इंग्लैंड के लुसितानिया नामक जहाज को डुबाने के बाद अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ, क्योंकि उस जहाज पर मरने वाले ग्यारह सौ तिरपन व्यक्तियों में एक सौ अट्ठाईस व्यक्ति अमेरिका अमेरिकी थे। जुलाई 1918 में ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका ने संयुक्त सैनिक अभियान आरंभ किया और जर्मनी तथा उनके सहयोगी देशों की हार होने लगी। सितंबर 1918 में बुल्गारिया, अक्टूबर 1918 में तुर्की और 3 नवंबर 1918 को ऑस्ट्रेलिया तथा हंगरी के सम्राट ने आत्मसमर्पण कर दिया। जुलाई 1918 में ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका ने संयुक्त सैनिक अभियान आरंभ किया और जर्मनी तथा उनके सहयोगी देशों की हार होने लगी। सितंबर 1918 में बुल्गारिया, अक्टूबर 1918 में तुर्की और तथा 3 नवंबर 1918 के ऑस्ट्रेलिया तथा हंगरी के सम्राट ने आत्मसमर्पण कर दिया। जर्मन सम्राट कैंसर विलियम द्वितीय ने 10 नवंबर 1918 ईस्वी को अपने पद से इस्तीफा दे दिया और हॉलैंड भाग गया। ऐसी अवस्था में समाजवादी प्रजातांत्रिक दल ने सत्ता अपने हाथ में लेकर एकतंत्र के स्थान पर गणतंत्र की स्थापना की और अपने नेता फ्रेडरिक एबर्ट को जर्मनी का चांसलर बनाया, जिसने 11 नवंबर 1918 को युद्ध विराम की संधि पर हस्ताक्षर कर दिया। फलस्वरूप प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ।
जर्मन सम्राट जर्मन सम्राट कैंसर विलियम द्वितीय ने 10 नवंबर 1918 को अपने पद से इस्तीफा दे दिया और हॉलैंड भाग गया। ऐसी अवस्था में समाजवादी प्रजातांत्रिक दल ने सत्ता अपने हाथों में लेकर एक तंत्र के स्थान पर गणतंत्र की स्थापना की और अपने नेता फ्रेडरिक एल्बर्ट एबर्ट को जर्मनी का चांसलर बनाया, जिसने 11 नवंबर 1918 को युद्ध विराम की संधि पर हस्ताक्षर कर दिया। फलस्वरूप प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ। 18 जून 1919 को पेरिस का शांति सम्मेलन हुआ, जिसमें 27 देशों ने भाग ले रहे थे, मगर शांति संधियों की शर्तें केवल तीन देश ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका तय कर रहे थे। 18 जून 1919 ईस्वी को पेरिस शांति सम्मेलन हुआ, जिसमें 27 देश भाग ले रहे थे, मगर शांति संधियों की शर्तें केवल तीन देश ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका तय कर रहे थे। पेरिस शांति सम्मेलन में शांति संधियों की शर्तें निर्धारित करने में जिन राष्ट्राध्यक्षों ने मुख्य भूमिका निभाई थी वे थे अमेरिकी राष्ट्रपति वुडरो विल्सन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री लॉयड जॉर्ज और फ्रांस के प्रधानमंत्री जॉर्ज क्लेमेसो। पेरिस संधि पेरिस शांति सम्मेलन में शांति संधियों की शर्तें निर्धारित करने में जिन राष्ट्राध्यक्षों ने मुख्य भूमिका निभाई थी वे थे अमेरिकी राष्ट्रपति वुडरो विल्सन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री लॉयड जॉर्ज और फ्रांस के प्रधानमंत्री जॉर्ज क्लेमेसो। वर्साय की संधि 28 जून 1919 को जर्मनी के साथ हुई। संधि के तहत जर्मनी की सेना एक लाख तक सीमित कर दी गई। उससे वायुसेना एवं पनडुब्बियां रखने के अधिकार छीन लिए गए। जर्मनी के, के सारे उपनिवेश विजित राष्ट्रों ने आपस में बांट लिए। वर्साय की संधि 28 जून 1919 को जर्मनी के साथ हुई। संधि के तहत जर्मनी की सेना एक लाख तक सीमित कर दी गई। उससे वायुसेना एवं पनडुब्बियां रखने के अधिकार छीन लिए गए। जर्मनी के सारे उपनिवेश विजित राष्ट्रों ने आपस में बांट लिए। युद्ध हर्जाने के रूप में जर्मनी में से छः अरब दस करोड़ पाउंड की राशि मांग मांग की गई। युद्ध के हर्जाने के रूप में जर्मनी से छः अरब दस करोड़ पाउंड की राशि की मांग की गई। अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में प्रथम विश्व युद्ध का सबसे बड़ा योगदान राष्ट्र संघ की स्थापना था। अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में प्रथम विश्व युद्ध का सबसे बड़ा योगदान राष्ट्र संघ की स्थापना थी। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान होने वाली वर्साय की संधि में द्वितीय विश्व युद्ध का बीजारोपण हुआ। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान होने वाली वर्साय की संधि में द्वितीय विश्व युद्ध का बीजारोपण हुआ। चीनी क्रांति चीनी क्रांति चीनी क्रांति मंचू राजवंश का पतन 1911 ईस्वी में हुआ। मंचू राजवंश का पतन 1911 ईस्वी में हुआ। 1911 ईस्वी में हुई चीनी क्रांति का नायक सन यात सेन था। 1911 ईस्वी में हुई चीनी क्रांति का नायक सन यात सेन था। 1905 ईस्वी में सन यात सेन ने तुंग मेंग दल की स्थापना की, जिसका उद्देश्य चीन में मंचू वंश के शासन को समाप्त करना था। 1905 ईस्वी में सन यात सेन ने तुंग मो तुंग मेंग दल की स्थापना की, जिसका उद्देश्य चीन में मंचू वंश का शासन समाप्त करना था। क्रांतिकारियों ने 29 दिसंबर 1911 ईस्वी को सन यात सेन को अपनी सरकार का अध्यक्ष चुना। क्रांतिकारियों ने 29 दिसंबर 1911 ईस्वी को सन, में सन यात सेन को अपनी अपनी सरकार का अध्यक्ष चुना। कोविनेड लीग सोसाइटी का संस्थापक सन यात सेन था। कोविनेड लीग की सोसाइटी का संस्थापक सन यात सेन था।
उन्नीस सौ ग्यारह की उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी क्रांति के बाद चीन में गणतंत्र शासन पद्धति की स्थापना हुई। उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी की क्रांति के बाद चीन में गणतंत्र शासन पद्धति की स्थापना हुई। युआन सी काई के समर्थन में सन यात सेन ने अपना नेतृत्व वापस ले लिया। युआन सी काई के समर्थन में सन यात सेन ने अपना नेतृत्व वापस ले लिया। 1912 में सन यात सेन ने कुओमिंतांग पार्टी की स्थापना की, जिस पार्टी के पुनर्गठन के लिए सेन ने माइकल बोरोदिन को आमंत्रित किया। 1912 ईस्वी में सन यात सेन ने कुओमिंतांग पार्टी की स्थापना की। इस पार्टी के पुनर्गठन के लिए सेन ने माइकल बोरोदिन को आमंत्रित किया। डॉक्टर सन यात सेन ने अपनी सेना के संगठन के लिए जनरल गैलेन को चुना। डॉक्टर सन यात सेन ने अपनी सेना के संगठन के लिए जनरल गैलेन को चुना। डॉक्टर सन यात सेन के तीन सिद्धांत थे: राष्ट्रवाद, लोकतंत्रवाद और सामाजिक न्याय। डॉक्टर सन यात सेन के तीन सिद्धांत थे: राष्ट्रवाद, लोकतंत्रवाद और सामाजिक न्याय। डॉक्टर सन यात सेन को चीन का राष्ट्रपति कहा राष्ट्रपिता कहा जाता है। डॉक्टर सन यात सेन को चीन का राष्ट्रपिता कहा जाता है। डॉक्टर सन यात सेन को चीन का राष्ट्रपिता कहा जाता है। तांग वंश, चीन में तांग वंश के तहत एक साम्राज्य स्थापित हुआ जो लगभग 300 वर्षों तक सातवीं से नौवीं सदी तक आ, सत्ता में रहा। इसकी राजधानी सियान दुनिया के सबसे बड़ा बड़े नगरों में एक थी। तांग साम्राज्य परीक्षा के माध्यम से नियुक्ति नियुक्त की गई नौकरशाही द्वारा प्रशासित होता था। चीन में तांग राजवंश के तहत एक साम्राज्य स्थापित हुआ जो लगभग 300 वर्षों तक सातवीं से नौवीं सदी तक सत्ता में रहा। इसकी राजधानी सियान दुनिया की सबसे बड़े नगरों में एक थी। तांग साम्राज्य परीक्षा के माध्यम से नियुक्त की गई नौकरशाही द्वारा प्रशासित होता था। डॉक्टर सन यात सेन की मृत्यु उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में हो गई। डॉक्टर सन यात सेन की मृत्यु उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में हो गई। डॉक्टर सन यात सेन की मृत्यु के बाद चियांग काई सेक ने उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में कुओमिंतांग पार्टी का नेतृत्व संभाला। डॉक्टर सन यात सेन की पार्टी मृत्यु के बाद चियांग काई सेक ने उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में कुओमिंतांग पार्टी का नेतृत्व संभाला। उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में कुओमिंतांग पार्टी से साम्यवादी लोग अलग हुए। उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में कुओमिंतांग पार्टी से साम्यवादी लोग अलग हुए। चीन में गृह युद्ध उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में शुरू हुआ। चीन में गृह युद्ध उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में शुरू हुआ। उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी को हुआन के विशाल किसान आंदोलन का नेतृत्व माओत्से तुंग ने किया। उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी को हुआन के विशाल किसान आंदोलन का नेतृत्व माओत्से तुंग ने किया। माओत्से तुंग का जन्म अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुनान में हुआ था। माओत्से तुंग का जन्म अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुनान में हुआ था। चियांग चियांग काई सेक ने केंद्रीय सरकार की सत्ता नोंग नोंगकिंग में संभाली। चियांग काई सेक ने केंद्रीय सरकार की सत्ता नोंगकिंग में संभाली। चियांग काई सेक ने अपनी सरकार की स्थापना फार्मोसा में की। चियांग काई सेक ने अपनी सरकार की स्थापना फार्मोसा में की। साम्यवादियों के दमन करने के लिए चियांग काई सेक ने ब्लू शर्ट आतंकवादी दल की घोषणा किया।
साम्यवादी के दमन के लिए चियांग काई शेक ने ब्लू शर्ट आतंकवादी दल का गठन किया। माओत्से तुंग के नेतृत्व में एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में जनवादी गणराज्य की स्थापना चीन में की गई। माओत्से तुंग के नेतृत्व में एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में जनवादी गणराज्य की स्थापना की गई। चीनी साम्यवादी गणतंत्र का प्रथम अध्यक्ष माओत्से तुंग था। चीनी साम्यवादी गणतंत्र का प्रथम अध्यक्ष माओत्से तुंग था। चीनी जनवादी गणराज्य का प्रथम प्रधानमंत्री चाऊ एन लाई था। चीनी जनवादी गणराज्य का प्रथम प्रधानमंत्री चान चाऊ एन लाई था। चीन के जनवादी गणराज्य की राजधानी हुनान था। चीन के जनवादी गणराज्य की राजधानी हुनान था। खुले द्वार की नीति चीन में अपनाई गई थी। खुले द्वार की नीति चीन में अपनाई गई थी। चीन के द्वारा खोलने का श्रेय ब्रिटेन को दिया जाता है। चीन के द्वार खोलने का श्रेय ब्रिटेन को दिया जाता है। खुले द्वार की नीति प्रतिपादक जॉन हे था। खुले द्वार की नीति का प्रतिपादक जॉन हे था। चीन एशिया का मरीज के नाम से जाना गया है। चीन एशिया के मरीज के नाम से जाना गया है। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना 1921 ईस्वी में हुई। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना 1921 ईस्वी में हुई। तुर्की तुर्की को यूरोप का मरीज कहा जाता था। तुर्की को यूरोप का मरीज कहा जाता था। पान इस्ला इस्लामिज्म का नारा अब्दुल हमीद द्वितीय ने दिया था। पान इस्लामिज्म का नारा अबुल हमीद अब्दुल हमीद द्वितीय ने दिया था। युवा तुर्क आंदोलन की शुरुआत अब्दुल हमीद द्वितीय के शासनकाल में 1908 में हुई। युवा तुर्क आंदोलन की शुरुआत अब्दुल हमीद द्वितीय के शासनकाल में 1908 ईस्वी में हुई। प्रथम विश्व युद्ध के बाद तुर्की के साथ भीषण अपमानजनक संधि सेव की संधि सेव की संधि 10 अगस्त 1920 ईस्वी को की गई। मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने इसे मानने से इनकार कर दिया। प्रथम विश्व युद्ध के बाद तुर्की के साथ भीषण अपमानजनक संधि सेव की संधि 10 अगस्त 1920 ईस्वी को की गई। मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने इसे मानने से इनकार कर दिया। आधुनिक तुर्की का निर्माता मुस्तफ़ा कमाल पाशा को माना जाता है। आधुनिक तुर्की का निर्माता मुस्तफ़ा कमाल पाशा को माना जाता है। इसे अतातुर्क तुर्की का पिता के उपनाम से भी जाना जाता है। इसे अतातुर्क तुर्की का पिता के उपनाम से भी जाना जाता है। मुस्तफ़ा कमाल पाशा का औपचारिक जन्मतिथि 19 मई अठारह सौ इक्यासी ईस्वी सेलेनिका में हुआ था। इसके पिता का नाम अली राजा था। मुस्तफ़ा कमाल पाशा का औपचारिक जन्मतिथि 19 मई अठारह सौ इक्यासी ईस्वी सेलेनिका में हुआ था। इसके पिता का नाम अली राजा था। तुर्की में एकता और प्रगति समिति का गठन अठारह सौ नवासी ईस्वी में हुआ। तुर्की में एकता और प्रगति समिति का गठन अठारह सौ नवासी ईस्वी में हुआ। प्रारंभ में कमाल पाशा एकता और प्रगति समिति के प्रभाव में आया। प्रारंभ में कमाल पाशा एकता और प्रगति समिति के प्रभाव में आया। एक सेनापति के रूप में कमाल पाशा गल्लीपोली युद्ध में शानदार सफलता हासिल की। इसके बाद उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में कमाल पाशा ने सैनिक पद से इस्तीफा दे दिया। एक सेनापति के रूप में कमाल पाशा ने गल्लीपोली युद्ध में शानदार सफलता हासिल की। इसके बाद उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में कमाल पाशा ने सैनिक पद से इस्तीफा दे दिया।
1919 के अखिल तुर्क कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने की। 1923 ईस्वी में तुर्की एवं यूनान के बीच लेजान की संधि हुई। 1919 में अखिल तुर्क अखिल तुर्क कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता मुस्तफ़ा कमाल कमाल पाशा ने की। 1923 ईस्वी में तुर्की एवं यूनान के बीच लोजान की संधि हुई। तेईस अक्टूबर 1923 ईस्वी को तुर्की गणतंत्र की घोषणा हुई। तेईस अक्टूबर 1923 ईस्वी को तुर्की गणतंत्र की घोषणा हुई। कमाल पाशा ने तुर्की में 3 मार्च 1924 ईस्वी को खिलाफत को समाप्त कर दिया। कमाल पाशा ने तुर्की में 3 मार्च 1924 को खिलाफत को समाप्त कर दिया। 20 अप्रैल 1924 को तुर्की में नए संविधान की घोषणा हुई। 20 अप्रैल 1924 को तुर्की में नए संविधान की घोषणा हुई। तुर्की के नए गणतंत्र का राष्ट्रपति मुस्तफ़ा कमाल पाशा हुआ। तुर्की के नए गणतंत्र का राष्ट्रपति मुस्तफ़ा कमाल पाशा हुआ। रिपब्लिकन पीपुल्स पार्टी का संस्थापक मुस्तफ़ा कमाल पाशा था। रिपब्लिकन पीपुल्स पार्टी का संस्थापक मुस्तफ़ा कमाल पाशा था। मुस्तफ़ा कमाल पाशा द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्य निम्न हैं। उन्नीस सौ बत्तीस में तुर्की भाषा परिषद की स्थापना, उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में तुर्की में प्रथम पंचवर्षीय योजना का लागू होना, उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में तुर्की को धर्मनिरपेक्ष राज्य की घोषणा, इस्तांबुल में एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना, ग्रेगोरियन कैलेंडर का प्रचलन 26 दिसंबर 1925 से लागू हुआ। मुस्तफ़ा कमाल पाशा द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्य निम्न है। उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में तुर्की भाषा परिषद की स्थापना, उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में तुर्की में प्रथम पंचवर्षीय योजना का लागू होना, उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में तुर्की को धर्मनिरपेक्ष राज्य की घोषणा, इस्तांबुल में एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना, ग्रेगोरियन कैलेंडर का प्रचलन 26 दिसंबर 1925 ईस्वी से लागू हुआ। इस्तांबुल का पुराना नाम कुस्तुनतुनिया था। इस्तांबुल का पुराना नाम कुस्तुनतुनिया था। 25 नवंबर 1925 ईस्वी को तुर्की में टोपी और औरतों का बुर्का पहनने का कानूनी प्रतिबंध लगाया गया। 25 नवंबर 1925 को तुर्की में टोपी और औरतों को बुर्का पहनने पर प्रतिबंध लगाया गया। कमाल पाशा की मृत्यु उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में हो गई। कमाल पाशा की मृत्यु उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में हो गई। अब हम लोग देखेंगे इटली के, इटली में फासिस्टों का उदय, इटली में फासिस्टों का उदय। फासिज्म का उदय सर्वप्रथम इटली में हुआ, इसका जन्मदाता मुसोलिनी को माना जाता है। फासिज्म का उदय सर्वप्रथम इटली में हुआ, इसका जन्मदाता मुसोलिनी को माना जाता है। मुसोलिनी का जन्म अठारह सौ तिरासी ईस्वी में रोमागना में हुआ था। मुसोलिनी का जन्म अठारह सौ तिरासी ईस्वी में रोमागना में हुआ था। मुसोलिनी के दल का नाम फासिस्टवाद था, इसकी स्थापना मिलान में की गई थी। मुसोलिनी के दल का नाम फासिस्टवाद था, इसकी स्थापना मिलान में की गई थी। ड्यूस ना के नाम से मुसोलिनी को पुकारा जाता था। ड्यूस के नाम से मुसोलिनी को पुकारा जाता था। फांसीवाद राष्ट्रवाद का समर्थन करते थे। फांसीवाद राष्ट्रवाद का समर्थन करते थे। फांसीवाद दल के स्वयंसेवक काली कमीज पहनते थे। फांसीवाद दल के स्वयंसेवक काली कमीज पहनते थे। मुसोलिनी ने डियाज को सेना का अधिकारी नियुक्त किया। मुसोलिनी ने डियाज को सेना का अधिकारी नियुक्त किया। मुसोलिनी द्वारा बनाए गए नियमों की संख्या बाईस थी। मुसोलिनी द्वारा बनाए गए नियमों की संख्या बाईस थी। राष्ट्रीय निगम परिषद का अध्यक्ष मुसोलिनी था, जिसके, जिसकी सदस्यों की संख्या पाँच सौ थी। राष्ट्रीय निगम परिषद के अध्यक्ष मुसोलिनी था, जिसकी सदस्यों की संख्या पाँच सौ थी।
Grand council of fascist party के सदस्यों की संख्या 25 थी। Grand council of fascist party के सदस्यों की संख्या 25 थी। मुसोलिनी ने अक्टूबर 1922 ईस्वी में रोम पर और 1935 ईस्वी में अबिसीनिया पर आक्रमण किया। मुसोलिनी ने अक्टूबर 1922 में रोम पर और 1935 ईस्वी में अबिसीनिया पर आक्रमण किया। जापान एवं जर्मनी के साथ मुसोलिनी ने रोम, बर्लिन, टोक्यो दूरी का निर्माण 1936 ईस्वी में किया। जापान एवं जर्मनी के साथ मुसोलिनी ने रोम, बर्लिन, टोक्यो दूरी का निर्माण 1936 ईस्वी में किया। मुसोलिनी ने 10 जून उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान मित्र राष्ट्रों के विरुद्ध युद्ध घोषणा की। इटली में फांसीवाद का अंत 28 अप्रैल 1945 को माना जाता है। मुसोलिनी ने 10 जून उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान मित्र राष्ट्रों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की। इटली में फांसीवाद का अंत 28 अप्रैल 1945 को माना जाता है। आगे जर्मन में नाजीवाद का उदय, जर्मन में नाजीवाद का उदय देखते हैं दोस्तों। जर्मनी में नाजी दल का उत्थान हिटलर के द्वारा नेतृत्व में हुआ। जर्मनी में नाजी दल का उत्थान हिटलर के नेतृत्व में हुआ। हिटलर का जन्म 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी ईस्वी को ऑस्ट्रिया के ब्रौना नामक शहर में हुआ था। हिटलर का जन्म 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी ईस्वी को ऑस्ट्रिया के ब्रौना नामक शहर में हुआ था। हिटलर बचपन में चित्रकार बनना चाहता था। हिटलर बचपन में चित्रकार बनना चाहता था। प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918 ईस्वी में हिटलर की तरफ से लड़ा गया था, जो और युद्ध में अभूतपूर्व वीरता के लिए उसे आयरन क्रॉस प्राप्त हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918 में हिटलर जर्मनी की तरफ से लड़ा गया था और युद्ध में अभूतपूर्व वीरता के लिए उसे आयरन क्रॉस प्राप्त हुआ था। युद्ध के बाद हिटलर जर्मन वर्कर्स पार्टी का सदस्य बना। 1920 ईस्वी में इस पार्टी के नाम के नाम बदलकर national socialist German workers party रखा गया। धीरे धीरे हिटलर इसका फ्यूरर नेता बन गया। युद्ध के बाद हिटलर जर्मन वर्कर्स पार्टी का सदस्य बना। 1920 ईस्वी में इस पार्टी का नाम बदलकर national socialist German workers party रखा गया। धीरे धीरे हिटलर इसके फ्यूरर नेता बन गया। 1923 ईस्वी में हिटलर ने लुडेनडॉर्फ के साथ मिलकर वाइमर गणतंत्र के खिलाफ विद्रोह कर दिया। विद्रोह असफल हुआ, हिटलर को बंदी बना लिया गया। जेल में ही हिटलर ने अपनी प्रसिद्ध आत्मकथा मीन कैम्प की रचना की। 1924 ईस्वी में के अंत में उसे जेल से रिहा कर दिया गया। जेल में रिहा होने के बाद उसे अपने दल के फिर से संगठित किया और स्वास्तिक को प्रतीक के रूप में ग्रहण किया। 1923 में हिटलर ने लुडेनडॉर्फ के साथ मिलकर वाइमर गणतंत्र के खिलाफ विद्रोह कर दिया। विद्रोह असफल हुआ, हिटलर को बंदी बना लिया गया। जेल में ही हिटलर ने अपने प्रसिद्ध आत्मकथा मीन कैफ की रचना की। 1924 के अंत में उसे जेल से रिहा कर दिया गया। जेल से रिहा होने के बाद उसने अपने दल को फिर से संगठित किया और स्वास्तिक का प्रतीक को प्रतीक के रूप में ग्रहण किया। 1932 ईस्वी के चुनाव में हिटलर को नाजी पार्टी को 230 सीटें प्राप्त हुई, परंतु उसे सरकार बनाने का मौका नहीं मिला। बाद में राष्ट्रपति हिंडनबर्ग ने 30 जनवरी उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को हिटलर को चांसलर मनोनीत किया।
उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी के चुनाव में हिटलर की नाजी पार्टी को उन्नीस सौ दो सौ तीस सीटें प्राप्त हुई, परंतु उसे सरकार बनाने का मौका नहीं मिला। बाद में राष्ट्रपति हिंडनबर्ग ने 30 जनवरी उन्नीस सौ तैंतीस को हिटलर को चांसलर मनोनीत किया। अगस्त उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में हिंडनबर्ग की मृत्यु के पर चांसलर और राष्ट्रपति के पद को मिलाकर एक, एक कर दिया गया और हिटलर जर्मन का सर्वो सर्वे सर्वा बन गया। अगस्त उन्नीस सौ चौंतीस में हिंडनबर्ग की मृत्यु पर चांसलर और राष्ट्रपति के पद को मिलाकर एक कर दिया गया और हिटलर जर्मन का सर्वे सर्वा बन गया। गुप्तचर पुलिस गोस्टापो का संगठन हिटलर ने किया था। गुप्तचर पुलिस गोस्टापो का संगठन हिटलर ने किया था। एक राष्ट्र एक नेता का नारा हिटलर ने दिया। एक राष्ट्र एक नेता का नारा हिटलर ने दिया। नाजी दल का प्रचार कार्य गोए गोएबल्स संभालता था। नाजी दल का प्रचार कार्य गोएबल्स संभालता था। जर्मन सुरक्षा परिषद की स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ तैंतीस में हुई। जर्मन सुरक्षा परिषद की स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ तैंतीस में हुई। हिटलर ने 16 मार्च 1935 में जर्मनी में पुनः निशस्त्रीकरण की घोषणा की। उसने वर्साय संधि की निशस्त्रीकरण संबंधित सभी धाराओं को तोड़ने का की घोषणा की एवं उसने पूरे जर्मनी में अनिवार्य सैनिक सेवा लागू कर दिया। हिटलर ने 16 मार्च 1935 में जर्मनी में पुनः शस्त्रीकरण की घोषणा की। उसने वर्साय संधि की निशस्त्रीकरण संबंधित सभी धाराओं को तोड़ने की घोषणा की उस एवं उसने पूरे जर्मनी में अनिवार्य सैनिक सेवा लागू कर दिया। साम्यवादी खतरा साम्यवादी खतरा से बचने के लिए जर्मनी, इटली एवं जापान के बीच कॉमिंटर्न विरोधी समझौता उन्नीस सौ छत्तीस में संपन्न हुआ, जो कालांतर में धुरी राष्ट्र के नाम से प्रसिद्ध हुआ। साम्यवादी खतरा से बचने के लिए जर्मनी, इटली एवं जापान के बीच कॉमिंटर्न विरोधी समझौता उन्नीस सौ छत्तीस में संपन्न हुआ, जो कालांतर में धुरी राष्ट्र के नाम से प्रसिद्ध हुआ। हिटलर ने 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को पोलैंड पर आक्रमण किया। हिटलर ने 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को पोलैंड पर आक्रमण किया। हिटलर की विस्तारवादी नीति का पहला शिकार ऑस्ट्रिया हुआ। हिटलर की विस्तारवादी नीति का पहला शिकार ऑस्ट्रिया हुआ। एडोल्फ हिटलर के लिए सामी विरोधी नीति का अर्थ था यहूदी विरोधी नीति। हिटलर एडोल्फ हिटलर के लिए सामी विरोधी नीति का अर्थ था यहूदी विरोधी नीति। हिटलर ने 30 अप्रैल 1945 को आत्महत्या की। हिटलर ने 30 अप्रैल 1945 को आत्महत्या की। अब हम लोग जापानी साम्राज्यवाद को जानते हैं। जापान के साम्राज्यवाद का सबसे पहला शिकार चीन हुआ। जापान के साम्राज्यवाद का सबसे पहला शिकार चीन हुआ। अठारह ईस्वी में एक अमेरिकी नाविक पेरी ने बल प्रयोग कर जापान का द्वार अमेरिकी व्यापार के लिए खोला। अठारह ईस्वी में एक अमेरिकी नाविक पेरी ने बल प्रयोग कर जापान का द्वार अमेरिका व्यापार अमेरिकी व्यापार के लिए खोला। जापान में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत मुत्सुहितो ने की। जापान में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत मुत्सुहितो ने की। अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में जापान में सैनिक सेवा अनिवार्य कर दी गई। अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में जापान में सैनिक सेवा अनिवार्य कर दी गई। उन्नीस सौ पाँच में जापान ने रूस को हटाया, हराया। उन्नीस सौ पाँच में जापान ने रूस को हराया। जापान रूस युद्ध की समाप्ति पाँच सितंबर उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को पार्स पार्स माउथ की संधि द्वारा हुई। जापान रूस युद्ध की समाप्ति पाँच सितंबर उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को पार्स माउथ युद्ध संधि के द्वारा हुई। जापान ने उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में अपनी साम्राज्यवादी आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए मंचूरिया पर आक्रमण किया।
जापान ने उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में अपनी साम्राज्यवादी आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए मंचूरिया पर आक्रमण किया। 20 मार्च 1933 को जापान ने राष्ट्र संघ की सदस्यता त्याग दी। 20 मार्च 1933 को जापान ने राष्ट्र संघ की सदस्यता त्याग दी। पीर आतंक से जापान को संबोधित किया जाता था। पीर आतंक से जापान को संबोधित किया जाता था। द्वितीय विश्व युद्ध में जापान ने धुरी राष्ट्र का साथ दिया था। द्वितीय विश्व युद्ध में जापान ने धुरी राष्ट्र का साथ दिया था। अमेरिका ने जापान पर पहला अणुबम 6 अगस्त 1945 ईस्वी को हिरोशिमा पर गिराया था। अमेरिका ने जापान पर पहला बम 6 अगस्त 1945 ईस्वी को हिरोशिमा पर गिराया था। हिरोशिमा और नागासाकी पर अणुबम गिराए जाने के कारण जापान ने द्वितीय विश्व युद्ध में आत्मसमर्पण किया था। हिरोशिमा और नागासाकी पर अणुबम गिराए जाने के कारण जापान ने द्वितीय विश्व युद्ध में आत्मसमर्पण किया था। अब आता है द्वितीय विश्व युद्ध। एक सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण किया। इसके दो दिन बाद फ्रांस एवं ब्रिटेन ने जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की और इसी के साथ द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई। यह छह वर्षों तक लड़ा गया। इसका अंत दो सितंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को हुआ। इसमें इकसठ देशों ने भाग लिया। एक सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण किया। इसके दो दिन बाद फ्रांस एवं ब्रिटेन ने जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की और इसी के साथ द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई। यह छह वर्षों तक लड़ा गया। इसका अंत दो सितंबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को हुआ। इसमें इकसठ देशों ने भाग लिया। द्वितीय विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण था। द्वितीय विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मन जनरल रोमेल का नाम डेजर्ट फॉक्स रखा गया था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मन जनरल रोमेल का नाम डेजर्ट फॉक्स रखा गया था। म्यूनिख पैक्ट सितंबर उन्नीस सौ अड़तीस में संपन्न हुआ। म्यूनिख पैक्ट सितंबर उन्नीस सौ अड़तीस में संपन्न हुआ। जर्मनी ने वर्साय की संधि का उल्लंघन उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में किया। जर्मनी ने वर्साय की संधि का उल्लंघन उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में किया। स्पेन में गृह युद्ध उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में शुरू हुआ। संयुक्त रूप से इटली एवं जर्मनी का पहला शिकार स्पेन था। स्पेन में गृह युद्ध उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में शुरू हुआ। संयुक्त रूप से इटली एवं जर्मनी का पहला शिकार स्पेन था। जर्मनी द्वारा सोवियत संघ पर आक्रमण करने की योजना को ऑपरेशन बारबोसा कहा गया। जर्मनी द्वारा सोवियत संघ पर आक्रमण करने की योजना को ऑपरेशन बारबोसा कहा गया। तेईस अगस्त उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को जर्मनी रूस आक्रमण समझौते पर हस्ताक्षर हुए। जर्मनी ने रूस पर समझौता उल्लंघन का आरोप लगाकर उस पर 22 जून उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी पर आक्रमण कर दिया। फरवरी उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में रूसी सेना जर्मनी को हराने में सफल हुई सफल हुई। तेईस अगस्त उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को जर्मनी रूस आक्रमण समझौता पर हस्ताक्षर हुआ और जर्मनी ने रूस पर समझौता उल्लंघन का आरोप लगाकर पर जब बाईस जून उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को आक्रमण कर दिया। फरवरी उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में रूसी सेना जर्मनी को हराने में सफल हुई। जर्मनी की ओर से द्वितीय विश्व युद्ध 10 जून 1940 ईस्वी को इटली में ने प्रवेश किया। जर्मनी की ओर से द्वितीय विश्व युद्ध में 10 जून 1940 ईस्वी को इटली ने प्रवेश किया। अमेरिका का द्वितीय विश्व युद्ध में प्रवेश 8 सितंबर उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को हुआ। इसका कारण जापान द्वारा 7 सितंबर उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी का हवाई द्वीप स्थित पर्ल हार्बर के अमेरिकी नौसैनिक अड्डे पर जबरदस्त हमला था। अमेरिका का द्वितीय विश्व युद्ध में प्रवेश 8 सितंबर उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को हुआ। इसका कारण जापान द्वारा सात सितंबर सात दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस का हवाई द्वीप स्थित पर्ल हार्बर के अमेरिकी नौसैनिक अड्डे पर जबरदस्त हमला था।
द्वितीय विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल एवं अमेरिका का राष्ट्रपति फ्रैंक फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट था। द्वितीय विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल एवं अमेरिकी अमेरिका का राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट था। रूजवेल्ट राष्ट्रपति पद के लिए चार बार चुने गए और 1933 से 1945 तक इस पद पर रहे। वे अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे जिन्होंने दो बार से ज़्यादा इस पद को शोभा बढ़ाई। इनका संबंध डेमोक्रेट पार्टी से था। रूजवेल्ट राष्ट्रपति पद के लिए चार बार चुने गए और 1933 से 1945 तक इस पद पर रहे। वे अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे जिन्होंने दो बार से ज़्यादा इस पद को शोभा बढ़ाई। इनका संबंध डेमोक्रेट पार्टी से था। इंग्लैंड की शानदार अलगाववाद की नीति का विचारक सैलिसबरी था। वर्साई की संधि को आरोपित संधि के नाम से जाना जाता है। इंग्लैंड की शानदार अलगाववादी की नीति का विचारक सेल्वी सेलिसेवरी था। वर्साई की संधि को आरोपित संधि के नाम से जाना जाता है। द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय का श्रेय रूस को दिया जाता है। द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय का श्रेय रूस को दिया जाता है। मित्र राष्ट्रों के सामूहिक प्रयासों से 6 जून उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी को जर्मन सेना परास्त हो गई और सात मई उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को इसमें आत्मसमर्पण कर दिया। मित्र राष्ट्रों के सामूहिक प्रयासों से 6 जून उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी को जर्मन सेना परास्त हो गई और सात मई उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को इसने आत्मसमर्पण कर दिया। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 ईस्वी को जापान पर अणुबम का प्रयोग किया। इस युद्ध युद्ध में मित्र राष्ट्रों द्वारा पराजित होने वाला देश जापान था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 ईस्वी को जापान पर अणुबम का प्रयोग किया। इस युद्ध में मित्र राष्ट्रों द्वारा पराजित होने वाला अंतिम देश जापान था। अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 ईस्वी को हिरोशिमा पर लिटिल बॉय यूरेनियम 235 तथा 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर फैटमैन प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस नामक एटम बम गिराया था। अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 ईस्वी को हिरोशिमा पर लिटिल बॉय यूरेनियम 235 तथा 9 अगस्त 1945 ईस्वी को नागासाकी पर फोर्ट में फैटमैन प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस नामक एटम बम गिराया था। यूरोप में द्वितीय यूरोप में द्वितीय विश्व युद्ध का अंत 8 मई 1945 को तब हुआ जब जर्मनी ने बिना शर्त आत्मसमर्पण कर दिया। यूरोप में द्वितीय विश्व युद्ध का अंत 8 मई 1945 ईस्वी को तब हुआ जब जर्मनी ने बिना शर्त आत्मसमर्पण कर दिया। पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त 1945 को एशिया ने भी एशिया में भी दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हो गया जब जापानी साम्राज्य ने आत्मसमर्पण कर, करना स्वीकार कर लिया। इस घोषणा पर 2 सितंबर 1945 ईस्वी को यदों की खाड़ी स्थित अमेरिकी युद्धपोत मिसोरो पर मित्र राष्ट्रों के सर्वोच्च सेनापति मैक आर्थर के समक्ष जापान ने हस्ताक्षर किए। जापानी प्रधानमंत्री एडमिरल सुजुकी ने त्यागपत्र दे दिया। पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त 1945 को एशिया में भी दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हो गया जब जापानी साम्राज्य ने आत्मसमर्पण करना स्वीकार कर लिया। इस घोषणा पर 2 सितंबर 1945 को यदों की खाड़ी स्थित अमेरिकी युद्धपोत मिसु, मिस, मिसूरो पर मित्र राष्ट्रों के सर्वोच्च सेनापति मैक आर्थर के समक्ष जापान ने हस्ताक्षर किए। जापानी प्रधानमंत्री एडमिरल सुजुकी ने त्यागपत्र दे दिया। अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में द्वितीय विश्व युद्ध को का सबसे बड़ा योगदान संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना था। अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में द्वितीय विश्व युद्ध का सबसे बड़ा योगदान संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना है। अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में द्वितीय विश्व युद्ध का सबसे बड़ा योगदान संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना है। दोस्तों, ये हमारा Lucent का history कंप्लीट होता है।
दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक शेयर करें और फिर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को बताएं चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, और यदि अच्छा लगा हो तो बहुत सारे दोस्तों के बीच शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।